नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. आप यहां पे बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी के अलावा अपने स्कूल एग्जाम में अच्छी परफॉर्मेंस के भी अलावा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे ओलंपियाड, नीट, एनटीएससी, जेई जैसे बहुत सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर सकते हैं without even paying any fee. ना कोई मेंबरशिप चार्ज है, ना कोई ट्यूशन लेने का चार्ज है, एकदम बढ़िया फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस है और अच्छी सर्विस है, आपको भी पता है ना। चलिए, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, आप और मैं मिलकर कर रहे हैं कक्षा दसवीं की मैथ्स की पढ़ाई। class 10 Maths में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा मैं, पर हाँ एक ऐसा टॉपिक है जिससे कि आपको बहुत आसानी से अच्छे मार्कस मिल जाते हैं और उस टॉपिक का नाम है arithmetic progression. हमने इस चैप्टर की कहानी पिछले बार कवर कर ली है, मतलब पिछले सेशन में हमने इसको शुरू कर दिया था। अच्छा बड़ा सेशन है वो, दो ढाई घंटे का, आपने नहीं देखा है तो जाके देखिए। वहां पे हमने AP के कॉन्सेप्ट को कवर किया है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप की है और Exercise 5.1 को बढ़िया से निपटाया है। ठीक है, यहाँ पे हम आज पढ़ने वाले हैं कि क्या nth term का ये जो कॉन्सेप्ट है वो होता क्या है, कैसे होता है, और Exercise 5.2 जो कि काफी इंपॉर्टेंट और अच्छी एक्सरसाइज है उसको भी निपटाने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए थोड़ा सा हम रिवीजन भी कर लेंगे साथ में कि पिछले बार में हमने क्या पढ़ा है और आगे उसको बढ़ाते रहेंगे। आपको क्या करना है, केवल अपने मस्तिष्क में जो रक्त कोशिकाएं हैं अर्थात जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें खून दौड़ते रहना चाहिए, मतलब आपको खुद को अवेयर रखना है एकदम बढ़िया से और अवेक भी रखना है, जागना भी है, सोना वोना नहीं है, और अपने साथ पढ़ाई करनी है। जब भी मैं कुछ पूछूं तो उसका जवाब देना है, ये सोच के कि मैं तुम्हारे आसपास ही हूं। चलिए, बहुत बढ़िया, यहाँ पे शुरुआत, अच्छा यहाँ पे बैकग्राउंड था। Let us consider the situation again. अगर आपने इस चैप्टर का सेशन का पहला पार्ट देखा होगा तो उसमें हमने एक सिचुएशन थी रीना जी की, ठीक है, जिन्होंने एक जॉब के लिए अप्लाई किया था और वो सिलेक्ट हो गई थी। ठीक है, अब जब वो सिलेक्ट हो गई हैं, काम करेंगी तो उनको क्या मिलेगी, सैलरी मिलेगी। ठीक है, तो जो उन्होंने जॉब सिलेक्ट की है उसमें हर महीने उन्हें आठ हजार रुपए की सैलरी मिलती है। कितने? एट थाउजेंड रुपीज। ठीक है, अभी चर्चा का विषय ये नहीं कि ये सैलरी ज्यादा है कि कम है, विषय ये है कि उनको हर साल इंक्रीमेंट मिलेगा, अर्थात एक साल खत्म होने के बाद उनके एक साल अच्छे से काम करने की खुशी में कंपनी उनको अगले साल हर महीने पांच सौ रुपए ज्यादा देगी, मतलब सैलरी कितनी हो जाएगी, आठ हजार पांच सौ हो जाएगी। ठीक है, what would be her salary for the fifth year, पांचवें साल में उनकी सैलरी कितनी होगी? तो सर पहले साल आठ हजार, ठीक है, अगले साल पांच सौ बढ़ जाएगी तो आठ हजार पांच सौ, फिर अगले साल पांच सौ बढ़ जाएगी तो हो जाएगी नौ हजार, फिर अगले साल 500 बढ़ जाएगी तो 9500 और फिर बढ़ के हो जाएगी 10000। ये फर्स्ट ईयर में, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ ईयर में 10,500 होगी उनकी सैलरी। आसान सवाल, क्या किया हमने सर? हमने तो यहाँ पे अब तक AP का लॉजिक यूज भी नहीं किया, सिंपल बेसिक अंडरस्टैंडिंग बताई हमने कि जो जहां से स्टार्ट हो रहा था उसमें हर साल 500 500 ऐड करना था। और यही AP का भी कॉन्सेप्ट है कि जब आप एक सेट ऑफ नंबर्स ऐसे पकड़ते हैं जिसमें कि फिक्स गैप होता है, या फिर वो फिक्स गैप के तहत आगे बढ़ते हैं या फिर नीचे आते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखें तो 500 के गैप से ही आगे बढ़ रहे हैं, कोई किसी ईयर में बीच में एकदम से हजार का गैप नहीं आ गया, ठीक है, तो 500 के गैप से ही आगे बढ़ रहे हैं, तो गैप कंसिस्टेंट है, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे वही रिजल्ट मिलता है, तो फिर आप उसको AP कहते हैं, है ना। तो AP क्या होता है? एक ऐसा लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स, अगर मैं रिवाइज करवाऊं तो एक ऐसा लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स जहां पे अगला नंबर पिछले नंबर में कुछ ऐड या सब्ट्रैक्ट करने से बना है, ठीक है। ऐसा भी कहते हैं लोग कि डिफरेंस जो है, गैप है बीच में, वो कंसिस्टेंट है। तो कहने के बहुत सारे तरीके, पर बात वही है, ठीक है। चलिए, तो यहां तक तो हम समझ गए कि क्या करना था। आगे अब देखते हैं और क्या लिखा है। तो आगे लिखा है कि टू आंसर दिस, अब देखो उन्होंने सॉल्व भी करके दिया हमने यहाँ पे कि टू आंसर दिस आपने क्या किया है, उनकी हर मंथली सैलरी होगी 8000 पहले साल, फिर दूसरे साल वो बढ़ के हो जाएगी 500, तीसरे साल वो और 500 बढ़ के हो जाएगी 9000, ठीक है। <clears throat> उसके बाद चौथे साल में वो और बढ़ के हो जाएगी कितनी, 8000, यहाँ पे हो जाएगी 8000, 9500, और दसवें साल में, पांचवें साल में कितनी हो जाएगी, 10000 हो जाएगी। लेकिन यहां पे आपको एक पैटर्न ऑब्जर्व करने को कहा जा रहा है कि ये अमाउंट बेसिकली आ कैसे रहा है। तो यहां देखना, पहले था 8000, ठीक है, फिर हो गया 8000 प्लस 500, ठीक है, फिर हो जाएगा 8000 प्लस 500 प्लस 500, कितनी बार है, दो बार है, ठीक है। इसको मैं अगर अलग से लिखूं तो क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि ये बेसिकली है, ब्रैकेट के अंदर लिख रहा हूं 8000 प्लस टू इंटू पांच सौ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये समझना। और ये मैं पहले भी एक बार आपको पिछले सेशन में इसको थोड़ा सा इस पे हाईलाइट कर चुका हूं, तो बस आपको उसी को कंटिन्यू करना है। ये देखो यहाँ पे भी, और उसके बाद चौथे साल में तो ये एक दो तीन बार बढ़ेगी और चौथे साल की सैलरी मिल जाएगी। पांचवें साल में एक दो तीन ये हो गया, फिर उसके बाद चार बार बढ़ेगी, एक दो तीन चार, ठीक है। अब इसको भी अगर मैं लिखूं तो ये हो जाएगा आठ हजार प्लस तीन इंटू पांच सौ, ठीक है, और ये हो जाएगा आठ हजार प्लस चार इंटू पांच सौ, ठीक है। चलो पांच साल तो आसान था, आपने लिख लिया। कोई पूछेगा पंद्रह साल बाद कितनी सैलरी होगी, पच्चीस साल बाद कितनी सैलरी होगी, पैंतीस साल बाद कितनी सैलरी होगी, तो अब वो बात पे आ रहे हैं हम लोग कि जब आपको कोई बहुत दूर की पोजीशन निकालनी हो। चलो आपको पांचवें साल की निकालनी थी, फिफ्थ पोजीशन निकालनी थी, आपने आसानी से निकाल ली, ठीक है। पर जब आपको पच्चीसवीं, पैंतीसवीं, पैंतालीसवीं, एक सौ पंद्रहवीं पोजीशन निकालनी हो तब कैसे निकालोगे? तो मैं इसी को जो मैंने यहां पे लिखा है इसको मैं थोड़ा सा चेंज करके लिख रहा हूं, ठीक है। मैं इसमें से कुछ चीजें गायब कर रहा हूं, ठीक है, ये देखो, और गायब कर रहा हूं क्योंकि मुझे आपको एक पैटर्न ऑब्जर्व करवाना है, <clears throat> ठीक है। चलो ये हो गया। उसके बाद यहां पे आएगा आठ हजार इंटू एक, नहीं आठ हजार प्लस एक इंटू पांच सौ, और ये हो गया आपका सबसे पहला वाला आठ हजार, ठीक है। चलो ये पहले साल का है, ये दूसरे साल का है, ये तीसरे साल का, ये चौथे साल का, ये पांचवें साल का, ठीक है। पैटर्न ऑब्जर्व करना। पहले साल पहली वैल्यू ए आठ हजार, क्योंकि आपको पता है ए थोड़ा अलग ही चलता है तो उसको हमने अलग से नाम भी दिया हुआ है, तो ये तो हो गया ए। अच्छा यहाँ पे बताओ गैप कितना चल रहा है? सर हर साल 500 से इंक्रीज कर रहे हैं, तो हम अगर AP के लॉजिक में कहें तो डी की वैल्यू है 500। चलिए अब यहां देखो, सेकेंड ईयर के लिए आपने एक बार 500 मल्टीप्लाई किया, ठीक है। थर्ड ईयर के लिए आपने दो बार 500 मल्टीप्लाई किया, फोर्थ ईयर के लिए आपने तीन बार किया, फिफ्थ ईयर के लिए आपने चार बार किया। अगर कोई सेवेंथ ईयर के लिए पूछेगा तो कितनी बार मल्टीप्लाई करोगे? छह बार। वही जो पैटर्न चल रहा है, दो साल का पूछा तो एक बार मल्टीप्लाई, तीन साल का पूछा तो दो बार मल्टीप्लाई, चार साल का पूछा तो तीन बार मल्टीप्लाई, पांच का पूछा तो चार बार, सात का पूछेंगे तो छह बार, दस का पूछेंगे तो नौ बार होगा, बीसवीं का पूछेंगे तो उन्नीस बार होगा, पच्चीस का पूछेंगे तो चौबीस बार होगा। मतलब एक कम, किसके साथ? स्टार्टिंग पॉइंट के साथ हमेशा। देखो सब में आठ हजार तो कॉमन ही है, उसमें और ऐड कर रहे हैं। तो बेसिकली अगर कोई मुझसे बोलता है कि मुझे दसवें साल में टेंथ ईयर में कितना मिलेगा, तो मुझे एक्चुअली सारी टर्म्स को लिखने की जरूरत नहीं है। मैं क्या करूंगा, स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ूंगा आठ हजार, दसवें ईयर का पूछ रहा है तो नौ से मल्टीप्लाई कर दूंगा मेरे गैप को, मतलब कॉमन डिफरेंस को।
क्या आपको ये समझ में आया जो मैंने लिखा कि मुझे दसवें साल का निकालना है तो पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ूंगा आठ हजार क्योंकि वो सबके लिए सेम ही है, उसके बाद नाइन इंटू कर दूंगा पांच सौ क्योंकि दस साल का बोला है। और अगर आप एक और लॉजिक समझे तो यहां देखो दस साल का बोला है तो एक साल तो यहां निपट गया, बचे नौ साल आप यहां निपटा रहे हो, कुल मिला के हो गए कितने, दस साल। एक साल मतलब कौन सा, पहला वाला साल जहां पे आप मिनिमम से शुरू कर रहे हो आठ हजार से, तो एक साल तो वहां निपट गया, नौ साल आपने वहां निपट गया, निपटा दिए नाइन इंटू पांच सौ करके, तो दस साल जितने थे उतने ही इंटैक्ट है, कुछ अलग नहीं हुआ है। कल को ये मत सोचना कि हमने एक साल गायब कर दिया, नहीं, जो एक साल है वो पहला वाला साल है जिसको हम नहीं गिन सकते क्योंकि वहां से पैटर्न शुरू हो रहा है, उसमें पैटर्न आप नहीं फाइंड कर सकते, वहां से शुरू हो रहा है, उसके बाद वाले ईयर में पांच सौ ऐड करके आ रहा है, तो इसलिए उसको हम लोग अलग से लिखते हैं। ठीक है, अब पूछ रहा है these numbers form an AP, yes they do form an AP because the gap is consistent, common difference is same, that is 500। अब यहां देखो, now looking at the pattern formed above, can you find her monthly salary for sixth year? बिल्कुल सर, पांचवें ईयर में दस हजार थी, छठवें ईयर में पांच सौ बढ़ जाएगी तो दस हजार पांच सौ हो जाएगी। पंद्रहवें ईयर के लिए दिक्कत थोड़ी आ सकती है। और सर आपने जो भी मेथड सिखाया अगर हम उस पर ध्यान दें, उस पर ध्यान दें तो ये हो जाएगा आठ हजार प्लस पंद्रह का पूछा है तो एक कम कर देंगे क्योंकि एक साल हमने पहले ही यहाँ पे लिख लिया है, और क्योंकि हर साल पांच सौ से बढ़ रही है तो इंटू पांच सौ। पच्चीस पच्चीसवें साल का पूछेगा तो वहां भी आठ हजार प्लस चौबीस इंटू पांच सौ, पच्चीस नहीं होगा क्योंकि पहली बात तो एक साल का यहाँ पे काउंट हो चुका है, तो बचा हुआ चौबीस साल का वहां पे लगेगा, और चौबीस साल लगातार पांच सौ से ही बढ़ रही है तो हम पांच सौ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, चलो, you would calculate this by adding पांच सौ each time to the salary of previous year. Technically आप ऐसा ही करेंगे जब तक आपको ये कोई सिखा ना दे। ठीक है, can we make this process shorter? अब यार हर बार कैसे ऐड करते जाओगे, मतलब आप समझ रहे हो कि अगर पंद्रह साल का पूछेगा चौदह बार ऐड करना पड़ेगा, पूरा हमारा जो नोटबुक है वही फिल हो जाएगा। पच्चीस का पूछेगा तो हालत खराब, और अगर पचास का पूछ लिया तो बुखारे आ जाएगा, पिचहत्तर का पूछ लिया तो कुछ और ही हो जाएगा भैया, फिर तो इंसान तकलीफ में आ जाएगा। You may have already got some idea, हमें थोड़ा बहुत आइडिया तो मिल गया है कि कैसे ये होगा। तो हमें आइडिया क्या मिला है कि मान लो आपको पंद्रहवें साल का पूछ रहा है तो आप क्या करोगे, आप चौदह वाला साल में पांच सौ रुपए ऐड करोगे। अगर हम नॉर्मली करते तो हम क्या करते कि सर चौदह साल तक की सैलरी निकालते, फिर पंद्रहवें साल के लिए पांच सौ और ऐड करते। तो यहां पे देखो क्या बोला उन्होंने कि पंद्रहवें साल के लिए आठ हजार प्लस चौदह इंटू पांच सौ करना पड़ेगा। कितना? चौदह इंटू पांच सौ, जैसा कि हमने बोला, क्योंकि एक साल तो पहले ही आठ हजार में जुड़ चुका है, तो इसलिए एक साल हमने हटा दिया। बचे हुए चौदह साल में क्या हो रहा है, पांच सौ से बढ़ रहा है, क्योंकि पहले साल में तो चीजें शुरू हो रही हैं, तो जो शुरू हो रही है उसको आप गिन नहीं सकते। यहां पे देख लो, फर्स्ट सैलरी जहां से पूरा मामला शुरू हो रहा है, फिफ्टीन माइनस वन मतलब जितने साल बोले उससे एक कम, इनटू एनुअल इंक्रीमेंट, जिसे आप अंग्रेजी में एनुअल इंक्रीमेंट इस केस में बोल रहे हैं, अगर नॉर्मल केस में बोलेंगे तो आप डी भी लिख सकते हैं। क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो अब यहां से हम बढ़ रहे हैं इस nth term वाले कॉन्सेप्ट की तरफ, ठीक है, धीरे धीरे। चलो पच्चीस साल का पूछेगा तो सर वही जो आपने बोला कि पहली सैलरी जहां से मामला पूरा शुरू हो रहा है, प्लस पच्चीस माइनस वन मतलब जो पोजीशन बोली है उससे एक कम, इनटू एनुअल इंक्रीमेंट या फिर कॉमन डिफरेंस, जो गैप है फिक्स है वही, ठीक है। This example would have been would have given you some idea about how the fifteenth and twenty-five term of an AP are found, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं nth term of an AP। देखो अब ये nth term का लॉजिक क्या होता है। देखो nth term का लॉजिक होता है मतलब बेसिकली जब आपको पोजीशन बाद में बताई जाएगी, मान लो आपने पूरा अपना क्वेश्चन पढ़ा, आपको एपी मिल गया, लेकिन उसमें कितने टर्म्स है ये नहीं पता, और आपको कौन सी टर्म निकालनी है वो nth कहा जाता है। एन का मतलब यहाँ पे वो अननोन क्वांटिटी है जो आपको निकालनी है, वो टर्म पोजीशन, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो सेकंड टर्म कैसे निकाल रहा है, ए टू हो जाएगा a plus D that is a plus two minus one into D, जो मैं आपको समझा रहा था कि आठ हजार आठ हजार पांच सौ कैसे बना, तो वो ऐसे बना कि ए की वैल्यू है आठ हजार और डी की वैल्यू है पांच सौ, तो ये हो गया आठ हजार पांच सौ। सो अगर मैं इसके रूप में ढालूं तो बेसिकली ये है आठ हजार into one into plus sorry plus one into five hundred, और वन इंटू फाइव हंड्रेड को लिखने का एक और तरीका है आठ हजार plus two into minus one into five hundred. Sir ये टू माइनस वन करने की क्या आवश्यकता पड़ी? क्योंकि आपको पोजीशन और सॉल्यूशन में कनेक्शन तो ढूंढना ही पड़ेगा ना। अब तीसरी टर्म को यदि आप देखें तो उसमें है थ्री माइनस वन, ठीक है। चौथी टर्म को आप देखें तो उसमें है फोर माइनस वन। ऐसे ही हमने पांचवी टर्म को देखा तो उसमें क्या था, फाइव माइनस वन था, फोर डी था। यहाँ पे कितना है, four minus one that is three D. ऐसे ही पूरा पैटर्न चलेगा। मतलब अगर आपसे कोई ट्वेंटी फिफ्थ टर्म पूछ ले तो वो हो जाएगा a plus twenty five minus one into D is equal to a plus twenty four D. और माइनस वन करने का सिंपल लॉजिक है कि एक साल आप पहले ही गिन चुके हैं सबसे स्टार्टिंग वाला, ठीक है, तो वो अगर गिनेंगे तो भैया ऑब्वियसली बात है आपको पच्चीस में से एक कम करना पड़ेगा, तो इसलिए एक माइनस किया जाता है, ठीक है।
चलिए अब अगर हम आगे बढ़े तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि पैटर्न क्या बन रहा है कि nth term निकालने के लिए, सर nth term का मतलब कोई अननोन पोजीशन, कोई अननोन रैंक निकालने के लिए आपका ये फॉर्मूला बनता है कि जो भी पोजीशन आपको निकालनी है उसमें से एक माइनस करना है, डी से मल्टीप्लाई करना है और स्टार्टिंग पॉइंट को नहीं भूलना है। मान लो आपसे कोई बोलता है फोर्टी सेवेंथ टर्म निकाल दो, तो ये आपकी nth term है। 47 पोजीशन पे कौन है आपको नहीं पता, अननोन है, तो यहाँ पे आप लिखोगे n is equal to forty seven। तो जो फॉर्मूला है बेसिकली an का, वो इन जनरल सारी अननोन टर्म्स का एक वे ऑफ एक्सप्रेसिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे an था तो 47 बोला आपने, तो 47th position बताने का एक तरीका है, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है वो थोड़ा जनरल होता है, वो हर एक जगह पे एप्लीकेबल होता है, ठीक है। अगर मैं लिख दूं कि कोई आपको अननोन क्वांटिटी बतानी हो तो फॉर्मूला होगा a plus forty six D, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो केवल 47 में एप्लीकेबल है, बाकी सब में नहीं है। तो पोजीशन रैंक के हिसाब से जो आपका जो फॉर्मूला है वो चेंज होते रहेगा, हर एक केस में अलग अलग तरीके से अप्लाई होगा जो भी आपकी n की वैल्यू होगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे कोई बोलता है 47 टर्म, तो आप निकालोगे बेसिकली a forty seven। Formula कहता है answer is a plus forty seven minus one into D. बोल चाल की भाषा में इंसान लिखता है a plus forty six into D. कोई पूछेगा थर्टी फिफ्थ टर्म, तो आपको दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि भैया माइनस वन करना है, तो a plus thirty four D. कोई बोल देगा ट्वेंटी नाइन्थ टर्म, तो आप क्या निकालोगे a plus twenty nine minus one that is twenty eight into D. A का काम क्या होता है, वो स्टार्टिंग पॉइंट होता है, तो उसको रखना जरूरी है, वरना तो गड़बड़ हो जाएगी। चलिए nth term में अब और क्या चाहिए, देखो यहाँ पे एक तो आपका फर्स्ट टर्म होता है, फिर कॉमन डिफरेंस होता है d, और इसी से आपको मिलता है nth term AP का, that is a n is equal to a plus n minus one into D. क्या कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर, कोई समस्या नहीं सर, आराम से हो गया। चलिए यहाँ पे हम थोड़ी स्क्रीन की सफाई करें और देखें अगली लाइन में हमारे लिए क्या लिखा है। देखो यहाँ पे लिखा है a n is also called general form of an term of, of the AP। अर्थात जो गणित क्या कहता है कि भैया कोई भी चीज ना स्पेसिफिक किसी एक पर्टिकुलर सवाल के लिए नहीं होनी चाहिए, वो सारे जगत के लिए होनी चाहिए। तो अगर आपको कोई भी एपी दे दी जाए, उसका कोई सा भी टर्म, कोई सी भी पोजीशन, कोई सी भी रैंक पूछ ली जाए, तो आपको अटकना नहीं है, फंसना नहीं है। इसीलिए आपको ये जनरल टर्म सिखाया जाता है। जैसे आपने जनरल फॉर्म सीखा है a, a plus D, A plus two D, A plus three D वाला, वैसे ये जनरल टर्म है, मतलब किसी भी रैंडम एपी का कोई सा भी टर्म निकालने को आपको दे दिया जाएगा, तो आप इस ए एन टर्म को यूज करके, मतलब इसके मेथड को, इसके कॉन्सेप्ट को, इसके आइडिया को यूज करके उसे पता लगा सकते हैं।
If there are m terms in an AP and am represent the last term, then is sometimes denoted by L. कुछ जगहों पे गणित में जो लास्ट टर्म है उसे an की जगह L के रूप में भी लिखा जाता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें, ये कई बार आपको यूज में आएगा कि लास्ट टर्म को, क्योंकि भाई वो आखिरी टर्म है। देखो जहां पे एपी है फाइनाइट, मतलब जहां पे नंबर ऑफ टर्म्स आपको पता है कि इस एपी में 50 ही टर्म है, ठीक है, उस एपी में जो लास्ट टर्म होती है उसे आप an की जगह L के रूप में भी यूज करते हैं, ठीक है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते ताकि हमारा ये आइडिया क्लियर हो जाए। एग्जाम्पल देखना क्या है, बेसिकली सॉल्व ही करना है हमें। चलिए सबसे पहला सवाल है यहाँ पे एग्जाम्पल थ्री जो कह रहा है, बताइए कि इस टेंथ टर्म इस एपी का क्या होगा। दो तरीके, तरीका नंबर एक कि आप सारी टर्म्स को लिखते जाएं और जैसे ही दसवीं टर्म आपको मिली आप उसको अपने जवाब के रूप में फाइनलाइज कर दें। परंतु समय हमारे पास कम है, काम बहुत ज्यादा है, तो हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाइड वे में या आसान तरीके से करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो जो चीजें पता है वो लिख लो कि ए की वैल्यू है टू, डी की वैल्यू कितनी होगी तो सर वो हो जाएगी seven minus two that is five, ठीक है। अब आपको टेंथ टर्म चाहिए, ठीक है, तो बेसिकली मुझे यहां पे एक पर्टिकुलर पोजीशन, एक पर्टिकुलर रैंक निकालनी है और मैं उसको n से डिनोट करता हूं, जो पोजीशन मुझे चाहिए। तो मैंने लिखा n की वैल्यू है टेन, मुझे टेंथ टर्म चाहिए, तो मुझे क्या चाहिए, टेंथ टर्म चाहिए। और किसी भी एपी की टेंथ टर्म आप कैसे लिखते हैं, तो सर ए टेन के रूप में, ठीक है, है कि नहीं। टेंथ टर्म मतलब आपको क्या चाहिए, अगर मैं इसको ऐसे सीक्वेंशियल ऑर्डर में लिखूं, टेंथ टर्म को रिप्रेजेंट करने के लिए हम जैसे अब तक यूज कर रहे थे, पहली टर्म को a1 बोलेंगे, दूसरी टर्म को a2, वैसे ही टेंथ टर्म को आप क्या बोलोगे, a10 बोलोगे। और a10 को अगर आप देखोगे और an से कंपेयर करोगे, ठीक है, an compare to a10 आपको मिलेगा n की वैल्यू इज इक्वल टू टेन। परंतु जब हम मैथमेटिक्स सॉल्व कर रहे हैं तो हमें इतना ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, टीचर को यह बात भली बात ही पता है कि ऐसे ही n की वैल्यू निकाली जा सकती है, तो आप डायरेक्ट लिखोगे n is equal to ten. अब जो an का कॉन्सेप्ट है वो क्या कहता है कि जब आपको कोई अननोन पोजीशन, अननोन रैंक निकालनी है तो आप वो निकाल सकते हो an is equal to, जहां से पूरा मामला शुरू हो रहा है दैट इज a या a1 जो भी आप लिखें, प्लस जितना आपको बोला है उसमें से एक घटा दो, क्योंकि जो एक है वो पहले यहां पे जुड़ चुका है फर्स्ट टर्म के रूप में, ए के रूप में, तो आप अगर दोबारा जोड़ दोगे एक तो डबल काउंटिंग हो जाएगी, इसलिए वन माइनस किया हमने, और यहां पे डी की वैल्यू रखी आपने कितनी, डी, क्योंकि कॉमन डिफरेंस की वजह से तो एपी बनती है, अगर कॉमन डिफरेंस नहीं होगा तो एपी कैसे बनेगी, तो यहां पे आएगा डी। समझ में आया आपको, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? अब यहां देखो ए एन मतलब हो जाएगा, यहाँ पे आपको टेंथ टर्म चाहिए तो आपने लिखा ए टेन, उसके बाद यहाँ पे आपने लिखा ए की जगह पे टू, एन की जगह आपने लिखा टेन क्योंकि आपको टेंथ टर्म चाहिए, माइनस वन, डी की जगह आपने लिखा पांच। तो इस फॉर्मूला को यूज करके हम ये वाले रिजल्ट तक पहुंचे हैं। तो टेंथ टर्म निकालने के लिए A ten is equal to two plus nine into five, ठीक है, जो कि हो जाएगा A ten is equal to two plus forty five, that is कितना, A ten would be equal to forty seven. अब जब आप इस कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे और आप इसमें एकदम मास्टर हो जाएंगे तो आप पता है क्या बोलेंगे कि सर टेंथ टर्म निकालनी है तो सिर्फ हमें ए प्लस नाइन डी करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस लेवल पे पहुंचना है कि कोई आपसे पूछे अच्छा बताओ चौबीसवीं टर्म कैसे निकलेगी, तो सर ए चौबीस हो जाएगा ए प्लस तेईस डी, तो आपके दिमाग में फट से ही आना चाहिए। कोई पूछेगा सेवेंटी फोर्थ टर्म तो A plus seventy three D. Concept क्या है? कॉन्सेप्ट यही है, लेकिन आप बस क्या कर रहे हैं कि ये फॉर्मूला को लिखने की जगह मेंटली सॉल्व करते हुए वो सारी चीजें बता रहे हैं कि अगर आपको टेंथ टर्म बोली है वो वाली कैलकुलेशन करो आपको आपका आंसर मिल जाएगा, आपको सेवेंटी फोर्थ टर्म बोलेगा वो वाली कैलकुलेशन करो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया? दो नंबर का अगर सवाल आता है तो हम ऐसे डिटेल में लिख के यहां पे सॉल्व करेंगे। नाउ यहां पे आप क्या लिख सकते हो, और अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी करो तो यहां पे आप लिख सकते हो वी नो दैट, ठीक है, we know that A N is equal to, और यहां पे आप लिख सकते हैं नाउ, या फिर आप यहां पे लिखो कि now according to question, according to question मतलब सवाल के हिसाब से, क्योंकि हमें दसवीं वैल्यू बोली है, तो ऐसे कुछ इंग्लिश के एक दो स्टेटमेंट अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, थोड़ा इंप्रेशन अच्छा पड़ता है पढ़ा चेक करने वाले पे। चलिए, और लास्ट में आंसर आ गया ए टेन, तो आप क्या करोगे, क्या यहीं पे छोड़ दोगे? नहीं सर, एक डब्बा बनाएंगे और वहां पे लिखेंगे tenth term of this AP is, tenth term of the AP is 47, ऐसे डब्बे में डाल के लिख के आप आगे बढ़ेंगे। ऐसा मेरा आपसे एक राय है, सजेशन है, बाकी मर्जी आपकी है। चलो एग्जाम्पल फोर क्या बोल रहा है, which term of the AP 21 18 15 is minus 81, also is any term zero, give reason for your answer. अब ये आ गया टिपिकल तीन या चार नंबर का सवाल, ठीक है। इसमें आपको ये नहीं बोल रहा है कि टेंथ, फोर्टींथ या सेवनटींथ पोजीशन वाला वो निकालो, टर्म निकालो, बल्कि वो बोल रहा है कि हमारे पास एपी है, उस AP का पार्ट एक हमारे पास माइनस एटी वन एक वैल्यू है, पर आपको यह बताना है इस माइनस एटी वन की पोजीशन क्या है, ये कौन सी रैंक पे है, ये AP में कहां पे है, कौन से नंबर पे है, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप देखें यहां पे, अगर मैं केवल पहले पार्ट पे फोकस करूं फिलहाल के लिए, तो ये हो गया एक्चुअल उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड एक तीन नंबर का सवाल। पिछला वाला क्या था, मान लो एक या दो नंबर का, कि आपको कोई टर्म निकालनी थी, इक्कीस, अट्ठारह, पंद्रह एंड सो ऑन है, ठीक है। आपको क्या बोल रहा है कि देखो ए की वैल्यू कितनी, ए की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे इक्कीस, डी जरा बताओगे मुझे सर, डी होगा अट्ठारह माइनस इक्कीस, मतलब बेसिकली माइनस थ्री। तो आपसे क्या बोल रहा है कि ये एक टर्म है, ठीक है, कौन सी टर्म है वो नहीं पता, अननोन है तो आप क्या बोलते हो सर, अननोन है तो मतलब आप अननोन क्वांटिटी को यूज करेंगे, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि इस केस में an की वैल्यू हो जाएगी माइनस एटी वन। मैंने क्या बोला कि एक पर्टिकुलर पोजीशन पे होने वाला नंबर है माइनस एटी वन, पर वो पोजीशन कौन सी है, वो रैंक कौन सी है, वो टर्म कौन सी है मुझे नहीं पता, तो मैंने क्या लिख दिया, an लिख दिया, ठीक है। जहां पे अब मुझे क्या ढूंढना है कि इसकी पोजीशन, इसकी रैंक क्या है, वो कौन सी नंबर है, वो कौन सी संख्या है, वो कौन सी पोजीशन है जिसपे ये लाई कर रहा है। तो इसलिए n के आगे लगा दिया मैंने क्वेश्चन मार्क कि ये मुझे पता करना है कि n क्या है, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व करने का प्रयास करें। क्या लिखेंगे हम, यूजिंग द फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, nth term फाइंड करने का, which is a n is equal to a plus n minus one into d। ऐसे भी लिख सकते हो आप, लिख सकते हो we know that a n equals to a n a plus n minus one into d। अब इसमें जो जो चीजें आपको पता है, माइनस एटी वन आपको पता है, आपने लिख दिया, ठीक है। सर आपको कैसे पता कि ए एन की वैल्यू माइनस एटी वन है? देखो ए एन तो जनरल टर्म है ना, तो वो माइनस एटी वन भी हो सकती है, वो इसी AP की कोई और टर्म भी हो सकती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पे हम माइनस एटी वन लेके चलेंगे तो हमें एन की एक निश्चित वैल्यू मिलेगी। मान लो अगर कोई टर्म होता है इसमें सेवेंटी एट, माइनस सेवेंटी एट, तो फिर उसके लिए हम ए एन यूज करके उसकी स्पेसिफिक एन की वैल्यू निकालते। यहां जो एन की वैल्यू आएगी वो कहीं और नहीं आएगी, ठीक है, ये बात ध्यान रखना हमेशा। चलो ए की वैल्यू आएगी कितनी, सर सवाल में दिया है ट्वेंटी वन, एन आपको पता नहीं है तो आपने रख दिया है n minus one as it is, d की जगह आप लिखेंगे माइनस थ्री। अब आप पहले ये 21 को यहां लेके आएंगे तो माइनस एटी वन और माइनस ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा equal to n minus one into minus three. अब अगर आप चाहें तो माइनस थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करके आगे सॉल्व कर सकते हैं या फिर उसको ऐसे ही कंटिन्यू भी कर सकते हैं, बात बराबर होगी। एक और एक दो, आठ और दो दस, तो माइनस वन जीरो टू इस तरफ, माइनस थ्री जो मल्टीप्लीकेशन में है वो साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा, तो आपका हो जाएगा यहाँ पे एन माइनस वन।
माइनस से माइनस कैंसल, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व होगा, है ना, कितना बचेगा, हाँ तो thirty four is equal to n minus one, minus one इस तरफ आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो thirty five is the value of n. तो हमने यहाँ पे जनरल टर्म का, nth term का फॉर्मूला यूज करके पता लगाया कि माइनस एट्टी वन की पोजीशन की रैंक क्या है, तो वो है थर्टी फिफ्थ टर्म। ठीक है, ये हमने पता लगाया थर्टी फिफ्थ टर्म है वो। एक चीज आपको मैं यहाँ पे बता दूं, अगर सॉल्व करते करते आपके एन की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो एक बार दोबारा चेक कर लेना, क्योंकि उस केस में हो सकता है आपने कुछ गलती करी हो, क्योंकि ये रैंक है, पोजीशन है, तो ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, हमेशा पॉजिटिव ही रहेगी। ठीक है, क्या आपको ये समझ में आया? अब देखो आपसे क्या बोल रहा है सेकेंड पार्ट में। सवाल का फर्स्ट पार्ट आ गया आपको समझ, आपको जनरल टर्म निकालनी थी, आपने उसको माइनस एटी वन डिक्लेयर कर दिया, सॉल्व किया आगे, और अब हम आगे बढ़ रहे हैं कि थर्टी फिफ्थ पोजीशन है इसकी। चलो ये वाला पार्ट तो हो गया। सेकेंड पार्ट देखो, ऑल्सो इस एनी टर्म जीरो, क्या इस AP की कोई टर्म जीरो है, ये हमसे पूछ रहा है। तो भैया हमें अभी तो नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, हम बोलते हैं चलिए यहाँ पे हम मेथड यूज करते हैं एक स्पेशल वाला, जिसमें हम मान लेते हैं कि जो पूछा जा रहा है वो है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो मान लेते हैं मतलब कि ये जो जीरो है इस AP का पार्ट है। अब AP का पार्ट है तो कुछ ना कुछ पोजीशन, कुछ ना कुछ रैंक तो होगी। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रयास करेंगे कि हम वो पोजीशन या वो रैंक ला पाए। तो लेट ए एन भी इक्वल टू जीरो। सर लेकिन पिछले बार आपने कहा था a n is equal to minus eighty one है, वो एक केस था, केस वो वाला रफा दफा हो गया, हमने एन की वैल्यू निकाल दी, वो मामला वहीं पे निपट गया। भाई ये जनरल है, जनरल में जैसे ट्रेन का जो जनरल डब्बा होता है उसमें कोई भी चढ़ सकता है, ठीक है, बस आपको एक टिकट लेनी है खिड़की से और आप चढ़ सकते हो, उसमें आपको ऐसा नहीं कि कुछ अलग से रिजर्वेशन करवाना पड़ता है, आप नॉर्मली खिड़की से जाके ट्रेन का टिकट लेके चढ़ सकते हो। वैसे ही ये जो ए एन है ये जनरल टर्म है, ये सबके लिए कोई भी यूज कर सकता है अपने सवालों के जवाब पता लगाने के लिए। अब ये माइनस एटी वन को अपनी रैंक जाननी थी तो उसने यूज किया, अब जीरो को अपना एग्जिस्टेंस जानना है कि मैं इस AP का पार्ट हूं कि नहीं हूं, तो वो यूज करेगा। बाकी चीजें वही रहेंगी। तो भैया AP वही है तो ए की वैल्यू 21 रहेगी, डी की वैल्यू माइनस थ्री रहेगी, ठीक है। यहां पे आपको एन पता लगाना है क्योंकि वही हमें पता नहीं है, बाकी सब तो हमें पता है। चलिए अब यहां पे इसको हम सॉल्व करने का प्रयास करें तो हम बोलेंगे कि we know that, वही हमें पता है, ठीक है।
तो आप लिखेंगे यहाँ पे A N is equal to A plus N minus one into D. और अगर आप अपने मन में ये बोल रहे हैं कि देख रहा है ना विनोद कैसे इंग्लिश लिख के सर हमें थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहे हैं या फिर ऐसे बोल रहे हैं कि एक्स्ट्रा लिखो, तो प्रभु मेरे जो आपके टीचर होंगे वो भी इन सब चीजों से अफेक्ट होते हैं। तो मैं कोई बहुत ज्यादा आपको शेक्सपियर बनने के लिए नहीं बोल रहा हूं, लेकिन बेसिक सेंटेंसेस लिखना थोड़ा सा आपके जवाब को सुंदर बनाता है, ठीक है। चलिए ए एन हो गया A plus N minus one into D, तो ए एन है यहाँ पे जीरो, ए की जगह हो गई ट्वेंटी वन, ठीक है, एन माइनस वन हो गया कितना, तो भैया एन तो हमें पता करना है, और डी की वैल्यू हो गई माइनस थ्री। चलिए ट्वेंटी वन जब इस तरफ आएगा तो जीरो माइनस ट्वेंटी वन होने पे माइनस ट्वेंटी वन बचेगा, whole divide by minus three, कि माइनस थ्री मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो प्लस, सॉरी मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो डिवीजन, माइनस से माइनस कैंसिल, सात तिया होता है इक्कीस, तो सेवन आया n minus one, minus one की जगह प्लस वन हो जाएगा तो सेवन प्लस वन हो जाएगा एन, तो आपका जवाब आएगा एट। कौन सी टर्म है, तो इस एपी की एट्थ टर्म है यहां पे zero. Give reason for your answer कि भैया आपने देखा कि सॉल्व करते वक्त ए एन की वैल्यू आ रही है, ए एन जीरो रखने पे एन की वैल्यू आ रही है एट, मतलब एट्थ टर्म है इस पर्टिकुलर एपी की जीरो। सर अगर यहां पे ऐसा होता कि ये n की वैल्यू डेसिमल में आती, मान लो एग्जांपल के तौर पर मैं आपको जो आगे होने वाला अभी से सिखा रहा हूं कि n की वैल्यू डेसिमल में आती, तब हम क्या करते, तब हम क्या करते, तो देखो n एक पोजीशन है, एक रैंक है, एक जगह है, तो वो कभी भी डेसिमल या फ्रैक्शन या नेगेटिव नहीं हो सकती। मतलब अगर आपका आंसर डेसिमल, फ्रैक्शन या नेगेटिव आ रहा है तो मतलब पक्का कुछ ना कुछ गड़बड़ है, और अगर आपके कैलकुलेशन में कोई गड़बड़ नहीं है तो मतलब फिर जहां से पूरा मामला शुरू किया वहीं से गड़बड़ है। अगर मेरा आंसर आता डेसिमल में तो मैं क्या बोलता कि देखो कभी भी किसी चीज की रैंक या पोजीशन डेसिमल में नहीं हो सकती, इसीलिए यहां पे ए एन को अज्यूम करना कि वो इस एपी का पार्ट है, जीरो को अज्यूम करना इस एपी का पार्ट है, हमारी गलती थी, तो मतलब हम गलत थे और ये जीरो इस एपी का टर्म नहीं है। अगर डेसिमल में आता तो, अब ये नहीं आया है, परफेक्ट नंबर आया है, रियल नंबर आया, सॉरी नेचुरल नंबर आया है, तो फिर आप क्या बोलोगे कि ये इस एपी का पार्ट है। समझ में आ गया, दोनों क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए। चलिए एग्जाम्पल फाइव, डिटरमाइन द AP. अब देखो यहां पे जो मैं आपसे बोल रहा था पहले वाले सेशन में कि आपको ए, कुछ कुछ कंडीशन दे दी जाएंगी जहां से आपको ए और डी निकालना पड़ेगा और उसके बाद ही आपको समझ में आएगा कि पूरी एपी कैसी है। यहां पे देखो क्या बोल रहे हैं, determine the AP whose third term is five. क्या बोला आपसे, थर्ड टर्म है फाइव। अच्छा थर्ड टर्म मतलब आप कैसे लिखते हो, ए थ्री है ना, और वो क्या है, वो है फाइव के बराबर।
ठीक है, और सेवेंथ टर्म इज नाइन, तो ए सेवन आपसे बोल दिया गया कि वो है नाइन। चलिए अब आप क्या करेंगे सर, हमारे पास ए थ्री जो है वो थर्ड टर्म जो है, अगर हम जनरल फॉर्मूला का इस्तेमाल करें तो शायद हम दो, इन दोनों को सेम प्लेटफॉर्म पे ला सकते हैं। देखो मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि अगर हम यूज करें using a n equals to a plus n minus one into d, क्या प्राप्त होगा हमें सर? यहां से हमें समझ में आएगा कि a three would be equal to a plus three minus one into d. कुल मिला के ए थ्री मतलब five is equal to a plus two d, ठीक है। सेवेंथ टर्म के लिए a seven is equal to a plus seven minus one into d, ठीक है। सॉल्व किया आपने तो nine is equal to a plus six d. अब अगर आप कंपेयर करेंगे इस वाली इक्वेशन को और इस वाली इक्वेशन को, दोनों लगभग सेम पेज पे हैं, वेरिएबल्स भी सेम है और आपके पास आप सॉल्व करके linear equation in two variables के तहत आंसर भी आने के चांसेस प्रबल हैं। उसके पहले सेवेंथ और थर्ड टर्म थे तो कुछ आपको खास समझ में नहीं आएगा, ठीक है, कि कैसे आंसर निकालना है, क्योंकि ऐसी तो बहुत सारी एपी हो सकती हैं जिसमें पांच और नौ आएंगे, पर एग्जैक्ट इसी पोजीशन पे आना, एपी का लॉजिक मेंटेन करके चलना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे अब इक्वेशंस का यूज करके अपना आंसर निकालेंगे। एक इक्वेशन है a plus six d is equal to nine, दूसरी है a plus two d is equal to three, three की फोर कितना नहीं फाइव है। चलिए देखा यहाँ पे कितना आएगा, फाइव आएगा। अब यहां देखना मेरे भाई, माइनस करेंगे तो a से a कैंसल शून्य, छह में से दो गया तो चार बचेगा तो प्लस फोर डी, और पांच गया नौ में से तो चार बचेगा तो यहां पे आएगा d की value is equals to four upon four that is one. क्या किया आपने, आपने nth term का फॉर्मूला यूज किया, आपने जो दो रैंडमली चलती हुई टर्म्स थी थर्ड और सेवेंथ, उनको एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाए जहां पे वो एक दूसरे के थोड़े सिमिलर लग रहे हैं, जान पहचान वाले लग रहे हैं, और जान पहचान वाले लग रहे हैं तो आसानी से एक दूसरे से सॉल्व भी हो पाएंगे। अब अगर d की वैल्यू वन है तो हमारे पास है five plus two d is equal to, नहीं sorry, a plus two d is equal to five. हम इसमें सॉल्व करके अपना आंसर बता सकते हैं कि a plus two into one is equal to five, a would be five minus two that is three. अब क्योंकि हमारे पास एपी आ चुकी है, एपी कैसे आ चुकी है भैया, ए और डी आ गया तो मतलब एपी आ गई, क्योंकि उसके बाद तो फिर केवल लिखना है, कुछ खास करने की जरूरत है नहीं। तो ए की वैल्यू थ्री, डी की वैल्यू है पॉजिटिव वन, मतलब ऐड होगा तो तीन चार पांच आई। तीसरी टर्म AP लिखते समय भी पांच आई और इसने भी कहा था पांच आएगी। ऐसे ही आप अगर और आगे लिखेंगे तो आपको मिलेगा कि भैया सेवन नाइन्थ टर्म भी कौन सा, नहीं सेवेंथ टर्म भी क्या है, नाइन है। चेक कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको AP यहाँ पे मिल गया, समझ में आ गया कैसे हमने पहले दो रैंडमली उड़ते हुए पक्षियों को एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे लेके आए, फिर उनकी एक दूसरे के साथ हेल्प करके सॉल्व कर के अपना आंसर बताया कि ए और डी की वैल्यू कितनी होगी, जिसकी मदद से आपका AP पूरा निकल के बाहर आया, वरना AP निकालने में दिक्कत होती। चलिए स्क्रीन करेंगे हम क्लियर। अगला पार्ट है इसका भैया कि एग्जाम्पल सिक्स में क्या बोल रहा है, check whether 301 is a term of the list of numbers 5 11 17 23। क्या बोल रहा है, 301 ये नंबर क्या इस लिस्ट ऑफ टर्म्स जिसमें लिखा है 5 11 17 23। तो पहले तो हमें ये चेक करना है कि ये AP है या नहीं, क्योंकि सवाल में दिया नहीं है। सवाल में क्या लिखा है, सवाल में केवल लिखा है कि भैया नंबर ऑफ सीरीज है, नंबर ऑफ टर्म्स है, लिस्ट ऑफ नंबर्स है। तो 5 11 17 23, ठीक है, आपने इनको पोजीशन दे दिया A one, A two, A three, A four. आप चेक करेंगे तो यहां पे आप लिखोगे भैया A two minus A one करने पे आपको कितना मिल रहा है, चाहिए तो मेंटली कर लो, छह। A three minus A two करने पे कितना मिल रहा है, सत्रह में से ग्यारह गया तो छह। A four minus A three करने पे मिल रहा है तेईस में से सत्रह गया तो सिक्स, ठीक है। तो यहां पे आप लिखोगे सिंस गैप ऑफ या गैप या difference is consistent, difference is consistent, it is an AP, ठीक है, it is an AP where, जहां पर कैसी AP है ये, तो इस AP में A की वैल्यू है पांच और D की वैल्यू है छह, ठीक है। तो आपने ये भी देख लिया कि भैया गैप कंसिस्टेंट है, AP जैसे बनने के इसके पूरे प्रबल दावेदार लग रहे हैं ये। तो अब यहाँ पे आप क्या लिखोगे कि ए और डी मिल गए, आपको क्या निकालनी है, 301 इस पर्टिकुलर लिस्ट ऑफ नंबर्स का पार्ट है कि नहीं, मतलब बेसिकली 301 इस AP का पार्ट है या नहीं, वो चेक करना है। तो ए मिल गया, डी मिल गया, लगे हाथ आपको ए एन भी मिल गया है 301। अब आपको एन की वैल्यू फाइंड करनी है कि भैया पोजीशन कौन सी है, nth term है, ठीक है, समझ में आ गया, मतलब एक जनरल टर्म है AP का, कोई एक नंबर है AP में, AP का पार्ट होने का, वो हमें समझ में आ गया। हमें चेक करना है बेसिकली एन की वैल्यू निकालनी है चेक करने के लिए कि कौन सी पोजीशन है। तो यूजिंग A N is equal to A plus N minus one into D का भैया यही होगा ना फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला? तो यही है sir, A N equal to A plus N minus one into D. ये समझ में आया आपको विनोद? मतलब विनोद वैसे अच्छा वर्ड है, पर काफी लोग आजकल उसको यूज करते हैं कि मस्ती लेने के लिए, तो ऐसा ना टेंशन मत लेना। तो A N equals to A plus N minus one into D use करते हुए ए एन की जगह हमने लिख लो 301, क्योंकि 301 है या नहीं वही पता करना है। ए की जगह आपने लिखा कितना, 5, n minus one as it is, और डी की जगह लिख दोगे 6। और ध्यान से देखो, अगर आप चेक करोगे तो एपी इंक्रीज हो रही है, मतलब डी की वैल्यू पॉजिटिव हमने सही लिखी है। 301 में से 5 हो जाएगा माइनस, क्योंकि प्लस था, साइड चेंज करेगा तो minus n minus one into six. तीन सौ एक में से 5 गया तो 296 बचेगा, होल डिवाइड बाय 6, ठीक है। और ऐसा करने पे आपको n minus one की वैल्यू मिलेगी। ये हो गया यहाँ पे सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, कितना बचा 56, तो ये हो जाएगा कितना 56, मतलब सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर पॉइंट टू, तो forty nine point six is equal to n minus one, forty nine plus one हो जाएगा यहाँ पे 50.6। अब सोचने वाली बात यह है कि n क्या आ रहा है, डेसिमल में आ रहा है, तो आप लिखोगे since n is not a natural number, ठीक है भाई पोजीशन है, कोई ये थोड़ी बोल सकता है कि भैया मेरी गाड़ी पचास दशमलव छठवीं पोजीशन पे खड़ी है ना, या तो फिफ्टीएथ पोजीशन पे होगी या तो 51 पे होगी। तो जब भी पोजीशन या रैंक की बात होती है हमेशा नेचुरल नंबर ही आना चाहिए। अगर नेचुरल नंबर नहीं आ रहा है तो मतलब आपको यहां पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है। Since n is not a natural number, 301 is not a term of the AP। AP तो है, वो तो हमने फाइनलाइज कर लिया। कल को ये मत बोलना कि क्योंकि n की वैल्यू नेचुरल नंबर नहीं है तो ये एपी ही नहीं है ना, एपी है परंतु ये उस एपी का पार्ट नहीं है। और जो हो सकता है भाई, क्योंकि देखो बहुत सारे नंबर्स हैं, सबको शामिल करना पॉसिबल नहीं है। जो एपी का पैटर्न फॉलो कर पा रहे हैं उन्हीं को आप रखेंगे, है कि नहीं। तो 301 इस पर्टिकुलर पैटर्न वाली एपी में नहीं सेट हो रहा है, किसी और में हो जाएगा तो हो सकता है। भगवान आपका कल्याण करे। 301, चलो बहुत बढ़िया हो गया एग्जाम्पल 6। आगे देखते हैं एग्जाम्पल 7, अच्छा सवाल है, how many two digit numbers are divisible by 3। अब देखो यहां पे कितने टू डिजिट नंबर हैं जो कि 3 से डिविजिबल है। तरीका नंबर 1, गिनना स्टार्ट करो। सबसे पहला टू डिजिट नंबर जो कि डिविजिबल बाय 3 है, आप में से कुछ लोगों ने 3 बोला जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको क्या बोला है टू डिजिट नंबर्स, तो स्टार्ट कहां से होगा 12 से, क्योंकि उसके पहले के जो 3 है वो सारे सिंगल डिजिट नंबर हैं, तो 12 से शुरू होगा और 99 पे खत्म हो जाएगा, उसके आगे नहीं जाएगा because that is the last two digit number which is divisible by 3। जैसे यहां पे होगा 333 है ना। तो अब कुछ लोग ये भी बोल सकते हैं कि सर देखो 12 से स्टार्ट हो रहा है, 12, 15, 18 और आपको लास्ट वाली टर्म पता है 99। अब कुछ लोग क्या बोलेंगे कि सर 99 थ्री जा होता, 33 होता है, यहाँ पे 3 से डिवाइड करते हैं तो कितने टर्म्स हो गए, 33 ऐसे नंबर्स हो गए जो कि 3 से डिविजिबल हैं 2 डिजिट, लेकिन वो गलत जवाब है। क्यों? क्योंकि आपके पहले के 3 नंबर्स इसमें काउंट नहीं होंगे। ठीक है सर, वो तो हटा देते हैं 3 6 9। अब देखो यहां मामला आसान है तो यहां पे हटा के गिन सकते हो, वो बात और है, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मेरा जो यहाँ पे मकसद है वो ये आपको कॉन्सेप्ट सिखाना है कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करते हैं। ठीक है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे जो सेट ऑफ नंबर्स लिखा है वो सारे के सारे AP फॉर्म कर रहे हैं। 12 और 3 15, 15 और 3 18, 18 और 3 होगा अगला नंबर, ऐसे ही पूरा कंटिन्यू होगा। मतलब गैप कंसिस्टेंट है। और गैप कंसिस्टेंट होने का क्या मतलब होता है कि सर यहां पे आप इस, ये एक AP है तो यहां पे आप लिखोगे these numbers, these numbers form an AP। ठीक है, इसका मतलब आप AP के सारे नियम कायदे कानून फॉर्मूलाज यहां पे लगा सकते हैं और उनकी मदद से सवाल का जवाब बता सकते हैं। तो आप लिखोगे A की वैल्यू 12, D की वैल्यू प्लस थ्री और आपको लास्ट वाली टर्म पता है जहां पे पूरा मामला खत्म हो रहा है, तो AN लिखा आपने 99। जैसा कि हमने डिस्कस किया था, कुछ लोग इसे L भी लिखते हैं जैसा कि यहाँ पे हमने लिखा है। अब ये होती है एक फाइनाइट AP, ये 99 पे आके रुक जाएगी, उसके आगे नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको केवल 2 डिजिट नंबर बोला है। अगर आप 99 के आगे जाएंगे तो आप 3 डिजिट नंबर्स पे कूद जाएंगे, जो कि गड़बड़ हो जाएगी। तो ये है एक फाइनाइट AP. इसकी लास्ट टर्म को आपने L लिखा है और आपने AN से क्यों डील करना है? क्योंकि भैया n की वैल्यू पता करनी है ना, कितनी है, कौन सी पोजीशन है। ठीक है, तो यहां पे आप सॉल्व करने का प्रयास करोगे तो AN आता है a plus n minus one into D करने पे। ठीक है, AN की जगह आपने लिखा 99, a की जगह आपने लिखा 12, क्योंकि वहीं से पूरा मामला शुरू हो रहा है। n minus one आपने पता करना है, d की वैल्यू है 3। 99 में से 12 माइनस करोगे तो 9 में से 2 गया 7, 9 में से 1 गया 8, 87 is equal to n minus one into three. ये 3 जाएगा डिवीजन में, तो क्या लिखोगे आप? लिखोगे सर कि 87 डिवाइड बाय 3 is equal to n minus one. Solve करोगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नहीं सॉरी हाँ थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी नाइन आएगा एन माइनस वन के बराबर, तो थर्टी आ जाएगा एन के बराबर। थर्टी किसके बराबर आया? एन के बराबर आया। अर्थात कहने का तात्पर्य बहुत सिंपल है कि जो तीस ऐसे नंबर हैं जो कि टू डिजिट हैं और थ्री से डिविजिबल है। ठीक है, आपको समझ में आया? एन की वैल्यू थर्टी मतलब कितने नंबर्स हैं, तो आप लिखोगे therefore thirty such numbers exist which are two digit and divisible by three. <clears throat> ठीक है, ये आपने निकाल लिया एन की वैल्यू। ऐसे ही सवाल आता है सेवन से डिविजिबल, नाइन से, इलेवन से, थर्टीन से, किसी से भी आ जाए, टू डिजिट का आ जाए या थ्री डिजिट का आ जाए, आपका पैटर्न सेम ही रहता है, बस केवल वैल्यूज अलग हो जाती हैं, जिसका आपको हमेशा ध्यान रखना है कि वहां पे गलती नहीं करनी, स्पेशली फर्स्ट और लास्ट टर्म में तो बिल्कुल गलती नहीं करनी है, क्योंकि अगर फर्स्ट और लास्ट टर्म लिखने में आपने गलती कर दी तो ये पूरा सवाल आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, कहीं कोई समस्या तो नहीं, कहीं कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल हमें सूचित करें। फिलहाल के लिए हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर करने का इंतजाम, बटन दबाया जाएगा जादुई, और हम मूव करेंगे अगले पार्ट की तरफ। अब आठवां प्रश्न क्या है यहाँ पे, फाइंड द इलेवेंथ टर्म। अरे बहुत आसान है, फ्रॉम द लास्ट टर्म. Googly फेंक दे, मतलब अच्छा खासा हमारी नाव चल रही थी एकदम बढ़िया पानी में सबर सबर करके कि अबे आराम से सवाल सॉल्व हो रहे हैं, ये मैं चप्पू चला रहा हूँ मतलब बेसिकली, पर किसी ने पानी में जोर से पत्थर फेंक के मार दिया है कि इलेवेंथ टर्म तो निकालनी है, जो कि आसान काम था, हम यूं निकाल लेते चुटकी में, लेकिन किंतु परंतु मेरे बंधु यहां पे निकालनी है फ्रॉम द लास्ट, पीछे से इलेवेंथ टर्म निकालनी है। तो जब बोल रहा है कि आपको पीछे से इलेवेंथ टर्म निकालनी है तो आगे से क्यों गिनना है, बात सही है कि नहीं है? देखो इसको सॉल्व करने के दो तरीके। पहला है कि आप पहले ये पता लगाओ कि इस AP में कुल मिला के कितने टर्म्स हैं, और वो कैसे पता लगेगा कि देखो क्योंकि ये फाइनाइट AP है, मतलब एक जगह पे खत्म हो रही है, तो मतलब ऑब्वियस सी बात है इसमें नंबर ऑफ टर्म्स आप निकाल सकते हैं। फिर वो जो रैंक आएगी उसमें से इलेवेंथ माइनस करो, इलेवन माइनस करो, फिर जो रैंक आएगी वहां से आप निकालिए आपकी इलेवेंथ फ्रॉम द लास्ट. ये एक तरीका हो गया, बहुत ही लंबा प्रोसेस है। इसका एक शॉर्टकट है जो कि आपको पूरे नंबर दिलवा सकता है इस पूरे सवाल में, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बस खाली इसको सॉल्व करने का तरीका समझिए। ठीक है, हम शुरू कहां से करेंगे? सबसे पहले लिख रहा हूं मैं ओरिजिनल AP. सर AP में डुप्लीकेट भी होती है क्या? नहीं मेरे लाल, अभी लिखेंगे तब तुम्हें समझ में आएगा। ओरिजिनल AP कहती है कि भैया आप होंगे दस सात चार, ठीक है, और यहां पे खत्म किस पे हो रही है? खत्म हो रही है माइनस सिक्सटी टू पे। लेकिन सवाल क्योंकि फ्रॉम द लास्ट का है तो सवाल की रिक्वायरमेंट के लिए हम बना रहे हैं न्यू AP जो कि उल्टा चलेगी, अर्थात माइनस सिक्सटी टू उसके बाद आपने क्या करना है, आपको अब ऊपर वापस जाना है पुरानी AP पे और चेक करना है कि कॉमन डिफरेंस कितना है, गैप कितना है। तो अगर आप देखेंगे 10 से 7 हो रहा है, मतलब माइनस तीन हो रहा है, तो यहाँ पे आपको उल्टा करना है। आपने न्यू AP में क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया पूरा का पूरा, तो आप प्लस थ्री करेंगे। तो माइनस सिक्सटी टू में जब आप थ्री प्लस करेंगे आपको मिलेगा माइनस फिफ्टी एट कि फिफ्टी नाइन, माइनस फिफ्टी नाइन मिलेगा कि फिफ्टी एट मिलेगा बताओ मुझे। सर 12 में से 3 के तो 9 बचेगा, तो माइनस फिफ्टी नाइन। फिर आप करेंगे 3 प्लस तो हो जाएगा माइनस फिफ्टी सिक्स। ऐसे ही करते करते आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्या कोई दिक्कत नहीं सर, कोई समस्या बिल्कुल नहीं सर। ये जो नया AP बनी है ये हमारी हेल्प करेगी क्या निकालने में, 11th term from the last निकालने में। अब आपको एक्चुअली क्या करना है, अब आपको पता करनी है केवल 11th term की A11 कितना होगा। अगर आप A11 निकाल पाए किसकी, न्यू AP की, तो वो एक्चुअली ओरिजिनल AP की पीछे से, मतलब लास्ट से 11th term होगी। सर आपको कैसे पता, क्योंकि देखो जो इसका स्टार्टिंग है वो उस जनाब का एंडिंग है ना। तो जब आपने इस पूरी AP को रिवर्स कर दिया तो सारी संख्याएँ रिवर्स हो गई, जो लास्ट था वो फर्स्ट आ गया, तो जो 11th from the first होगा नई AP में वो पिछली वाली का लास्ट होगा ना, क्योंकि पूरा आपने उल्टा कर दिया। जब पूरा मामला ही उल्टा कर दिया गया है तो फिर सब कुछ उल्टा हो जाएगा। तो 11th term from the last निकालने के लिए हमने AP को ही उल्टा कर दिया। अब हम इसकी 11th term निकालेंगे जो कि हमारी ओरिजिनल AP के अपोजिट है, एग्जैक्टली उल्टी है, रिवर्स है, तो हमारा काम हो जाएगा। अब नई AP के हिसाब से सब कुछ होगा तो ए की वैल्यू आएगी माइनस सिक्सटी टू, डी की वैल्यू आएगी थ्री और आपको एन की वैल्यू यहां पे होगी इलेवन। यूजिंग, यूजिंग आप क्या करेंगे, using a n is equal to a plus n minus one into d, ठीक है। आपने लिखा यहाँ पे कितना था ए एन, आपको पता लगाना है कि इलेवेंथ टर्म कौन सी है, तो आपने लिखा ए इलेवन, ए की जगह आया माइनस सिक्सटी टू, एन की जगह आया इलेवन माइनस वन मतलब हो जाएगा टेन, डी की जगह पे आ गया थ्री, तो आपने लिखा ए इलेवन हो जाएगा यहाँ पे minus sixty two plus ten into three that is thirty. तो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव प्लस माइनस होता है, माइनस सिक्सटी टू में से तीस हम करेंगे माइनस, क्योंकि पहले मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा भैया, तो ए इलेवन हो जाएगा minus sixty two plus thirty, A eleven would be minus of thirty two. Thirty second term of this AP, three two हाँ बारह में से दो गए तो minus thirty two would be eleventh term of this AP and it would be eleventh term from the last of the original AP. तो आप लिखोगे eleventh term फ्रॉम लास्ट, क्योंकि आपने उल्टा कर दिया था, है ना, तो भाई वापस सीधे कर दो, तो फ्रॉम लास्ट लिख दो तो सीधा हो जाएगा। ऑफ AP दस सात चार and so on till minus sixty two is minus thirty two, ये आप ऐसे लिख सकते हैं। क्या आपको समझ में आया? सर दूसरा तरीका जिसमें आपको बहुत ही घूम के जाना पड़ेगा, उसमें पहले आप क्या करेंगे, पहले आप ओरिजिनल AP में जो लास्ट टर्म है उसकी पोजीशन पता लगाएंगे, ठीक है, उसकी जो भी पोजीशन होगी वो पता लगाएंगे, उसमें से माइनस करेंगे आप 11, तो आपको मालूम चल जाएगा कि पीछे से जो इलेवेंथ टर्म है वो आगे से कौन सी होगी, ठीक है, क्योंकि देखो हर संख्या की दो पोजीशन होंगी, या तो आगे से या तो पीछे से। तो आगे से क्या संख्या होगी वो पता लगाने के लिए आपको पीछे से 11 माइनस करना पड़ेगा, और जब आप आगे से संख्या पता लगा लेंगे तो फिर आगे से स्टार्ट हो रही AP को यूज करके आप अपना आंसर बता सकते हैं। लंबा प्रोसेस, पर यहां पे जैसे आप AP को उल्टा कर देते हैं पूरा काम आपका आसान हो जाता है। जो लास्ट था वो फर्स्ट बन जाएगा, तो जो इलेवेंथ फ्रॉम द लास्ट था वो इलेवेंथ फ्रॉम द फर्स्ट बन जाएगा, जो कि आप नॉर्मली करते तो फिर आपने नॉर्मल प्रोसेस के तहत अपना आंसर बताया। कहीं कोई दिक्कत, कोई शंका, कोई समस्या नहीं हो तो आगे बढ़े। बिल्कुल सर, चलिए स्क्रीन क्लियर। एग्जाम्पल 8 यहाँ पे समाप्त। एग्जाम्पल 9 अब थोड़ा वर्ड प्रॉब्लम टाइप आ गया। अब तक जो क्वेश्चन थे वो डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे थे, यहाँ पे देखो वर्ड प्रॉब्लम फेंक के हमें थोड़ा बढ़िया से कंफ्यूज किया जाएगा, लेकिन हम होंगे नहीं। सवाल अच्छे से पढ़ना भैया। सवाल कह रहा है अ सम ऑफ थाउजेंड रुपीज, हजार रुपए क्या किया आपने इन्वेस्ट किए, कितने रेट पे भाई इन्वेस्ट करोगे तो कुछ रिटर्न तो मिलेगा, 8% सिंपल इंटरेस्ट। सर अगर कंपाउंड इंटरेस्ट बोलता तो हमने 5.1 एक्सरसाइज में पढ़ा है कि अगर कंपाउंड इंटरेस्ट है तो मतलब पक्का AP नहीं बनेगी, सिंपल इंटरेस्ट है मतलब हर साल फिक्स अमाउंट आएगा। और जैसे ही मैंने वर्ड सुना फिक्स अमाउंट, मेरे दिमाग में आ गया कि पक्का AP बनेगी, क्योंकि फिक्स का मतलब है कि सेम ही चीज ऐड होती जाएगी, और जब सेम चीज ऐड होती है तो क्या होता है, AP होता है। Calculate the interest at the end of each year, calculate interest at the end of each year, कितना आना चाहिए वो हम निकाल लेंगे, कक्षा आठवीं में पढ़ा है हमने। Do these interest form an AP? Yes. Find the interest at the end of 30 years and making use of this fact. चलिए ठीक है, आपका प्रिंसिपल था कितना, 1000, ठीक है, आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8%, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P into R into T upon hundred, ठीक है। तो जब फर्स्ट ईयर होगा, ठीक है, तो मैं यहां पे लिख रहा हूं फर्स्ट ईयर, या फिर ऐसे लिखें ईयर वन लिख देते हैं, ठीक है। ईयर वन में कितना होगा, ईयर वन में क्या होगा, S I would be P मतलब हजार, आर मतलब आठ, टी मतलब एक अपॉन हंड्रेड, तो आपका जवाब आएगा अस्सी।
ठीक है, कैसे कि आपने जीरो से जीरो कैंसिल, 80 आएगा। अगर ईयर दो की बात करें, मतलब दो साल की बात करेंगे तो सिंपल इंटरेस्ट कितना बनेगा, उस केस में ऐसा ही हो जाएगा आपका एक हजार इंटू आठ इंटू दो होल बटे हंड्रेड, आठ दूनी सोलह, ये हो जाएगा एक सौ साठ। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल। ईयर थ्री में कितना हो जाएगा, अगर आप पैटर्न चेक करें तो ईयर थ्री में हो जाएगा S I would be equal to हजार into S I would be equal to हजार इंटू आठ इंटू तीन, क्योंकि तीन साल की बात हो रही है, अपॉन हंड्रेड, आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस। ऐसे ही चौथे ईयर में तीन सौ बीस, पांचवें ईयर में चार, चार सौ, छठवें ईयर में चार सौ अस्सी। तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे, do this interest form an AP, तो आप बोलोगे यस। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख रहे हो ईयर वाइज, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं कि year wise S I would be eighty, one sixty, two forty and so on, and yes they form an AP, they form an AP where, जहां पे क्या हो रहा है, जहां पे ए की वैल्यू आ रही है 80 और डी की वैल्यू भी आ रही है 80। स्टार्ट भी 80 से हो रहा है, कॉमन डिफरेंस भी 80 का है। अब आपसे बोल रहा है find the interest at the end of 30 years, 30 साल के जब हो जाएगा ये पूरा इन्वेस्टमेंट तो कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो आप यहां पे लिखोगे एस आई, यहां पे आप क्या लिखोगे भैया, तो यहां पे आपको निकालना है एन की वैल्यू 30, 30 साल के बाद ए एन आपका अज्ञात है, ठीक है, और एन की वैल्यू है 30, 30 साल बाद इंटरेस्ट कितना हो जाएगा। तो यूजिंग, अब भाई 30 साल बाद कितना होगा आपको पता करना है, तो ए एन का फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, कौन लिखते बैठेगा ऐसे हर साल का, ठीक है। तो a plus N minus one into D, तो आप लिखोगे यहाँ पे A N would be A thirty would be equal to eighty plus thirty minus one, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं ट्वेंटी नाइन, क्योंकि अब तो इतनी प्रैक्टिस कर ली है कि डायरेक्टली लिखने आना चाहिए। कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पे A thirty would be equal to eighty common लेके अगर मैं लिखूं तो वन प्लस ट्वेंटी नाइन, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे स्मार्ट वर्क किया, कौन ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई करेगा, मैंने एटी कॉमन ले लिया तो वन वहां पे था, ट्वेंटी नाइन वहां पे था, तो दोनों को जोड़ के हो गया ये थर्टी, तो ए थर्टी बेसिकली हो जाएगा एटी इंटू थर्टी, तो आठ या चौबीस, मतलब चौबीस सौ रुपए इंटरेस्ट हो जाएगा। तो ए थर्टी हो जाएगा चौबीस सौ, ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ठीक है, अगर आपको वहां नहीं दिख रहा है तो ऊपर लिख देता हूं A thirty is equal to two four zero zero.
ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं? ये दिख रहा है कि नहीं आप बता दो मुझे एक बार, नहीं दिख रहा है तो मैंने ऊपर भी लिख दिया कि भैया ए थर्टी है चौबीस सौ, ठीक है। यहाँ पे और कोई समस्या तो नहीं आ रही है आपको? हर साल इंटरेस्ट कितना आ रहा है, अस्सी अस्सी रुपए आ रहा है, तो तीस साल बाद कितना आएगा, चौबीस सौ आएगा। अब ये आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको पहले से एक हिंट दे दूं, आपको जो आगे पढ़ना है अगले सेशन में, अभी तो सेशन खत्म नहीं हुआ, अभी तो बहुत टाइम है, पर मैं बता रहा हूं कि पता क्या होगा, बाद में बोलेंगे कि तीस साल बाद कुल पैसा कितना हो जाएगा, तो आपको वो पूरा ऐड भी करना पड़ेगा, और वो भी ऐसे लेजिट लिख के ऐड नहीं करेंगे, उसका भी हमारे पास फॉर्मूला रहेगा, ठीक है, ध्यान रहेगा आपको। अच्छा एक और चीज, कुछ लोग बोलेंगे कि सर हम सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला यूज करके नहीं निकाल सकते क्या तीस साल बाद कितना इंटरेस्ट होगा? बिल्कुल, लेकिन यहां देखो, making use of this fact, अर्थात ये जो AP वाला फैक्ट आपने यहां पे पता लगाया है उसका यूज करना है, क्योंकि उनको भी पता है कि एसआई वाले फॉर्मूला से आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन भैया एसआई आपको आता है या नहीं, सिंपल इंटरेस्ट आपने समझा है कि नहीं, वो आपको कक्षा आठवीं में पहले ही पूछ चुके हैं, वहां पे एग्जाम भी हो चुका है, वो आप पास भी कर चुके हैं, लेकिन अभी आपको दसवीं का पूछा जा रहा है। तो मेरा आपसे अनुरोध है कृपया इस तरीके से अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपके नंबर थोड़े से कट सकते हैं। आपको AP का ही कॉन्सेप्ट यूज करना है। यूजिंग दिस फैक्ट, कौन सा फैक्ट कि भैया वो AP फॉर्म कर रहे हैं, तो जब AP फॉर्म करेंगे तो AP वाला फैक्ट यूज करना है, मतलब AP का लॉजिक यूज करना है, इसलिए हमने भी यहाँ पे AP का लॉजिक यूज करते हुए ही आंसर निकाला है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर, आंसर आगे हमारे सवाल का। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एग्जाम्पल टेन क्या बोल रहा है, in a flower bed there are 23 rose plants in the first row, ठीक है, 21 in second and 19 in third and so on, ठीक है। चलिए यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं जो ये नंबर्स हैं कौन कौन से सर, ये 23, 21, 19, अगर मैं इनको एक पैटर्न में लिखूं तो मुझे अभी से यहाँ पे AP के होने की स्मेल आ रही है, है कि नहीं? थोड़ा एक तो ना अंदेशा हो जाता है कि AP है, स्मेल आ रही है, मतलब बेसिकली आपको लग रहा है कि AP बन रहा होगा, ठीक है। चलिए आगे क्या बोल रहा है वो, there are five row plants in the last row, सबसे लास्ट में कितने हैं, पांच हैं, पांच किसमें है, लास्ट में, ठीक है। How many rows are there in the flower bed, अब यहां पे आप देखोगे पैटर्न ऑफ फ्लावर्स बेड लिख देते, तो मैं लिख रहा हूं यहां पे pattern of plants in flower bed, ठीक है। यहां पे हमने क्या लिख दिया कि फ्लावर बेड में कैसा पैटर्न बन रहा है, तो पैटर्न अगर आप देखेंगे तो 23, 21, 19 and so on till 5 तक जा रहा है मामला, एक कॉमा इधर एक इधर। आप क्या लिखोगे, clearly They form an AP, they form an AP. अब यहाँ पे मैं आपको रामायण तो मतलब लिख रहा हूं, बहुत टाइम भी ले रहा हूं, लेकिन अगर मैं एग्जाम लिखूंगा ना बोर्ड का तो मैं ठीक ऐसे ही लिखूंगा। अगर मेरा भी दसवीं का बोर्ड होता तो मैं पक्का ऐसे ही इस क्वेश्चन को अप्रोच करता। पहले ये लिखता pattern of plants in the flower bed, in each flower bed आप लिख सकते हैं, ठीक है, इन ईच फ्लावर बेड या इन फ्लावर बेड्स लिख सकते हैं। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे ये भी लिखता कि clearly they form an AP, जहां पे ए की वैल्यू है 23 और डी की वैल्यू कितनी है, तो भाई 21 में से काटना है तो माइनस टू, क्योंकि दो दो से कम हो रहे हैं, 23 के बाद 21, 21 के बाद 19। लास्ट टर्म जो है आपकी एल, वो है 5। इस एल को मैं ए एन का रूप दे रहा हूं क्योंकि मुझे पता लगाना है कितनी रोज हैं, ठीक है, रोज की संख्या पता लगानी, बेसिकली हमें क्या पता लगाना है, एन पता लगाना है कि कितनी रोज हैं। तो एल मतलब लास्ट टर्म इस 5, लास्ट टर्म को ही मैंने अननोन टर्म मानते हुए या फिर जनरल टर्म मानते हुए अब मैंने प्रयास करना है कि मैं एन की वैल्यू पता लगा पाऊं, ताकि ये मेरा सवाल जो है सॉल्व हो जाए कि कितनी टर्म्स हैं, हाउ मेनी रोज, कितनी रोज हैं। चलिए एन की वैल्यू 5 मतलब आप यूज करेंगे ए एन का फॉर्मूला, तो यहां पे लिखा आपने using A N is equal to A plus N minus one into D. A N की जगह आ जाएगा 5, ए की जगह आ जाएगा 23, n minus one as it is, क्योंकि आपको एन फाइंड करना है, डी की जगह आएगा माइनस टू, क्योंकि आप धीरे धीरे कम कर रहे हैं। अब 5 में से 23 माइनस होगा सबसे पहले, तब आपको n minus one into two minus two करने का कुछ मौका मिलेगा। 5 और 23 माइनस किया तो जवाब आएगा 16, यदि मैं गलत नहीं हूं तो, वो भी नेगेटिव साइन के साथ, नहीं 16 की 18, सर 18 आएगा, बहुत बढ़िया, 3 या 2 या बिल्कुल ठीक, 18, और ये हो जाएगा माइनस अट्ठारह equals to N minus one into minus two. मैंने कहा इंटू माइनस टू मतलब माइनस टू मल्टीप्लीकेशन में है, साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा विद द सेम साइन, क्योंकि आपने एक साइन ऑलरेडी चेंज कर दिया, मल्टीप्लीकेशन का डिवीजन कर दिया है। माइनस से माइनस दो में से 18 डिवाइड किया तो 9 बचेगा, एन माइनस वन, नौ में एक हो जाएगा प्लस, तो आपको मिल जाएगा एन, 10 हो जाएगी आपके एन की वैल्यू। एन की वैल्यू 10 मतलब कितनी रोज है, हाउ मेनी रोज, तो there are 10 rows in the flower bed. जब मैं सवाल का जवाब खत्म करूंगा मैं क्या लिखूंगा, एक बॉक्स में डाल के 10 को थोड़ा बड़े फॉन्ट में लिख के मैं कहूंगा कि there are 10 rows in the flower bed. मुझे पता है एग्जाम कंप्यूटर पे नहीं है तो फॉन्ट वॉन्ट कंप्यूटर में होता है, लेकिन मेरे कहने का तात्पर्य यह था कि बॉक्स में जो 10 जो लिखेंगे हम उसका साइज बड़ा होगा, बाकी सारे टेक्स्ट का साइज थोड़ा छोटा होगा। ठीक है, समझ में आ गया आपको, बहुत बढ़िया। चलिए स्क्रीन क्लियर, और हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा बेसिकली है एक्सरसाइज का पहला प्रश्न। तो अब हमें क्या करना है, एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। पहला सवाल आसान होना चाहिए, ऐसी कोई दिक्कत आएगी नहीं। टेबल है और जो जो अननोन क्वांटिटी है वो पता लगानी है। और बेसिकली क्या करना है, fill in the blanks in the following table given that A is the first term, okay, D is the common difference पता है, N A N is the nth term of the AP। चलिए अब देखो बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे। अब तक आपने जो पढ़ा है वो है nth term निकालने का फॉर्मूला, और यहां पे आपने उसी का यूज करके अननोन क्वांटिटी पता लगानी है। जैसे पहला वाला अगर आप देखेंगे टेबल में, तो जो पहला वाला बॉक्स है ये वाला, इसमें आपको ए पता है, डी पता है, एन पता है, ए एन निकालना है। चलिए सॉल्व करते हैं सीधे सीधे। तो ए एन हो जाएगा ए की जगह पे सेवन, क्योंकि ए की वैल्यू है सेवन, एन है एट, तो एट माइनस वन, ये देखो ये रहा, डी की वैल्यू थ्री, बस आंसर निकालना है। तो ए एन हो जाएगा सात प्लस आठ और एक, ये भी हो जाएगा सात इंटू तीन। गणित कहता है पहले गुणा फिर एडिशन, पहले मल्टीप्लीकेशन फिर एडिशन, तो सात और तीन हो जाएगा इक्कीस, मल्टीप्लाई करने पे ए एन की वैल्यू ट्वेंटी एट। कोई समस्या नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं सर, तो ए एन की जगह लिखा आपने यहाँ पे ट्वेंटी एट। चलिए पहला वाला सॉल्व हो गया। अब आ जाते हैं दूसरे वाले पार्ट पे, उसमें क्या दिया है, तो देखो यहां पे तो ये सब वही रहेगा, केवल जो वैल्यूज चेंज हो रही है वो चेंज होगी, फॉर्मूला तो सेम ही है। ए दिया है, एन दिया है, ए एन दिया है, आपको क्या निकालना है, डी निकालना, जो जो पता है वो लिख दो। ए एन की जगह आएगा शून्य, एन की जगह आएगा कितना टेन, तो ए की जगह आएगा minus eighteen, N minus one की जगह लिखोगे टेन माइनस वन, तो minus eighteen plus ten minus one, क्योंकि एन की वैल्यू है टेन और डी आपने पता लगाना है तो डी हमने खाली छोड़ दिया। माइनस अट्ठारह यहां आएगा तो अट्ठारह हो जाएगा, टेन माइनस वन करोगे तो नाइन हो जाएगा, अट्ठारह को नौ से डिवाइड करोगे तो जवाब मिल जाएगा, अट्ठारह को नौ से डिवाइड किया तो दो आएगा, तो डी की वैल्यू कितनी, डी की वैल्यू आ गई टू। ज्यादा कुछ करना नहीं था, केवल बेसिक कैलकुलेशन करते जाना है और जो जो अननोन क्वांटिटी है उसे लिखते जाना है फाइंड करने के बाद। चलिए दूसरा पार्ट भी हमने समाप्त कर दिया पहले क्वेश्चन का। अब आ जाते हैं तीसरे पार्ट पे। डैश मतलब ए की वैल्यू मिसिंग है, तो ए की वैल्यू मिसिंग है लेकिन बाकी सब है तो वो रखते जाओ। तो ए एन की जगह लिखा हमने माइनस फाइव, ए की वैल्यू मिसिंग है तो उसकी जगह पे केवल ए, एन माइनस वन, तीसरा वाला कर रहे हैं भैया, तो अट्ठारह माइनस वन और डी की जगह आ जाएगा यहां पे माइनस थ्री।
तो माइनस फाइव ए जो है वो वही रहेगा, माइनस फाइव यही रहेगा, ए प्लस अट्ठारह में से एक गया तो सत्रह into minus three. What does seventeen into minus three give you a number? वाह बेटा, और उसका आंसर क्या आएगा वो बताना है बेटा। तो ये minus five is equal to A plus सत्रह में तीन गुणा करेंगे, सात या इक्कीस, एक यहां दो ऊपर, इक्यावन बचेगा, वो भी नेगेटिव के साथ, ठीक है ना। माइनस फिफ्टी वन इधर जाएगा तो हो जाएगा प्लस फिफ्टी वन, तो fifty one minus five is equal to A, ये पॉजिटिव हो गया, ये ऑलरेडी नेगेटिव है तो इसलिए माइनस साइन लगा हुआ है। फिफ्टी वन में से पांच गया तो forty six is the value of A. क्या आपका आंसर भी यही आया? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। 46 से शुरू हुआ है, डी जा रहा है नेगेटिव में और 18 टर्म से, तो आंसर माइनस फाइव आएगा ए एन, ठीक है। फ्लो देख लो सही चल रहा है कि नहीं, वरना कई बार क्या होता है ये ए की वैल्यू आ जाती है, डी होता है कुछ और, एन होता है कुछ और, मतलब हमारा वैल्यू कुछ और आनी चाहिए, पर हम जल्दबाजी में गलती कर देते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे चेक कर लेना चाहिए अगर आपके लिए पॉसिबल हो तो। इस टाइप के सवाल एग्जाम में बिल्कुल आ सकते हैं। एक नंबर का प्रश्न आ जाएगा कि find the unknown quantity given that ये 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 पता है और ये पता लगाना है, सिंपल। फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पे 18.9 है ए की वैल्यू, ठीक है। सबसे पहले ए एन देख लेते हैं, वो है 33.6, तो ए एन की जगह लिखा मैंने 3.6, ए की जगह आप लिखा लेंगे माइनस एटीन पॉइंट नाइन, क्योंकि सवाल में दिया है ए की वैल्यू है minus eighteen point nine, plus n minus one into D की जगह आ जाएगा 2.5, जो कि एक पॉजिटिव वैल्यू है, देख लो, है ना। और अगर आप ध्यान से देखें डी की वैल्यू पॉजिटिव मतलब इंक्रीज होना चाहिए, तो नेगेटिव से पॉजिटिव में जा भी रहा है। माइनस एटीन पॉइंट नाइन जब साइड चेंज करेगा तो हो जाएगा प्लस एटीन पॉइंट नाइन, तो eighteen point nine plus three point six is equal to n minus one into two point five, ठीक है। इसको आप सॉल्व करेंगे, नौ और छह पंद्रह, एक कैरी, आठ और तीन हो जाएगा ग्यारह, एक बारह यदि मैं गलत नहीं हूं तो, है ना, और एक और तो हो जाएगा बाईस दशमलव पांच which is equal to n minus one into two point five. ये टू पॉइंट फाइव जो मल्टीप्लीकेशन में है, साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा, तो बाईस दशमलव पांच whole divide by two point five is equal to n minus one. क्योंकि दोनों ही केसेस में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डेसिमल के पीछे एक एक वैल्यू है, तो आप डायरेक्टली डेसिमल को कैंसिल करके लिख सकते हैं बाईस दशमलव पांच की जगह दो सौ पच्चीस और नीचे केवल पच्चीस is equal to n minus one. और जितना मुझे आता है दो सौ पच्चीस, पच्चीस के टेबल में आता है कितने जा, नाइन जा होता है शायद, तो वन ये हो जाएगा नाइन, तो आपका फाइनल आंसर आएगा nine equal to n minus one. Finishing touches, वन की होगी साइड चेंज तो हो जाएगा नौ और एक जोड़ के दस। तो इस केस में n की वैल्यू आ रही है टेन। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। अगर आप चेक करेंगे आपको सॉल्व करने पे आंसर भी समझ में आएगा कि n की वैल्यू टेन है, तो हमारा फाइनल आंसर आ रहा है थ्री पॉइंट सिक्स। चलिए अब बच गया केवल एक लास्ट वाला, तो इसको हम फिर से क्लीन कर देते हैं। लास्ट वाला एक और सॉल्व करना और हमारा काम समाप्त हो जाएगा, बड़ा मजा आ जाएगा, क्योंकि भैया पहला क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेंगे, है कि नहीं? गाना मैं थोड़ा बुरा गाता हूं मुझे पता है, पर कोई बात नहीं। चलो ए की वैल्यू 3.5, ए एन आपने पता लगाना है, तो ए एन को रख दिया एज इट इज. ए की जगह कितना है 3.5, n माइनस वन मतलब n की जगह आएगा 105 माइनस वन, और d की वैल्यू है जीरो। अरे वाह, d की वैल्यू जीरो मतलब ब्रैकेट के उधर जो भी वैल्यूज हैं वो सब मल्टीप्लाई होके स्वयं शून्य के बराबर हो जाएंगी। तो an की वैल्यू कितनी, an की वैल्यू कुल मिला के बचेगी सिर्फ 3.5। ठीक है, तो क्या लिखोगे यहाँ पे an 3.5। तो एक विचित्र केस जहां पे बहुत बड़ा नंबर था और ऑनेस्टली मैं डर भी गया था कि 105 है मतलब 104 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कोई संख्या को, बहुत मेहनत का काम है, बेहतर है कुछ अच्छा हो जाए। तो यहाँ पे अच्छा क्या हुआ, जीरो ही हो गया। सोचा था वन वन होता तो मजा आता, पर जीरो ही दे दिया। वाह, दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई, इतना आसान सवाल, वाह मेरे भाई। चलो भैया पहला क्वेश्चन हमने सारी वैल्यूज निकाल ली है, 28 2 46 10 3.5। आप भी चेक कर लीजिए कि आपके आंसर सेम आ रहे हैं या फिर नहीं। अगर नहीं आ रहे हैं तो फिर चिंता का विषय नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ गलती हम सबसे हो जाती है, उसको करेक्ट करके आप आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अरे वाह एमसीक्यू क्वेश्चन आ गया है, बहुत बढ़िया। Thirtieth term of the AP दस सात चार, अरे चलो ये तो निकाल सकते हैं हम लोग। अच्छा देखो यहाँ पे मुझे एक बात बताओ, एपी को देख के ये बताओ इसमें से कौन सा आंसर नहीं हो सकता है, बाकी तो छोड़ दो, सॉल्व करना छोड़ दो, चार में से कौन सा आंसर नहीं हो सकता है वो बता दो। सर यदि आप गौर फरमाएं तो एपी नीचे जा रही है, मतलब बड़े नंबर से छोटे नंबर की ओर जा रही है और आगे जाके ये नेगेटिव में चली जाएगी। ठीक है, चार के बाद क्या आएगा, एक आएगा, जो भी नंबर आएगा वो और नेगेटिव में जाएगा। तो ये 97 और ये 77 तो जवाब हो ही नहीं सकते। तो अगर कल को आपको एग्जाम में गेस भी करना पड़ा तो कम से कम ये दोनों गेस मत करना, इन दोनों में से कोई एक करना। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। ये इससे कहते हैं ऑब्जर्वेशन। सवाल को केवल पढ़ना नहीं है, ऑब्जर्व करना है कि कहां पे क्या हमारे काम की जानकारी मिल रही है। चलो एपी दी है आपको तो लग दो ए की वैल्यू 10, डी की वैल्यू माइनस थ्री क्योंकि डिक्रीज हो रहा है। थर्टीएथ टर्म पूछ रहा है, क्या करोगे, n इक्वल टू थर्टी करेंगे और अननोन क्वांटिटी को निकालेंगे an को विद द फॉर्मूला. थर्टीएथ जो टर्म है हमारी, एक जनरल टर्म का हेल्प लेके हम उसको सॉल्व करेंगे। क्या करोगे यहां पे सर, यूजिंग, हम यूज करेंगे किसको? A n is equal to A plus n minus one into D, ठीक है। तो अब यहां पे ए एन की जगह आपको वो पता लगाना है तो वही रहेगा, ए की जगह आ जाएगा 10, एन माइनस वन मतलब यहां पे हो जाएगा थर्टी माइनस वन और डी की जगह हो जाएगा माइनस थ्री। चलिए तो आपने लिखा यहाँ पे a n equal to ten plus twenty nine into minus three, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं और फिर अपना आंसर बता सकते हैं। ए एन हो जाएगा यहाँ पे देखो 10 माइनस नौ तिया सत्ताईस, सात यहाँ दो ऊपर, थ्री टू जा सिक्स, सेवन एट, एटी सेवन। अब अगर यहाँ पे 87 देख के आपके मन में विचार आए कि 87 को आंसर मार्क कर दूं तो मुन्ना माइनस टेन कौन करेगा अभी, है ना, वो करना बाकी है ना। तो धैर्य रखें जरा जीवन में, अत्यंत जल्दबाजी करेंगे तो नुकसान आप ही का है। तो ए एन की वैल्यू आएगी यहाँ पे माइनस सेवेंटी सेवन, ऑप्शन सी, ठीक है। प्रभु सवाल में लिखें जस्टिफाई करना है, तो ये क्या किए हो? एक होता है भैया एमसीक्यू करके आंसर मार्क करना, अगर आप सीधे मार्क कर देते ऑप्शन सी, वो होता है आपने सही आंसर मार्क कर दिया, चूज कर दिया। जस्टिफाई होता है कि कैलकुलेशन करके दिखाना कि आंसर क्या आ रहा है, और आपने वही किया है। तो ये जो मेथड पूरा किया आपने, कैलकुलेट किया है, इसे ही कहते हैं जस्टिफिकेशन। तो कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है। जब कोई कहता है ना जस्टिफाई कर दो, तो बेसिकली जो रफ वर्क में करते हो उसे एक्चुअल फेयर वर्क में करके अपने आंसर के रूप में दिखा दो, in terms of MCQ of AP, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आई थिंक ये वन लिखा है तो मतलब इसका दूसरा पार्ट भी होगा, बिल्कुल है सर। इलेवेंथ टर्म बतानी है इस एपी की। चलिए आपको सब कुछ दिया है, बस सॉल्व करना। अब यहां देखो ए की वैल्यू है थ्री, तो भाई ए की वैल्यू थ्री हम लिख देते हैं, माइनस थ्री माफ कीजिएगा, और आपकी सेकेंड टर्म है माइनस वन बाई टू। तो अब आपका दूसरा कार्य क्या होता है सर, किसी भी एपी में यदि ए और डी की वैल्यू मालूम चल जाए तो हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है। और डी निकालने के लिए आप क्या करोगे, second term minus first term. तो यहां पे आपने वही किया, minus one by two minus minus three, ठीक है। अब ये माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, minus one by two plus three. आप लेंगे एलसीएम माइनस वन, थ्री टू जा सिक्स बाय टू, तो ये हो जाएगा minus six plus minus one plus six मतलब फाइव बाय टू। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, छह में से एक गया पांच, तो ये हो जाएगा पांच बटे दो डी की वैल्यू। कोई समस्या हो तो बिल्कुल बताए, ना हो तो और अच्छी बात है। ए की वैल्यू आ गई, डी की वैल्यू हो गई। अब आपको क्या बोल रहा है, इलेवेंथ टर्म बोल रहा है, तो इलेवेंथ टर्म के लिए ए की वैल्यू वही है माइनस थ्री, डी की वैल्यू है फाइव बाय टू पॉजिटिव। आपको अगर चेक करना हो तो देखिए इंक्रीज हो रही है एपी। उसके बाद फिर एन है आपका इलेवन, आपने निकालना क्या है, ए इलेवन निकालना है कि इलेवेंथ टर्म कौन सी होगी। कैसे निकालोगे सर, ए एन का फॉर्मूला यूज करके, जहां पे एन की वैल्यू हो जाएगी ग्यारह के बराबर।
तो A eleven equals to A that is minus three plus eleven minus one into five by two, ठीक है। चलिए तो यहां आपको मिलेगा A eleven is equal to minus three plus ग्यारह में से एक गया तो दस, दस इंटू पांच हो जाएगा पचास, तो फिफ्टी बाय टू। और आप सॉल्व करेंगे तो ए इलेवन हो जाएगा यहाँ पे थ्री, इसको आप डिवाइड करेंगे तो minus three plus twenty five हो जाएगा, है ना, क्योंकि पचास डिवाइड बाय दो करोगे पच्चीस, पच्चीस में से तीन गया तो आएगा बाईस, ट्वेंटी टू। अब अगर आपने थोड़ी सी भी कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी इसमें तो एक आंसर देख लो अट्ठाईस भी है, तो अगर आप वो माइनस थ्री को प्लस थ्री मान लेते हैं कहीं पे कैलकुलेशन करते करते तो आपका आंसर अट्ठाईस भी आ सकता है। तो इसीलिए ध्यान रखें कि एकदम करेक्ट कैलकुलेशन करना है, गड़बड़ बिल्कुल नहीं करनी है। और आपने जस्टिफाई कैसे किया है इसको, पूरा कैलकुलेशन करके दिखा दिया और फिर चूज किया कि भैया ऑप्शन बी बाईस सही है। चलिए स्क्रीन हम करेंगे क्लियर और हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये जो थर्ड क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है? Not exactly, but concept wise और आपके कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग वाइज बहुत जरूरी हो जाता है इसके पांचों पार्ट्स। तो हम इसके पांचों पार्ट को आराम से सॉल्व करेंगे, हमारे पास काफी जगह है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे थोड़ा सा पार्टीशन ड्रॉ कर दिया कि सवाल सारे एक तरफ हो गए। अब सबसे पहला पार्ट सबसे इजी है, आपको कह रहा है दो, फिर एक अननोन क्वांटिटी है डैश और फिर एक छब्बीस है। तो देखो है तो ये एपी, क्योंकि सवाल में लिखा है कि ये सारी एपी है, आपको बस अननोन क्वांटिटी पता लगानी है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे पहली वाली हो गई ए या फिर ए वन, ये हो गया ए टू और ये हो गया ए थ्री, है ना। अब ए वन जो है वो होता है ए के बराबर, मतलब बेसिकली ए होता है उसी को आप ए वन लिख देते हैं। ए टू मिलता है आपको ए प्लस डी लिख के, जब आप कॉमन डिफरेंस ऐड करते हैं, मतलब लिखते प्लस हैं, अब वो माइनस हो चाहे प्लस हो उसमें आपको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। और एक होता है, तीसरा होता है A three is equal to A plus two D, है ना। अब कॉमन डिफरेंस क्या करते जाते हैं, ऐड करते जाते हैं। तो यहां पे जो जो वैल्यू आपको पता है वो लिखते जाइए। तो ए वन की जगह मैं लिख रहा हूं टू, क्योंकि A one is two, A two मुझे पता करना है तो उसको मैंने ब्लैंक छोड़ दिया है। ए थ्री लिखा मैंने ट्वेंटी सिक्स, और यहां पे भी देखो ए इक्वल टू टू मतलब तो यहां हो जाएगा A two is two plus D और ये ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा टू प्लस टू डी। अब यहाँ पे तो a equal to two equation समाप्त है, कुछ ज्यादा कर नहीं सकते। दूसरे वाले में two plus d equals to a two, दो अननोन क्वांटिटी है, एक a2 और दूसरा d, तो उसको भी हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि अगर दो अननोन क्वांटिटी हैं तो दो इक्वेशन होनी चाहिए सॉल्व करने के लिए। तीसरे वाले में अगर आप देखें तो 26 इक्वल टू two plus two D है, तो इसमें केवल d है जो कि अननोन है, तो अब हम उसको निकालने के लिए प्रयास करेंगे। तो तीसरी वाली इक्वेशन को सॉल्व कर रहा हूं मैं, 26 माइनस दो is equal to two D, ठीक है, 26 में से 2 गया, 24 is equal to two D, two आया डिवीजन में, 24 बटे दो, ट्वेंटी फोर बाय टू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर बाय टू करने पे सर 12 हो जाएगा। तो क्या d की वैल्यू मिल गई हमें? यस सर, d की वैल्यू मिल रही है हमें 12। क्या सिर्फ d की वैल्यू निकालनी थी? नो सर, हमें तो a2 निकालना है, बीच वाला टर्म। तो यहां पे देखो a2 लिखा है 2 प्लस डी, तो आप क्या लिखोगे a2 की वैल्यू 2 प्लस डी मतलब 2 plus twelve that is equal to fourteen. तो ये आ गया 14, कितना 1 4 14 आ गया आपका आंसर। चलिए कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो ये आपने लिख दिया 2 14 26, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊं तो वो देखो यहाँ पे जो अगर आपके पास तीन टर्म्स हैं, कितनी टर्म्स हैं, किसी एपी की तीन टर्म्स हैं, तो जो मिडिल वाली टर्म होती है, बीच वाली, वो होती है पहली और आखिरी वाली का एवरेज। यह हमेशा ध्यान रखना, जब आपको किसी एपी की तीन टर्म्स दी गई हैं, केवल तीन, तीन से ज्यादा नहीं, तो मिडिल वाली जो होती है वो पहली और आखिरी वाली की एवरेज के बराबर होती है। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, आप चेक भी कर सकते हैं, 26 और 2 हो जाएगा 28, 28 डिवाइड बाय 2 हो जाएगा 14। तो ये एक शॉर्ट ट्रिक है जो आपको काम आती है, इसका प्रूफ भी है, लेकिन अभी के लिए आप केवल इतना याद रख सकते हैं, प्रूफ आपको वैसे भी एग्जाम में कभी करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो a2 हो जाएगा a1 plus a three by two. ये अगर कभी आपको एक मार्क का सवाल आए तुरंत आपको, जैसे ये सवाल दिया हो एक नंबर में, सिर्फ आपको बीच वाली टर्म निकालनी हो तो इसका यूज करके आप फटाफट आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो 2, 14 एंड 26 हमारा पहला वाला पार्ट हो जाता है समाप्त। हम करेंगे स्क्रीन क्लियर। अब आ जाते हैं सेकेंड पार्ट पे, ठीक है। सेकेंड पार्ट की कहानी क्या है वो भी हम देख लेते हैं। सेकेंड पार्ट में है डैश थर्टीन डैश थ्री। चलिए मैं यहां पे लिख रहा हूं डैश थर्टीन डैश एंड थ्री। अब मैं सारी एपी को ना जो मेरा जनरल फॉर्म था उससे ही कंपेयर कर रहा हूं, ठीक है। उसके तहत जो पह, ये पहला वाला क्या हो जाएगा सर, पहले वाले को आप कहेंगे A1, ये हो जाएगा A2, ये A3 और ये A4।
यही होगा जी सर। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो A1 would be equal to A, जैसा हम जनरल फॉर्म में लिखते हैं, A2 हो जाएगा A plus D, A3 हो जाएगा, यहाँ पे डैश है तो वो हो जाएगा A plus two D, और A4 हो जाएगा यहाँ पे A plus three D. एक काम होता है ना, आपको पता ही है, आपने लॉजिक भी समझा था कि लॉजिक कैसे होता है कि भैया जो पहली टर्म है वो आपने अलग से लिख दी है, तो जो बची हुई होंगी, जैसे चार में से एक लिख दी, बची कितनी, तीन, तो इसलिए थ्री डी। अब यहाँ पे जो जो वैल्यू आपको पता है वो लिख दो। जैसे मुझे ये पता है कि a plus D जोड़ के है थर्टीन के बराबर, और यहां से मुझे पता है कि a plus three D जो है वो है थ्री के बराबर। अब अगर मैं यहां पे थोड़ा सा मैथमेटिक्स लगाऊं, ठीक है, देखो जो पता नहीं है उसको तो हम कुछ कर नहीं सकते, हाँ जो पता है उनको मैं सबसे बेस्ट तरीके से यूज करने का पूरा कोशिश करूंगा। तो दो तरीके, या तो पहली इक्वेशन में से आप a की वैल्यू निकालें इन टर्म्स ऑफ d और यहां पे रिप्लेस कर दे। दूसरा एक जो स्मार्ट तरीका में जो a plus three D है इसे लिख रहा हूं a plus d plus two d is equal to three. क्या कोई समस्या? नहीं सर। सर इससे फायदा क्या होगा? तो प्रभु इससे फायदा ये होगा कि ये जो a plus D है ना, इसकी वैल्यू आपको पहले से पता है कितनी है, थर्टीन। तो a plus D की जगह लिखा आपने थर्टीन प्लस किया two d is equal to three. क्या आपको ये समझ में आया मैंने क्या कहा? मैंने a plus three D को दो तरीके से ब्रेक किया, एक तरफ मैंने a और एक d अलग कर दिया, अब तीन में से एक अलग कर दिया, बाकी दो वहां बच गए तो टू डी लिखा है। और ये जो a plus D था इसकी वैल्यू थर्टीन मुझे पता है तो मैंने उसकी जगह पे थर्टीन लिख दिया। अगर आप इसको दूसरे तरीके से सॉल्व करेंगे तो देखो a की वैल्यू आएगी यहां से d minus thirteen, ठीक है, d minus thirteen is the value of no, अगर आप निकालेंगे तो ये होगा thirteen minus d, sorry a की वैल्यू होगी थर्टीन माइनस डी, और जब आप इसको रिप्लेस करेंगे यहां पे थर्टीन माइनस डी, तो माइनस डी और थ्री डी में से एक कट जाएगा तो कुल मिला के बचेगा थर्टीन प्लस टू डी। लिखने के तरीके बहुत सारे हैं, आपको जो ठीक लगे आप वो कर सकते हैं। आप यहाँ पे चाहें तो ए की जगह पे थर्टीन माइनस डी भी रख के सॉल्व करेंगे तो भी यहीं तक पहुंचेंगे जहां तक मैं पहुंचा हूं लाल रंग से, ठीक है। चलो टू डी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे थ्री माइनस थर्टीन। आप थ्री में से थर्टीन माइनस करोगे तो ऑब्वियसली बात है नेगेटिव आंसर आएगा, क्योंकि थर्टीन बड़ा है थ्री छोटा है, तो टू डी आएगा माइनस टेन के बराबर, ठीक है, और d की वैल्यू आएगी minus ten by two, that is d would be equal to always minus five.
D की वैल्यू कितनी? D की वैल्यू माइनस फाइव। अगर d की वैल्यू माइनस फाइव है तो क्या हम बाकी सारी टर्म्स निकाल सकते हैं? बिल्कुल सर। अब हमें दो अननोन क्वांटिटी पता लगानी है जो कि हम आराम से निकाल पाएंगे। सबसे पहले देखो a plus D thirteen है, मैं उसी का यूज कर रहा हूं, तो इस वाली इक्वेशन का यूज करते हुए a plus d is equal to thirteen, मुझे d की वैल्यू पता है तो a plus minus five is equal to thirteen, minus five side change करेगा तो प्लस फाइव, तो a equal to thirteen plus five that is eighteen, कितना हो जाएगा एटीन। तो ये हो जाएगा पहले वाले बॉक्स में आप क्या लिखोगे, आंसर कितना आएगा एटीन आएगा। ठीक है, आपने निकाल दिया वहां पे, पहले a और d निकाला आपने, पहले d निकाला, d से फिर a पे आए। अब आपको केवल a3 निकालना है which is a plus two d. तो अब उसी इक्वेशन का यूज करते हैं भैया a plus टू डी वाली का, तो ये हमने लिखा है यहाँ पे a plus two d, d की जगह डायरेक्टली वैल्यू रख दी माइनस फाइव, ठीक है, is equal to how much, is equal to unknown है ये, और a की वैल्यू भी आपको पता चल गई तो आप डायरेक्टली भी रख सकते हैं कि ये 18 होगा, तो 18 माइनस दस इज इक्वल टू आठ, यही होगा। क्या किया मैंने, a की जगह रखा 18, d की जगह रखा माइनस फाइव, तो 18 माइनस दस हो जाएगा माइनस एट, तो यहां पे आएगा minus, sorry plus eight not minus eight, because positive eighteen बड़ा वैल्यू है। तो देखो आपकी एपी बन गई eighteen thirteen eight three, easy good to go. यहां पे आपने क्या देखा, पहले वाले में आया था 14, इधर पे आया 18 13 और 8 और 3, सॉल्व कर दिया। पहला वाला इजी था, ये वाला थोड़ा सा उससे एक लेवल ऊपर। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारे पास, क्योंकि भैया जितने अच्छे क्वेश्चंस आएंगे उतना मजा आएगा। अब देखो इसमें क्या है, five dash dash nine and half. क्या क्वेश्चन है आपके पास? क्वेश्चन है कि पांच, फिर उसके बाद एक डैश, फिर दूसरा फिल इन द ब्लैंक और नाइन एंड हाफ। जो जो पता है वो लिखते जाओ। सबसे पहले इनकी नेमिंग कर दो, कौन सी टर्म क्या है। तो ये ए वन है, ये ए टू, ये ए थ्री और ये ए फोर। ए वन मतलब हो जाएगा यहाँ पे a which is equal to five, पहली चीज। अब ए टू तो हमको पता नहीं है, लेकिन ए टू का स्टैंडर्ड फॉर्म हम लिख देते हैं ताकि आगे कभी काम आ जाएगा। ए थ्री हो जाएगा स्टैंडर्ड फॉर्म में a plus two d. A four which is nine and half, it is also a plus three d is equal to nine and half, जिसको हम आगे जाके इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। अब क्या करें सर, बाकी कोई तो है नहीं, लेकिन पहले वाले से ए की वैल्यू मिल रही है, उसी को फोर्थ वाले में रख देते हैं ताकि कुछ तो सॉल्व हो, डी की वैल्यू तो मिले। तो जैसे आपने ए को रिप्लेस किया किससे, फाइव से, Five plus three D is equal to नौ दूनी अठारह, एक उन्नीस बटे दो। कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। पहले नाइन एंड हाफ था, आपने एलसीएम लिया, प्लस वन किया, अट्ठारह और एक उन्नीस बटे दो, माइनस करोगे तो three D would be equal to nineteen by two minus five by one. LCM लोगे, सॉल्व करोगे तो three D would be equal to nineteen minus five two ज़ा टेन होल डिवाइड बाय टू। ठीक है, अब यहां पे आप देखेंगे 19 में से 10 गया तो क्या बची है सर? 19 में से 10 गया तो 9 बचेगा, तो three D would be equal to nine by two positive, D की वैल्यू आ जाएगी nine by two into one by three. अगर मैं ढंग से लिखूं अच्छे से एकदम तो जाएगा नाइन बाय टू इंटू ये थ्री जो मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो नीचे आ जाएगा, डिवीजन में आ जाएगा। तीन और नौ का पुराना नाता है, दोनों एक दूसरे के दूर के रिश्तेदार हैं, तो d की वैल्यू आ गई थ्री बाय टू पॉजिटिव। कितनी? थ्री बाय टू पॉजिटिव। अब d की वैल्यू आ गई, a आपको पता है क्या आसानी से a2 और a3 निकल जाएंगे जो बीच के फिल इन द ब्लैंक है। यस सर बिल्कुल निकल जाएंगे। चलिए तो a2 है बेसिकली कितना, a प्लस डी, तो a की वैल्यू फाइव, d की वैल्यू थ्री बाय टू, आपने लेना है एलसीएम, तो फाइव टू से टेन, तो ये हो जाएगा थर्टीन बाय टू, जिसको आप सिक्स एंड हाफ भी लिख सकते हैं। तो यहां पे आएगा six and half. A three है आपका, हमारी कहानी के हिसाब से a plus two D, that is five plus three two into three by two. D की जगह रख रहा हूं मैं भैया थ्री बाय टू, और ए की जगह फाइव पहले ही रख चुका हूं, तो टू से टू कैंसिल, पांच और तीन आठ। आप देख रहे हैं पैटर्न भी बन रहा है, पांच छह आठ पांच साढ़े छह फिर आठ और साढ़े नौ, तो पैटर्न बन भी रहा है। दो फ्रैक्शन आ रहे हैं, दो मतलब दो क्या उनसे फ्रैक्शन आ रहे हैं, मिक्स फ्रैक्शन आ रहे हैं, और दो प्रॉपर इंटीजर्स आ रहे हैं, पांच साढ़े छह आठ और साढ़े नौ। कोई दिक्कत तो नहीं हो तो आप बिल्कुल बताइएगा। चलिए ये भी हो गया आसानी से सॉल्व। तो हमारे अब तक के आंसर्स फोर्टीन, इधर एटीन, एट, इधर आया साढ़े छह और आठ, ये हमने तीन निपटा लिए। अब आया है चौथा वाला सवाल जो कि थोड़ा सा बड़ा है as compare to previous ones. ठीक है, इसमें क्या है समस्या भैया, इसमें एक दो तीन चार ब्लॉक है आपके पास जो कि एम्प्टी है। तो चलो सॉल्व तो करना ही है। तो माइनस फोर से स्टार्ट हो रही है कहानी, फिर एक दो तीन चार और फिर एक सिक्स आ रहा है, है ना, एक दो तीन चार, जी हाँ बिल्कुल ठीक। चलिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले सर इनकी नेमिंग कर देते हैं। तो ये ए वन है, ये A two, A three, A four, A five, A six.
A one is also equal to A and which is in this question minus four, तो ए की वैल्यू इज माइनस फोर। सवाल में दिए भैया, हम अपने घर से कुछ नहीं लाए हैं, ध्यान रखिएगा, नहीं तो कई बार इंसान क्या करता है, कुछ भी सोच लेता है, तो कुछ भी सोचने से सफलता नहीं मिलती, काम की चीजों पे फोकस करने से मिलती है, ठीक है। तो यहाँ ए की value minus four, A two को हम डिफाइन कैसे करते हैं, कैसे लिखते हैं, तो वो होता है A plus D, A three A plus two D, A four हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, उसके बाद फिर ए फाइव आएगा तो ए फाइव आएगा ए प्लस फोर डी, और इसी पैटर्न में मैं जब आगे चलूंगा तो ए सिक्स हो जाएगा A plus five D which is equal to six in this case, ठीक है। अब आप अगर कंपेयर करें तो सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ आपको पता ही नहीं, तो आप उसका कुछ कर नहीं सकते। हाँ, पहली वाली में माइनस फोर है, ए की वैल्यू, उसको यूज करके मैं छठवीं वाली में रख दूंगा तो शायद मेरा काम बन जाए। तो जैसे ही मैंने ए की वैल्यू रखी minus four plus five D is equal to six हो गया, फाइव डी आया है देखो ये छह प्लस चार के रूप में, माइनस फोर साइड चेंज करेगा तो प्लस हो जाएगा ना, तो आपको यहां पे क्या मिला है सर, हमको मिला कि भैया five D is equal to ten, ठीक है, तो d की वैल्यू हो जाएगी दस बटे पांच, ठीक है, और दस बटे पांच का तात्पर्य d की वैल्यू हो जाएगी टू। अब अगर आपको d की वैल्यू पता है तो फिर तो आप कुछ भी कर सकते हैं। कैसे सर, यहीं से स्टार्ट करेंगे हम सारे टर्म्स को निकालना। तो a2 जो है आपका वो हो जाएगा a plus D which is a की वैल्यू माइनस फोर, डी की वैल्यू टू, तो आपको मिलेगा a two is equal to minus two. ऐसे ही ए थ्री कितना हो जाएगा सर, ए थ्री हो जाएगा a plus two D, that is आपने फिर से वैल्यू रखनी है तो ए की जगह रखोगे माइनस फोर, डी की जगह आ जाएगा माइनस टू की प्लस टू, प्लस टू होगा ना, तो टू टू जा माइनस फोर प्लस फोर मिला के कुल मिला के हो जाएगा शून्य, है कि नहीं, टू टू जा फोर पॉजिटिव। अब ये मत कहना कि सर माइनस फोर और प्लस टू है तो पहले उसको सॉल्व करेंगे, नहीं करेंगे, गणित में पहले मल्टीप्लीकेशन होता है मुन्ना, ध्यान रखना, कभी भी गलती मत करना। चलो इसके बाद ए थ्री हो गया, बचा क्या A four A five, A four होता है ए प्लस थ्री डी। यूं तो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि आगे क्या होगा, minus four plus three into two, three two जा सिक्स माइनस फोर केवल two, A five would be A plus four D, तो ये हो जाएगा माइनस फोर प्लस फोर टू ज़ा एट, तो माइनस फोर प्लस एट हो जाएगा केवल फोर। तो आपके उत्तर में आएगा यहाँ पे कितना सर, सबसे पहले आएगा एक माइनस टू, फिर आएगा शून्य, फिर आएगा दो और चार, और पैटर्न के तहत अगला आना चाहिए छह, जो कि हमारे सवाल में पहले से दिया है। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, <clears throat> आसानी से हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इन सारे सवालों में, the idea of general form. जितना अच्छे से आप इसको यूज कर पाएंगे उतना इजीली आप इस चैप्टर के काफी सारे सवालों को निपटा पाएंगे। ठीक है, और ये जो आइडिया है जनरल फॉर्म का कि कैसे किसी AP की कोई सी भी टर्म सामान्य तरीके से लिखी जा सकती है बिना किसी स्पेसिफिक जानकारी के, वो यहाँ पे काफी काम आता है। चलिए स्क्रीन क्लियर, हमने सारे आंसर निकाल दिए अब तक चौथे राउंड में भी। पांचवा सवाल जो कि थोड़ा सा जटिल लग रहा है मुझे, पर देखते हैं। चलिए, ऐसा कोई सवाल बना नहीं जो हम सवाल सॉल्व कर नहीं सकते। डैश सबसे पहले, फिर 38, फिर तीन डैश, एक दो तीन, फिर माइनस ट्वेंटी टू। ठीक है, कुछ इस तरीके से कहानी है। अब कहानी को हम लोग हमेशा से कैसे शुरू करते आ रहे हैं, तो हमने A one, A two, A three, A four, A five और लास्ट वाला ए सिक्स। गौर करने वाली बात, AP बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू जा रही है, मतलब डिक्रीज हो रही है, मतलब डी की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, नेगेटिव होनी चाहिए। तो ये कुछ इनिशियल ऑब्जर्वेशन है जिसको आप केवल अपने दिमाग में रख सकते हैं, ताकि जब आप पूरा सॉल्व करें तो आप खुद को चेक कर सकते हैं कि सही ट्रैक पे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। ऐसा ना हो कि हमारा डी का वैल्यू पॉजिटिव आ जाए जबकि आना नेगेटिव चाहिए था। और देखो, गलती करना बड़ी बात नहीं है, सब करते हैं, लेकिन उस गलती को ढूंढ पाना, पकड़ पाना और उसे सही करके आगे बढ़ जाना, ये जो कला है ये हमें सीखनी है। ठीक है, चलो <clears throat> A1 का मतलब होता है A, जो कि फिलहाल ब्लैंक ब्लैंक है। A2 होता है A प्लस डी, जो कि यहां पे है 38 के बराबर। तो ये एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें देखो इक्वेशन पूरी बन रही है, कुछ भी ऐसा नहीं कि अननोन हो। A और डी अननोन है लेकिन इक्वल टू 38 है, मतलब उनकी वैल्यू पता है आपको जोड़ जाड़ के कितनी आएगी। A3 होता है A plus two D, A four होता है एक ज्यादा, that is A plus three D, A five होता है ए प्लस फोर डी और ए सिक्स होता है ए प्लस फाइव डी, जो कि यहां पे है माइनस बाईस के बराबर। अब आप क्या करेंगे, तो सर ये जो ए प्लस फाइव डी है मैं इसी को सॉल्व करने का प्रयास कर रहा हूं। ठीक है, जैसा कि मैंने पिछले वाले में किया था, इस बार मैं कुछ और कर रहा हूं। मैंने लिखा है a would be equal to thirty eight minus D, इस इंफॉर्मेशन को यूज करके हम यहाँ पे अपना आंसर बताएंगे। तो ए की जगह लिखा आपने 38 minus D plus five D is equal to minus twenty two, ठीक है। माइनस डी और प्लस फाइव डी कितना हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होगा, लेकिन बड़ी वैल्यू का साइन, तो four D positive minus twenty two minus thirty eight, अड़तीस पॉजिटिव था, साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव। क्या मिलेगा आपको यहां से सर? हमको यहां से जानकारी ये मिल रही है कि जो ये फोर डी है it is equal to minus minus हो जाएगा प्लस, लेकिन साइन नेगेटिव का आएगा, जैसा कि मैं कह रहा था डी की वैल्यू नेगेटिव जाएगी। आठ और दो दस, एक कैरी, तो ये साठ। तो कुल मिला के डी की वैल्यू आ रही है d is equal to minus sixty divide by four which is minus fifteen. कितना? माइनस फिफ्टीन। अब अगर d की वैल्यू आपको मालूम चल गई है फिर तो आप आसानी से पूरा पेपर सॉल्व कर जाएंगे, मतलब ये सारे चीजें कर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले हम सेकंड वाले से शुरू करते हैं। देखो ए की वैल्यू दी हमें अड़तीस माइनस डी, तो इसी का यूज करते हुए हम इस सवाल का जवाब पता लगाएंगे। थोड़ा सा रंग बदल देते हैं, हम गिरगिट नहीं है फिर भी रंग बदल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए गंदा joke, A equal to thirty eight minus minus पंद्रह होगा, ध्यान रखना भैया, वरना ये मत करना कि माइनस लगा है हमारा डी भी नेगेटिव है तो आप पंद्रह को पॉजिटिव लिख दो, गलत हो जाएगा उस केस में। तो ए की वैल्यू हो जाएगी यहां पे, ए की वैल्यू हो जाएगी, ए की वैल्यू वैल्यू ए की कितनी, ए की वैल्यू हो जाएगी अड़तीस और पंद्रह जोड़ दो तो फिफ्टी थ्री हो जाएगी हमारे हिसाब से। आठ और पांच तेरह, एक कैरी, तीन एक चार पांच, जी हाँ बिल्कुल। तो ए की वैल्यू लिखी है आपने यहाँ पे कितनी, फिफ्टी थ्री। फिफ्टी थ्री से पंद्रह माइनस करके आप थर्टी एट आ गए। अब आप पैटर्न को फॉलो करेंगे तो A plus two D, A three की वैल्यू आएगी ए प्लस टू डी करके, तो ए की वैल्यू आएगी fifty three plus two into minus fifteen, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी। फिफ्टी थ्री में से माइनस करना है आपने थर्टी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो पहले अड़तीस था, अब कितना हो गया, तेईस हो गया, ठीक है। अब ए फोर भी निकाल लेते हैं, तो भैया ए फोर भी सेम पैटर्न पे चलेगा, A plus three D that is fifty three plus three into minus fifteen which is forty five. Fifty three में से फोर्टी फाइव आपने माइनस करना है, पांच और तीन हो जाएगा कितना सर, तेरह में से पांच गया आठ बचेगा। तो क्या यहाँ पे आंसर में आठ आएगा, एक बार चेक कर लो, तेईस और पंद्रह बिल्कुल ठीक आठ आएगा। चलो ए फोर भी हो गया, अब ए फाइव भी देख लेते हैं, ठीक है। This is equal to eight, A five would be A plus four D, तो ये हो जाएगा fifty three Minus plus sorry four into minus fifteen, पंद्रह चौके साठ, तो फिफ्टी थ्री माइनस पंद्रह माइनस साठ, नेगेटिव जा रहा है पहली बार तो ये हो जाएगा माइनस सेवन, कितना? माइनस सेवन। तो ये पैटर्न बन रहा है। अब सात और पंद्रह हो जाएगा बाईस, तो बिल्कुल ठीक है, हम सही जा रहे हैं, लास्ट वाले तक हम पहुंच गए। 53, 38, 23, 8, माइनस सेवन, ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी टू। टफ नहीं है सवाल अगर आप एकदम बेसिक को अपने क्लियर रखेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट यूज करके सॉल्व किया, ठीक है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, फिर ए सिक्स सोचते हैं, फिर ए सिक्स निकालते हैं, मेहनत करते हैं। सॉल्व करने के बहुत तरीके, लेकिन आपको एक काम करना है बस, हमेशा से मैथमेटिक्स को जितना सिंपल रख सको। जैसे मैंने कुछ स्पेशल फॉर्मूला नहीं लिखा, ए एन का यूज नहीं किया, जबकि पूरा इस एक्सरसाइज के पहले हमने ए एन को बहुत अच्छे से पढ़ा है कि nth term of an AP क्या होती है, पर मैंने यहाँ पे एकदम basic concept of general form of an AP को यूज करते हुए पूरे सवाल का जवाब आपको बताए, ठीक है। तो तरीका कोई भी हो, बस इतना ध्यान रखना है कि सही होना चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पे स्क्रीन क्लियर करके एक बार सारे आंसर लिख दूं ताकि वेरिफिकेशन हो जाए, तो सबसे पहले आंसर आया था 14, 18, 13, 8, 3, यहाँ पे आया था 5, 6 and half, 8 and then 9 and half. यहाँ था माइनस फोर के बाद माइनस टू, शून्य, दो, चार, इधर पे आया था माइनस सेवन, यहाँ पे एट, यहाँ पे आया था ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे आया था फिफ्टी थ्री। चलिए आप भी चेक कर लीजिए कि आपके आंसर भी यही आ रहे हैं after solving all the parts, क्योंकि पांच पार्ट थे इसमें हमने पांचों सॉल्व कर दिए और ये कुछ हमारे फाइनल आंसर आ रहे हैं। स्क्रीन करेंगे हम क्लियर, आंसर वेरिफिकेशन हो गया होगा। अगला प्रश्न है हमारा which term of the AP तीन आठ तेरह अट्ठारह। देखो भी पिछले पीछे हम इसी की चर्चा कर रहे थे लेकिन उल्टी वाली थी, हमारे पास अट्ठारह तेरह आठ तीन था, यहाँ पे उल्टा है ए सेवेंटी एट। चलो कौन सी टर्म है? अब देखो विच टर्म का मतलब वो क्या पूछ रहा है आपसे, पोजीशन या रैंक पूछ रहा है। मतलब ये तो वो श्योर है कि ये 78 इस AP का पार्ट है, उसकी टेंशन नहीं है, ठीक है। बस अब हमें पोजीशन पता लगानी है, रैंक पता लगानी है। तो भाई in this AP A is equal to three है, डी की वैल्यू आएगी आठ माइनस तीन दैट इज इक्वल टू पांच। आपको ए एन दिया है 78, कौन सी टर्म है ये नहीं पता, तो जब उसकी एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता, एग्जैक्ट रैंक नहीं पता, तो आप अननोन ही मान के उसको सॉल्व करेंगे और एन की वैल्यू आपको पता लगानी है कितनी, पोजीशन क्या है। तो चलिए ए एन का फॉर्मूला कहता है कि आपको a plus N minus one into D करना पड़ता है, ठीक है। जो जो चीजें पता है वो लिख दीजिए। तो ए एन की जगह 78, ए की जगह 3, एन हमें पता नहीं है तो एन माइनस वन, डी की जगह आ जाएगा 5, पॉजिटिव है।
78 में से 3 करेंगे हम माइनस, तो यहाँ पे रहेगा n minus one into five, ठीक है। 78 में से 3 गया तो 75 बचेगा। जो 3 यहाँ, जो 5 यहाँ डिवीजन मल्टीप्लीकेशन में है, साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा, अंदर बचेगा n minus one. Five वहां कहां था, डिवीजन में था, साइड चेंज किया तो मल्टीप्लीकेशन। पिचहत्तर बटे पांच कितना हो जाएगा सर, 75 बाय फाइव हो जाएगा। फाइव वन जा फाइव और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, पंद्रह is equal to n minus one, तो सोलह is the value of n. Sixteenth term है इस एपी की, ये पर्टिकुलर 78। खाली हमें रैंक पूछी थी, रैंक हमने बता दी, सिक्सटीन्थ है तो आप क्या लिखोगे, 78 is sixteenth term of the given AP, या फिर 78 is the sixteenth term of the AP, तीन आठ तेरह अठारह and so on dot dot dot, जैसे भी आप लिखें, ठीक है। पर वो कंक्लूडिंग स्टेटमेंट लिखना अत्यंत ही आवश्यक है, ध्यान रखें, ठीक है। अगर वो नहीं लिखोगे तो गलती हो जाएगी। चलिए ये सवाल हो गया हमारा सॉल्व। <clears throat> स्क्रीन करेंगे हम क्लियर और मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब अगला प्रश्न आ गया है हमारे सामने स्क्रीन के ऊपर। इसको सॉल्व करने के हमें कोई धनराशि नहीं मिलेगी, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि केबीसी नहीं चल रहा है यहाँ पे, है ना, क्लियर है, बहुत ही क्लियर चल रहा है अपन। चलो, find the number of terms in each of the following AP. <clears throat> यहां लिखी गई एपी में नंबर ऑफ टर्म्स अर्थात एन की वैल्यू आपने ज्ञात करनी है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए कैसे पता लगाएंगे सर, एपी जो दी गई है उसमें हम लोग देखते हैं क्या क्या हमारे पास चीजें अवेलेबल हैं, उसके हिसाब से फिर हम सवाल को अप्रोच करेंगे। चलिए आपकी एपी है seven, thirteen, nineteen and so on, ये दो तीन टर्म्स हमें दे दी और एक लास्ट टर्म दे दी है 205। चलिए ठीक है, ए की वैल्यू पता होनी चाहिए हमें कम से कम तो 7, डी की वैल्यू पता होनी चाहिए 13 माइनस सेवन that is 6। ए आ गया, डी आ गया, 205 लास्ट टर्म है, तो आप कुछ लोग इसको एल लिखते हैं 205 क्योंकि लास्ट टर्म है, कुछ इसको ए एन भी लिख सकते हैं। देखो जिस टर्म के बारे में कुछ पता ना हो उसे हम ए एन कह देते हैं। कैसे? जैसे जिस टर्म के बारे में सब कुछ पता है कि पोजीशन क्या है, डी क्या है, ए क्या है, और उसके बाद फिर कौन से नंबर पे है वो, संख्या कितनी है वो, मतलब उसकी वैल्यू कितनी है। फॉर एग्जांपल ये 19 है, 19 के बारे में आपको सब पता है क्या कि ये भैया 19 जो है वो तीसरी टर्म है, तो आपको पोजीशन पता है, इसके पहले की टर्म पता है तो आप कॉमन डिफरेंस निकाल सकते हैं, इसके बाद की टर्म बता सकते हैं, सब कुछ पता है इसके बारे में, तो वो अननोन नहीं है। लेकिन ये जो ए, ये 205 है, ये कौन सी टर्म है मुझे नहीं पता। तो अगर कुछ भी अननोन क्वांटिटी हमें मिल जाती है या फिर एक ऐसी टर्म मिलती है जिसके बारे में कुछ चीजें नहीं पता है, फॉर एग्जांपल अगर किसी केस में आपको बोल दिया कि सेवनटीन्थ टर्म निकालो, तब आपको पोजीशन पता है कि सेवनटीन्थ है, पर वो टर्म है कौन सी वो नहीं पता, तो वो निकालनी पड़ेगी। तो जब कुछ पता ना हो तो हम इसका यूज करते हैं जो अननोन चीज है उसको पता लगाने के लिए। समझ आ गया आपको ये लॉजिक? चलिए, ए एन होता है फॉर्मूला यूज करके, तो यहां पे आप लिखेंगे using a n is equal to a plus n minus one into d, a plus n minus one into d. तो जहां पे जो जो चीजें आपको ज्ञात हैं वो लिख दीजिए। ए एन की जगह आ गया 205, ए की जगह आ जाएगा 7, n minus one as it is, d की जगह लिखोगे 6। 7 पॉजिटिव है, साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो 205 minus seven is equal to n minus one into six. पांच में से 7 गया तो कितना बचेगा सर? 205 में से 7 जाएगा तो 198 बचेगा, which is most probably divisible by 6। चलिए चेक कर लेते हैं। तो जब आप 198 को 6 से डिवाइड करेंगे तब आपको n minus one के बराबर एक वैल्यू मिलेगी, ठीक है। छह तिया अट्ठारह, एक कैरी, सिक्स थ्री जा eighteen, thirty three is equal to n minus one प्राप्त हुआ हमें। 33 माइनस की जगह हो जाएगा प्लस वन, क्योंकि साइड चेंज कर रहे हैं आप, तो n आ जाएगा। 34 is the value of n। कहने का तात्पर्य कि जो 205 है वो थर्टी फोर्थ टर्म है, ठीक है। अब जब वो थर्टी फोर्थ टर्म है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितना होगा सर? वही लास्ट टर्म है वो थर्टी फोर्थ है। इसका मतलब क्लियर है कि AP में 34 टर्म्स है। भाई जो लास्ट है उसकी जितनी पोजीशन है कुल मिला के उतना ही होगा, उससे ज्यादा तो हो नहीं सकता, क्योंकि उससे ज्यादा कुछ होता तो वो एग्जिस्ट करता, हमें दिखता, हम उसे सॉल्व करते, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। 205 पे कहानी खत्म हो रही है। तो 34 टर्म्स है इस पहली वाली AP में। क्लियर, साफ, सुंदर, स्वच्छ, बिल्कुल सर। चलिए स्क्रीन यहाँ पे साफ करेंगे। अगला यहाँ पे देख लेते हैं, शुरू हो रहा है 18 से, फिर 15.5, उसके बाद फिर 13, and so on till minus forty seven. चलिए, पहला क्या आपको अंदेशा दिख रहा है यहाँ पे कि AP में डिक्रीज हो रहा है, डाउनफॉल हो रहा है, मतलब डी कैसा होगा? डी नेगेटिव होगा। तो एक आपको ये कहते हैं ना सिग्नल मिल गया। अब ये सिग्नल जब आप पूरा सॉल्व करोगे तो आपको काम आएगा। कल को अगर डी की वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो आप एक बार क्रॉस चेक करोगे कहीं मैंने कुछ मैथमेटिकल सॉल्विंग एरर तो नहीं किया है, और अगर किया है तो फिर उसको सही कर लेंगे, है कि नहीं? क्योंकि भैया जीवन में क्या कहते हैं राहुल सर, राहुल सर ज्ञान देते हैं कि गलती करना बड़ी बात नहीं है, उसको समझ के पकड़ के सही करना इंपॉर्टेंट है, ठीक। गलती तो हम सब करते हैं, पर अगर उसको सही कर लेंगे तो वही हमें जीवन में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। ये था छोटा सा ज्ञान का एपिसोड। आ जाते हैं हम वापस पढ़ाई के ऊपर। तो हमने यहाँ पे देख लिया कि डी नेगेटिव है। <clears throat> लेकिन उससे काम नहीं चलेगा, डी निकालना पड़ेगा। तो ए की वैल्यू 18 है, डी है साढ़े पंद्रह माइनस अट्ठारह। अच्छा एक बात का ध्यान रखना, कैलकुलेशन करते समय भले ही बहुत माइन्यूट सा कैलकुलेशन हो पर गलती हो जाती है इंसान से। काफी लोग खासकर यहाँ पे डी निकालते समय सोचते हैं कि हम ओरली कर लेंगे और फिर हमारा जवाब सही हो जाएगा। देखिए अगर आप ओरली कर पा रहे हैं तो मेरे मेरे को तो बहुत खुशी होगी कि आपने ओरली किया और सही किया, पर अगर गलती हो रही है ओरली करने में, आपके सवाल का जवाब गलत आ रहा है और आप एक दो बार में ये समझ गए हैं कि आपसे गलती हो रही है, तो मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि ये ना सोचें कि हम बड़े हो गए हैं तो हम मैथमेटिक्स या छोटा सा सब्ट्रैक्शन लिख के कैसे कर रहे हैं। देखो कोई दिक्कत नहीं है, मैं खुद यहाँ लिख के करता हूँ कैलकुलेशन, तो मेरे को क्या शर्म आती है क्या? बिल्कुल नहीं आती। क्या दिक्कत है? मैं सही कर रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, भले ही चाहे मैं लिख के करूं, चाहे दिमाग में करूं, चाहे पैर से करूं, चाहे कहीं से भी करूं, आंसर सही आना चाहिए, है कि नहीं? तो यहां पे d हो जाएगा पंद्रह दूनी तीस, एक इकतीस बटे दो माइनस अट्ठारह बटे एक, एलसीएम लेना पड़ेगा। D की वैल्यू आएगी इकतीस माइनस छत्तीस होल डिवाइड बाय टू, है ना? तो d would be equal to इकतीस में से छत्तीस गया तो minus five by two. D negative आ रहा था, हमने पहले ही बोला हमारा डी भी नेगेटिव आ रहा है। चलिए ए मिल गया, डी मिल गया, और क्या चाहिए sir? Last term L is equal to minus forty seven. केवल लास्ट टर्म होने से कुछ नहीं होगा, हमें इसकी पोजीशन चाहिए, तो उसके लिए हम इसे ए एन नामक एक बैच पहना देंगे, एक तमगा दे देंगे कि भैया तुम ए एन हो, अब हमें तुम एन की वैल्यू बताओगे, ठीक है। चलिए अब भैया उसको कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है तो वो पूरी तो करेगा ही। तो यहां पे हम लिख रहे हैं ए एन का फॉर्मूला यूज करते हुए, तो अंग्रेजी शब्द का इस्तेमाल होगा यूजिंग, ठीक है। A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो आपने लिखा यहां पे minus forty seven is equal to, क्योंकि A N is minus forty seven, A की वैल्यू इज एटीन अट्ठारह, N minus one as it is, D की जगह पे आ जाएगा माइनस फाइव बाय टू, कितना? माइनस फाइव बाय टू। ये जो एटीन है पॉजिटिव है, साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव, तो माइनस फोर्टीन माइनस एटीन, ठीक है, is equal to N minus one into minus five by two. चलिए सात और आठ हो जाएगा पंद्रह, एक कैरी, चार एक पांच एक छह, माइनस पैंसठ into two whole divide by minus five. ये क्या हुआ सर? ये जो n माइनस वन के बाजू में माइनस फाइव बाई टू था उसको हम साइड चेंज करके इस तरफ लाए तो वो क्या हो गया, फ्रैक्शन का उल्टा हो गया, क्योंकि टू जो डिवीजन में था साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा, माइनस फाइव जो मल्टीप्लीकेशन में था वो साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा, क्योंकि जब आप साइड चेंज करते हैं तो रोल रिवर्स हो जाता है। फाइव वन जा और ये थर्टीन जा, ठीक है, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो तेरह दूनी हो जाएगा यहाँ पे n minus one, thirteen to जा हो जाएगा twenty six is the value of n minus one. क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? अब क्या यहाँ पे हमारा सवाल समाप्त होता है? नहीं सर, n की वैल्यू ज्ञात करनी है तो आंसर आएगा 27। हम में से कई लोग बहुत बार 26 इक्वल टू एन माइनस वन पे रुक जाएंगे ये सोच के कि सवाल निपट गया जल्दबाजी में, क्योंकि एक्साइटमेंट भी होती ना कि हमने पूरा सवाल सही कर दिया है। पर अभी एक स्टेप और है जहां पे माइनस वन को प्लस वन करना है आपने, ठीक है, तो वो ध्यान रखना। अगर वो आप कर देंगे, नहीं करेंगे तो टीचर आपके भले भले ही आराम से पूरा सवाल सही होगा फिर भी आधा नंबर काट लेंगी, और मैं नहीं चाहता कि आपका कोई आधा नंबर भी काटे या कभी भी कैसे भी कुछ भी काटे। चलो n इक्वल टू ट्वेंटी सेवन आ गया, मतलब कितनी टर्म्स हैं सर? ये है ट्वेंटी सेवेंथ टर्म, अर्थात AP में कितनी टर्म्स होंगी भैया? ये लास्ट है, यही ट्वेंटी सेवेंथ है, तो AP में कितने टर्म्स होंगे? ट्वेंटी सेवन टर्म्स होंगे। चलिए स्क्रीन यहां पे हम क्लियर कर सकते हैं क्या? बिल्कुल सर, कोई समस्या नहीं है, इसके दोनों पार्ट हमने बड़ी आसानी से समाप्त कर दिए। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन है चेक वेदर। देखो क्या बोल रहा है वो, चेक करना है भैया, तो आपको चेक करना है तो मतलब आपका जवाब अंत में आएगा या तो यस या फिर नो के रूप में, है ना, ठीक है। Is minus one fifty a term, क्या डेढ़ सौ माइनस डेढ़ सौ यहां दी हुई AP का एक टर्म है या फिर नहीं, ठीक है। अब इस सवाल को कैसे अप्रोच करेंगे? देखो माइनस डेढ़ सौ टर्म है या नहीं ये हमें पता लगाने के लिए शुरू कहां से करना पड़ेगा? शुरू करना पड़ेगा एक पॉजिटिव नोट पे, क्योंकि भैया जीवन में पॉजिटिव होना बहुत जरूरी है, ठीक है, मतलब पॉजिटिव माइंडसेट रखना, ये नहीं कल को बोल रहे हो कि सर हम कोरोना पॉजिटिव हो गए, वैसे नहीं बनना, इधर पॉजिटिव मतलब माइंडसेट पॉजिटिव रखना जरूरी है। तो हम कहां से करेंगे कि क्यों डेढ़ सौ को छोड़ना है बेचारे को अकेले, तो मान लेते हैं कि let minus one fifty be a term of given AP, ठीक है, आप ऐसे लिख दो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, लेट अस अज्यूम दैट, मतलब ज्यादा अगर आपको इंग्लिश लिखनी है तो let us assume that minus one fifty is a term of the given AP, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, अगर ऐसा है तो हमारी जो एपी है विच इज ग्यारह आठ पांच दो एंड सो ऑन, ठीक है, इसके सारे नियम कायदे कानून में वो फिट बैठेगा। तो देखो यहां पे ए की वैल्यू है ग्यारह, डी की वैल्यू है माइनस थ्री, कैसे पता, आठ में से ग्यारह माइनस किया तो माइनस तीन। अब यहां पे अगर माइनस वन फिफ्टी एक टर्म है ए एन, तो उसकी कुछ पोजीशन तो होगी, ठीक है, और हम अगर इसकी पोजीशन पता लगा लेंगे तो हम श्योर हो जाएंगे कि भैया जो हमने अजम्पशन किया है वो सही है या फिर नहीं है। क्योंकि देखो बोल देना कि भैया होगी टर्म कोई बड़ी बात नहीं है, आपको साबित भी तो करना है कि जो आपने कहा है वो सही है। तो उसका एक प्रूफ क्या होगा, हम इसकी रैंक, इसकी पोजीशन ला देंगे एपी में, तो लोग क्या हो जाएंगे, संतुष्ट हो जाएंगे कि हाँ भैया आप सही कह रहे थे, माइनस वन फिफ्टी है, पोजीशन भी है उसकी, ऐसी रैंडमली कुछ भी नहीं बोल दिया है ना। तो इसीलिए हमें यहां पे अब क्या करना पड़ेगा, ये जो n है ए एन में से उसकी संख्या ज्ञात करनी पड़ेगी, और यदि हम उसकी संख्या ज्ञात कर पाएंगे तो फिर हम आसानी से एकदम कहते हैं ना सीना ठोक के बोल पाएंगे कि अरे भैया 150 इसकी टर्म है इस गिवन एपी की। तो अब आपको क्या करना है, पोजीशन पता लगानी है। तो यहां देखो क्या करेंगे हम सर, यूजिंग करेंगे हम किसका, तो हम यूजिंग करेंगे ए एन का, ए एन के फॉर्मूले का, which is a plus n minus one into d. A n की जगह हो जाएगा माइनस वन फिफ्टी, ए की जगह आ जाएगा ग्यारह plus n minus one into d की जगह पे आप लिखोगे माइनस थ्री, है ना। डी नेगेटिव है ना, एक बार चेक कर लो, ग्यारह आठ पांच, हाँ सर डिक्रीज हो रहा है। चलिए माइनस वन फिफ्टी पहले से है, माइनस ग्यारह और हो जाएगा तो ये हो जाएगा n minus one into minus three. कोई समस्या कोई शंका? ये हो जाएगा माइनस वन सिक्सटी वन, ऐड करेंगे क्योंकि दोनों को माइनस माइनस प्लस हो जाता है, whole divide by minus three is the value of n minus one. Minus से माइनस कैंसिल, सो 161 को जब आप थ्री से डिवाइड करेंगे आपको मिलेगा यहाँ पे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिफ्टी थ्री पॉइंट सिक्स। पूरा सॉल्व करेंगे तो 54.6 is the value of n। अब थोड़ा सा यहां पे दिल की धड़कनें बढ़ जाएंगी क्योंकि n की वैल्यू डेसिमल में आ रही है, ठीक है। क्या n की वैल्यू डेसिमल में हो सकती है? पहला सवाल तो ये आना चाहिए आपके अंतर्मन में। और ऐसा क्यों आना चाहिए? क्योंकि सर जो n है ये बताता है पोजीशन कि भैया चौथी, पांचवी, दसवीं, एक सौ पचासवीं, छठवीं पोजीशन है। तो किसी भी चीज की पोजीशन कभी डेसिमल में नहीं हो सकती, किसी की भी रैंक कभी डेसिमल में नहीं हो सकती। इसका मतलब कि ये जो 54.6 है ये हमें चिल्ला चिल्ला के इशारा कर रहा है कि भैया आप कुछ गलत कर रहे हो। हमने कहा ठीक है भैया जांच कर लेते हैं। तो हमने देखा हमारी कैलकुलेशन तो सही थी, उसमें कुछ खास गड़बड़ के आशंका बहुत कम थी।
तो हमने सोचा भैया फिर गलती हुई कहां, AP हमने सही लिखी है, तो गलती थी यहां पे, आपने अज्यूम ही गलत किया था। तो आप क्या लिखोगे यहां पे कि since, since n does not belong to integers, क्योंकि n की वैल्यू इंटीजर में नहीं आ रही है, काउंटिंग नंबर के रूप में नहीं मिल रही है, तो हम ये बोलेंगे कि हमारा अजम्पशन गलत था। That is 150 is not a term of the given AP। क्या ये आपको समझ में आ गया कि 150 इस AP का टर्म नहीं है? क्लियर हो गया। क्या किया हमने, हमने सॉल्व किया। n की वैल्यू अगर डेसिमल में नहीं आती, मतलब कंप्लीट नंबर आती in the form of counting number या नेचुरल नंबर, तब हम बोलते कि हाँ भैया ये जनाब इसका टर्म है। पर अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हम क्या कहेंगे कि देखिए कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, कैलकुलेशन हमने चेक की सही था, AP हमारी सही थी, तो शुरुआत ही हमने गलत कर दी थी कि हमने अज्यूम कर लिया था कि वो टर्म है AP का, लेकिन वो नहीं था। ठीक है, गलती उसकी भी नहीं है भाई, उसका तो काम ही है कि ऐसे किसी भी AP में शामिल हो जाना, उसको तो मजा ही आएगा। चलो सेवेंथ क्वेश्चन हमारा यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुका है। क्या कह रहा है आपसे सवाल? सवाल आपसे बहुत सीधे सीधे पूछ रहा है कि भैया find the thirty first term. कौन सी टर्म निकालनी है? 31वीं टर्म निकालनी है। इतनी पतली भी नहीं निकालनी, मोटी अच्छी खासी निकालो भैया, मतलब खाते पीते घर की। चलो ये रही, तो पेन को बोल रहा था मैं कि ink. Thirty first term of an AP whose eleventh term is 38, ग्यारहवीं टर्म है 38 और सिक्सटींथ टर्म है 73। अब ये देखो, ये सवाल हो जाता है इंपॉर्टेंट क्योंकि यदि ये बोर्ड्स में आया या इसका कोई भाई भतीजा इस बोर्ड्स में आया, मतलब इसके जैसा ही कोई सवाल आया, तो 3 नंबर के आने के प्रबल दावेदार हैं ये सवाल। क्यों? क्योंकि इसमें आपको डायरेक्टली कुछ भी नहीं दिया है, सब चीजें आपको खोद खोद के निकालनी पड़ेंगी। ना ए दिया है ना डी दिया है, बस वो कोई रैंडमली दो ग्यारहवीं और सोलहवीं टर्म दे दी है, अब उसको सॉल्व करते जाइए, उसके बाद फिर आंसर लाइए। चलिए तो पहले जो जो जानकारी हमें पता है वो लिख लेते हैं। हमें थर्टी फर्स्ट टर्म निकालनी है, तो basically A thirty one is unknown, ठीक है, ये हमने पहले ही इशारा कर दिया कि क्या निकालना है। उसके बाद जो दिया है तो आप लिखोगे यहाँ पे गिवन, क्योंकि भैया गणित में जो गिवन है वही आपका जीवन है, मतलब वही सॉल्व करोगे तभी तो आंसर आएगा। ए इलेवेंथ टर्म दे रहा है तो मतलब A eleven is equal to thirty eight. अच्छा, इलेवेंथ टर्म निकालेंगे कैसे? अगर हम फॉर्मूला यूज करें तो हम क्या करेंगे सर? इलेवेंथ टर्म निकालने के लिए पहली बात तो ए से शुरू करना पड़ेगा, तो ए, फिर उसमें प्लस हो जाएगा डी, लेकिन कितनी बार?
दस बार, नौ बार, ग्यारह बार, बारह बार। तो सर ये होता है कि क्योंकि आपने एक टर्म गिन ली है तो बचेंगी दस, इसलिए टेन डी होगा। देखो शुरू करना है तो आपने शुरू कर दिया ए से, अब आपको कितने स्टेप तक कूदना है, ग्यारहवें स्टेप तक जाना है, तो पहले स्टेप पे तो चढ़ चुके हो, बचे कितने, दस बचे ना, तभी तो ग्यारह पूरे होंगे। तो यहां से आपको मिला a plus ten D is equal to thirty eight. अगर आप a n equals to a plus n minus one d का फॉर्मूला यूज करेंगे तब भी आपको यही रिजल्ट मिलेगा, पर ये थोड़ा हम लोग कॉमन सेंस वाइज जाते हैं, वो थोड़ा टेक्निकल हो जाता है बस। चलिए उसके बाद सिक्सटींथ टर्म का यहाँ पे विवरण है कि सोलहवीं टर्म है सेवेंटी थ्री, सिक्सटींथ टर्म कितनी है, सेवेंटी थ्री है। सॉल्व करोगे तो a plus fifteen d is equal to seventy three, वाह ये तो राइमिंग हो गया, a plus fifteen d is equal to seventy three. चलो अब दो इक्वेशन है आपके पास, ठीक है। कक्षा दसवीं चैप्टर का नाम pair of linear equation in two variable, उसमें आप कितने ही बार ऐसी दो इक्वेशन को सॉल्व करके गर्मा गर्म आंसर हमें परोस चुके हैं, मतलब आप सॉल्व कर चुके हैं। बस क्या करना है, उसी में से कोई एक मेथड, या तो एलिमिनेशन कर लो या सब्स्टिट्यूशन कर लो, मर्जी आपकी है, दोनों ही केस में आंसर तो आएगा ही आएगा। तो a plus fifteen d is equal to seventy three और a plus ten d is equal to thirty eight. इसके ऊपर आप लिख सकते हैं यूजिंग कौन सा method, elimination method of solving a pair of linear equations in one in two variable we get, ऐसा इसके ठीक ऊपर आप चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। चलो अब यहां पे हम करेंगे दोनों को माइनस, तो a से a cancel, शून्य बचा, पंद्रह में से दस माइनस पांच बचा, सेवेंटी थ्री में से अड़तीस माइनस करना है, तेरह में से आठ गया तो पांच, ठीक है, आठ पांच तेरह, और यहां पे हो जाएगा छह में से तीन गया तो तीन। एक बार दोबारा चेक कर लो, तेरह में से आठ गया तो पांच और छह में से तीन गया तो तीन, कुल मिला के जोड़ घटा के d की वैल्यू आएगी thirty five divide by five, so then d is equal to seven, d की वैल्यू सात। क्या जो d की वैल्यू मेरे पास आई है वही आपके पास भी आ रही है, पहले ये देख लो, ठीक है। अगर हाँ तो बहुत अच्छी बात है, अगर ना तो कोई बात नहीं, चेक कर लेते हैं कहाँ गलती हुई है, ठीक है। चलिए d की वैल्यू आ गई सेवन। अब क्या d की वैल्यू निकाल के हम बैठ जाएंगे? नहीं सर, अभी तो a निकालना पड़ेगा, तब तो थर्टी फर्स्ट टर्म मिलेगी। चलिए दोनों में से कोई भी इक्वेशन यूज कर लो, तो a plus ten into seven is equal to thirty eight.
तो a is equal to thirty eight, seven ten जा होता है सेवेंटी, तो माइनस कर दो, तो a की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे कितनी सर, अब यहाँ पे सत्तर में से अड़तीस माइनस करना है तो यहाँ पे हो जाएगा बत्तीस, है ना, थर्टी टू, लेकिन नेगेटिव साइन के साथ क्योंकि सेवेंटी बड़ी वैल्यू है। एक बार आप चेक कर लीजिए क्या यही वैल्यू इस इक्वेशन से भी आ रही है, पूरा करने की जरूरत नहीं है, ओरली भी कर सकते हो। फिफ्टीन इंटू सेवन करोगे कितना आएगा, एक बार हम चेक करें यहाँ पे, तो a plus fifteen into seven is equal to seventy three, seven five ज़ा थर्टी फाइव, पांच यहाँ तीन ऊपर एक सौ पांच, जी हाँ बिल्कुल, सेवन में पांच है तीन ऊपर, सेवन द सेवन एट नाइन टेन, जी हाँ बिल्कुल, इक्वल टू सेवेंटी थ्री, तो ए की वैल्यू होगी seventy three minus one zero five. अब यहाँ पे भी अगर आप माइनस करेंगे तो कितना होगा सर, माइनस करेंगे तो ये भी आएगा, यहाँ पे देखो सेवेंटी फाइव से लेकर सौ तक हो गया पच्चीस, पच्चीस और पांच तीस, तीस और यहाँ पे दो तो हो गया थर्टी टू, बिल्कुल ठीक है। आप एक्चुअल माइनस करके दे सकते हैं, देख सकते हैं करके, पर लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मेंटल मैथ्स किया जो कि हर एक का अपना अपना तरीका होता है, ठीक है। मेरा तरीका मुझे सूट करेगा, आपका तरीका आपका सूट करेगा। तो अगर आप ऐसा सोचते हैं कि यार ये सर ने कैसे किया कैलकुलेशन, हमें भी करना चाहिए, देखो जो ट्रिक ऐसा होता है कि हम बता सकते हैं वो बिल्कुल हम बताते हैं। जैसे कि अभी मैंने क्या किया, एक सौ पांच में से तिहत्तर माइनस करना था, ठीक है, तो पहले मैंने गिन लिया कि भैया पचहत्तर से सौ तक हो गए पच्चीस, फिर सौ से एक सौ पांच तक हो गए कितने पांच, तो ये हो गए तीस, और ऊपर गिन लिया तिहत्तर से पचहत्तर हो गए दो, तो पच्चीस और पांच तीस और दो बत्तीस, ऐसे गिना मैंने अपने दिमाग में। आप अपने तरीके से गिन सकते हैं, उसमें कोई आपत्ति नहीं है। आप डायरेक्टली माइनस भी कर सकते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। चलो ए की वैल्यू आ गई माइनस बत्तीस। अब आपने क्या निकालना है, अब आपको बताना है थर्टी फर्स्ट टर्म, क्योंकि ए और डी आ गया फिर तो कुछ बचा ही नहीं। अब थर्टी फर्स्ट टर्म आपने पता लगानी है। यहां पे कम से कम एक बार तो फॉर्मूला लिख ही दो कि A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो ए थर्टी वन हो जाएगा A plus thirty one minus one into D, ठीक है। तो ए थर्टी वन आपने पता लगाना है, वो ऐसे ही रहेगा, ए की जगह आ जाएगा माइनस थर्टी टू प्लस तीस इंटू सात, क्योंकि डी की वैल्यू है सेवन। ए थर्टी वन हो जाएगा यहाँ पे माइनस थर्टी टू प्लस सात या इक्कीस, दो सौ दस। ए थर्टी वन माइनस करने पे कितना सर, ये हो जाएगा one seventy eight if I am not wrong. दस में से दो गया आठ और बी दो सौ कितने, बीस में से तीन गया तो सत्रह, तो वन सेवेंटी एट आपका आंसर आएगा, बिल्कुल ठीक। आप एक बार और चेक कर लो कैलकुलेशन, सत्रह और तीन बीस हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, दो सौ दस आ रहा है। तो इकतीसवीं टर्म होगी वन सेवेंटी एट, एक सात और आठ, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं।
आसान था प्रश्न, बहुत बढ़िया। यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर, इजी था ये क्वेश्चन। अगला देख लेते हैं सवाल नंबर आठ क्या बोल रहा है आपसे। An AP consist of 50 terms of which third term is 12। एक AP में देखो यहाँ पे क्या क्या इंफॉर्मेशन दी है। एक AP में 50 टर्म्स हैं, मतलब कैसी AP है, फाइनाइट है। 50 टर्म मतलब n की वैल्यू लास्ट में कितनी होगी, एट मैक्स 50 हो सकती है, n is equal to 50, ठीक है। थर्ड टर्म के बारे में बोल रहा है कि थर्ड टर्म इज 12। गणित के हिसाब से A3 is equal to 12 and the last term is 106, last term is 106। Mathematical meaning कि L की वैल्यू है 106 और अगर मैं इसी को थोड़ा रिवर्स में लेके जाऊं तो देखो 50 टर्म्स हैं, मतलब आखिरी टर्म कौन सी होगी, 50वीं टर्म होगी। तो क्या मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं कि A50 is equal to 106। Sir ये एक बार समझ नहीं आया, चमका नहीं, एक बार दोबारा समझा दो। देखो मैं क्या कह रहा हूं, ये आया समझ के लास्ट टर्म 106 है तो L की वैल्यू 106, बिल्कुल सर। अब लास्ट टर्म मतलब आखिरी वाली टर्म, हमें पहले से पता है कि AP में कुल मिला के 85 टर्म है, तो AP में 50 टर्म्स हैं और आखिरी टर्म है 106, इसका मतलब दोनों चीजें सेम ही है कि भैया जो 50वीं टर्म है वही 106 है। क्या मैं अपनी बात आपको समझा पाया? लास्ट टर्म मतलब आखिरी वाली और थी ही 50, तो जो 50वीं टर्म होगी वही लास्ट होगी, वो हमने लिख दिया A fifty equals to एक सौ छह, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फाइंड करना है ट्वेंटी नाइन्थ टर्म को, ठीक है। मतलब आपने क्या पता लगाना है, ए ट्वेंटी नाइन कितना है। ये हमारे पूरे सवाल का सारांश है, अर्थात शॉर्ट में मीनिंग है, क्या दिया है क्या निकालना था। चलिए थर्ड टर्म से हम शुरू करेंगे जो जो गिवन है। तो सबसे पहले गिवन है यहाँ पे कि A three is equal to कितना, ट्वेल्व, अर्थात a plus two D is equal to twelve. भैया थ्री था, थर्ड टर्म थी, तो मतलब d कितने होंगे, दो होंगे, क्योंकि एक a पहले ही हो चुका है, तो पहली सीट भर चुकी है, बची कितनी, दो सीट, उस पर कौन आएंगे, दो d, ठीक है। तभी तो आप थर्ड टर्म तक बैठोगे, पहुंचोगे। Last term A fifty is equal to एक सौ छह, मतलब a plus forty nine D is equal to एक सौ छह, ठीक है। दो इक्वेशन दोनों को हम सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, यूजिंग जो भी मेथड यूज कर रहे हो, सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन, ठीक है। मैं एलिमिनेशन कर रहा हूं, यूजिंग एलिमिनेशन मेथड।
खाली इतना लिख दो काफी है, कोई दिक्कत नहीं कि कौन से उसका है, सबको पता है एलिमिनेशन मेथड कहां पे होता है। चलो तो सबसे पहले बड़ी वैल्यू लिख देते हैं, तो a plus forty nine d is equal to एक सौ छह और a plus two d is equal to कितना, ट्वेल्व। सॉल्व करेंगे हम, a से a कैंसिल जीरो, फोर्टी नाइन में से दो गया तो फोर्टी सेवन बचेगा, ठीक है, और एक सौ छह में से बारह गया तो नाइन्टी सिक्स नहीं नाइन्टी फोर बचेगा, सॉरी, क्योंकि छह वहां गया छह वहां जाएगा, है ना, तो नाइन्टी फोर बचेगा, या छह में से दो गया तो चार बचेगा, दस में से एक गया तो नौ बचेगा। सिंपल माइनस भी कर सकते हो। डी की वैल्यू आएगी 94 डिवाइड बाय 47, और जितना गणित मुझे आता है 47 टू जा होता है 94, ठीक है। डी की वैल्यू टू आ गई। क्या हमें ए की वैल्यू की जरूरत है? बिल्कुल है सर। तो यहीं पे इक्वेशन है, बस उसी को यूज करके हम अपना आंसर बता सकते हैं। ये रही इक्वेशन, मैं इसको ही यूज कर रहा हूं कि a plus two d equal to twelve, तो a plus two into two is equal to twelve, a equal to twelve minus four that is six, नहीं सॉरी, देख लो मैथ्स कितनी वीक है मेरी, बारह में से चार गया तो आठ बचेगा, ट्वेल्व माइनस फोर is eight. तो ये फोर कहां से आया, टू इंटू टू था फोर, इस तरफ था, साइड चेंज करेगा तो उस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। कल को पता चले, नीचे लिख दो कमेंट में कि सर फोर कहां से आया, तो मैं अपने घर से नहीं था लाया, यहीं पे था, बस खाली थोड़ा सा एक स्टेप तेज चल गया मैं, वैसे मल्टीप्लाई करके फिर माइनस पे आता, पर मैंने कहा समझ जाओगे, तो होप समझ गए होगे। ए की वैल्यू ट्वेल्व, डी की वैल्यू टू, क्या निकालनी है, ट्वेंटी नाइन्थ टर्म, तो ए ट्वेंटी नाइन कितना होगा, यही सबसे बड़ा सवाल है फिलहाल। फिर से क्या करोगे आप, लिखोगे using a n is equal to a plus n minus one into d. Sir मुझे पता है कि ए ट्वेंटी नाइन होता है a plus twenty eight d, I know, पर आपका क्योंकि सवाल दो या तीन नंबर में आएगा तो मेरा अनुरोध है कि एटलीस्ट एक बार फॉर्मूला तो लिख दीजिएगा, ठीक है। भले ही आप उसको सॉल्व ऐसे करें कि therefore a twenty nine would be equal to a plus twenty eight d, that doesn't bother me, ठीक है, बट एटलीस्ट एक बार फॉर्मूला लिख देना ताकि इंसान को समझ में आ जाए, मतलब जो भी टीचर हो उसे याद रहे कि आपको फॉर्मूला आता है, ठीक है। चलिए ए ट्वेंटी नाइन निकालना है तो भैया ए ट्वेंटी नाइन तो रहेगा, ए की जगह लिखोगे ए की value that is eight plus twenty eight into d की वैल्यू दैट इज टू, ठीक है। तो ए ट्वेंटी नाइन हो जाएगा यहाँ पे एट प्लस अट्ठाईस दूनी कितना हो जाएगा सर सोलह, आठ एट टू ज़ा सिक्सटीन, एक कैरी, टू टू ज़ा फोर, वन फाइव, फिफ्टी सिक्स। तो ए ट्वेंटी नाइन हो जाएगा फिफ्टी सिक्स प्लस एट, आठ और छह चौदह, सिक्सटी फोर होएगा क्या आंसर, एक बार चेक करो सर, आठ हो जाए चौदह, एक कैरी, बिल्कुल सर। तो ट्वेंटी नाइन्थ टर्म क्या होगी, सिक्सटी फोर होगी।
हो गया सवाल सॉल्व, निपट गए अपन इससे, कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। चलिए इसी के साथ हम क्या करेंगे, इस सवाल की समाप्ति के लिए स्क्रीन क्लियर और अगले प्रश्न की ओर अग्रसर। अब नौवां सवाल है हमारा, नाइन्थ क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया है कि भैया if the third and the ninth term of an AP are four and minus eight respectively, which term of this AP is zero. आपको थर्ड टर्म दी है कितनी, ध्यान देना, थर्ड टर्म है फोर और नाइन्थ टर्म है माइनस एट, तो आपको बताना है ए कौन सी टर्म, विच टर्म मतलब आपको पोजीशन बतानी है, आपको रैंक बतानी है, पोजीशन बतानी है किसकी, पोजीशन बतानी है आपको जीरो की, मतलब बेसिकली आपको क्या बताना है कि n कितना होगा यदि यदि an है जीरो। क्या मैं ठीक कह रहा हूं? मतलब आपने कहा कि जीरो एक टर्म है तो आपने लिख दिया an is equal to zero और n बताना है कौन सा होगा, किस पोजीशन पे होगा। ठीक है, हमने an क्यों बोला जीरो को, क्योंकि हमें ये पता है कि वो इस AP का पार्ट है, लेकिन ये नहीं पता कौन सी पोजीशन पे है। तो जैसे यहां पे लिखा है कि थर्ड टर्म इज फोर, तो यहां पे मुझे ये पता है कि AP की थर्ड टर्म है फोर, पूरी जानकारी है। या फिर नाइन्थ टर्म है माइनस एट, नाइन्थ टर्म है माइनस एट, देखो पूरी जानकारी है, पोजीशन क्या है, एपी कौन सी है और क्या संख्या है माइनस एट। यहां पे संख्या पता है शून्य है, लेकिन कौन सी है, किस रैंक पे है, किस पोजीशन पे है वो नहीं पता, इसलिए वहां पे अननोन क्वांटिटी के लिए ए एन यूज किया है। चलिए अगर मैं इन दोनों स्टेटमेंट्स को सॉल्व करूं तो यहां पे लिख देता हूं पहले गिवन, ठीक है, ये हमें यहाँ पे पोजीशन निकालनी है तो वो सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है। ए थ्री हो जाएगा a plus two d is equal to four. दूसरी तरफ ए नाइन दिया है minus eight which also says that a plus eight d is equal to minus eight. दो इक्वेशन, दो वेरिएबल, दो तरीके सॉल्व करने के, या तो सब्स्टिट्यूशन या फिर एलिमिनेशन, आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। मैं फॉर अ चेंज यहां पे सब्स्टिट्यूशन मेथड को यूज कर रहा हूं, तो मैंने लिखा ब्रैकेट में a would be equal to four minus two d. अच्छा एक रिक्वेस्ट है आपसे, अपन ने कुछ अलग कलर यूज किया है तो आप मुझे बताना कमेंट में कि ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है प्रॉपरली। नहीं दिख रहा है तो इसको यूज करना हम बंद कर देंगे, अगर दिख रहा है तो फिर बढ़िया धड़ल्ले से यूज करेंगे क्योंकि अच्छा लग रहा है मेरे को ये कलर, है ना, लाल ग्रीन पर्पल भी है अपने पास, तो मल्टी कलर हो जाएगा अपना काम। तो a my a would be equal to four minus two d, ठीक है। चलिए तो यहां पे आप लिखोगे four minus two d a की जगह plus eight d is equal to minus eight, ठीक है। क्या बोला आपने, a minus four minus two d, because plus two d था, साइड चेंज करेगा तो माइनस टू डी हो जाएगा और वो यहां पे आ चुका है। अब यहां देखो ये जो माइनस, ये जो फोर है वहां जाएगा, हो जाएगा नेगेटिव, आठ में से दो गया तो सिक्स डी बचेगा, माइनस एट Minus minus eight minus four, तो सिक्स डी हो जाएगा यहाँ पे कितना सर, सिक्स डी हो जाएगा यहाँ पे माइनस ट्वेल्व, तो डी की वैल्यू आ जाएगी माइनस ट्वेल्व बटे सिक्स, अर्थात डी की वैल्यू इज टू। कितनी बोली आपने सर? हमने कहा कि डी की वैल्यू है टू। अब अगर डी की वैल्यू टू है तो क्या आप ए की वैल्यू पता लगा सकते हैं? बिल्कुल सर निकाल सकते हैं हम ए की वैल्यू। तो ए की वैल्यू कहां से निकालेंगे? यहीं से यूज कर लेते हैं, a equal to four minus two D. चलिए नया कलर है तो यूज भी करते हैं थोड़ा ज्यादा, तो a would be equal to four minus two into two, plus two की माइनस टू, वो भी ध्यान रखना भैया सर माइनस टू है क्योंकि माइनस ट्वेल्व था, गलती मत कर देना, ठीक है। माइनस ट्वेल्व तो यहां पे भी कितना आएगा, माइनस टू आएगा। तो a would be equal to four plus four, क्योंकि माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये minus of two into minus two ऐसे लिख दो, तो a would be equal to चार और चार आठ। अब आपके पास a आ गया, आपके पास d आ गया। अब आप क्या करोगे, a और d होने के बाद सर अब हम करेंगे इसको समाप्त। कैसे? यहां पे n की वैल्यू निकाल के, ठीक है। विच टर्म बोला है तो मतलब वो श्योर है, मुझे ऐसा लग रहा है कि भैया ये टर्म होगी ही होगी। चलिए उसकी श्योरिटी पे हम यकीन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा a n equal to zero, n आपको पता करना है, a की वैल्यू है एट और d की वैल्यू है माइनस टू। <clears throat> कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे? तो sir using a n is equal to a plus n minus one into d, क्या मिलेगा आपको सर? हमें मिलेगा जीरो इक्वल टू ए की जगह आ जाएगा आठ plus n minus one into d की जगह आ जाएगा माइनस टू। ये जो आठ है साइड चेंज करेगा तो माइनस एट हो जाएगा, क्योंकि जीरो माइनस एट होगा तो माइनस एट ही बचेगा। Whole divide by minus two करेंगे हम तो आपको मिलेगा n minus one. दोनों को डिवाइड करेंगे आएगा चार equal to n minus one, minus one यहां जाएगा तो चार और एक पांच is the value of n। मतलब इस AP की फिफ्थ टर्म है जीरो। इस AP की कौन सी टर्म है? फिफ्थ टर्म है जीरो, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? तो आप क्या लिखोगे? Fifth term of the given AP is zero, ठीक है। या फिर ऐसा भी लिख सकते हो कि zero is the fifth term of the given AP. कुछ भी लिखो, बस कन्वे कर दो आप अपने टीचर को, एग्जामिनर को कि आप क्या कहना चाह रहे हैं। क्या होमवर्क दिया मैंने यहाँ पे फिलहाल, ये जो कलर यूज किया ग्रीन कलर, वो आपको दिख रहा है क्लियरली कि नहीं, वो मुझे आप कमेंट्स में बताएंगे, ठीक है। चलिए ये सवाल समाप्त कर दिया हमने। अगला प्रश्न है हमारा दसवां प्रश्न, जो कह रहा है कि seventeenth term of an AP exceeds its tenth term by seven. एक AP की सेवनटीन्थ टर्म के बारे में जानकारी दी है कि seventeenth term exceeds tenth term by seven. Directly नहीं बता रहा है सेवनटीन्थ टर्म क्या है ना, डायरेक्टली टेंथ टर्म बता रहा है, केवल उन दोनों के बीच में एक कनेक्शन दिया है, ठीक है। फाइंड द कॉमन डिफरेंस, आपको डी पता लगाना है और कुछ नहीं करना है। चलो अब जो ये स्टेटमेंट दिया है इसका मैथमेटिकल मीनिंग क्या होगा? सेवनटीन्थ टर्म मतलब ए सेवनटीन, ठीक है, एक्सीड्स मतलब ज्यादा है किससे? टेंथ टर्म से, कितनी? सात ज्यादा है। अब अगर वो ज्यादा है इसका मतलब साफ है कि दोनों को जब आप माइनस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? जितना ज्यादा है उतना उतना मिलेगा, दैट इज सेवन। भाई ये सेवन ज्यादा थी तो माइनस माइनस करने पे सेवन ही ज्यादा मिलेगा ना। अब यहां देखो सेवनटीन का हो जाएगा ए प्लस सिक्सटीन डी, आपको अच्छे से पता है, इसको मैं एक ब्रैकेट में बंद कर रहा हूं, minus of A plus ten D मतलब यहां पे हो जाएगा ए प्लस नाइन डी, इसको भी एक ब्रैकेट में बंद किया हमने, और ऐसा करने पे आंसर आएगा यहाँ पे सेवन। अब आप इसको सॉल्व करने के लिए ब्रैकेट ओपन कर सकते हैं, तो सोलह D minus A minus nine D is equal to seven, एक ए पॉजिटिव एक ए नेगेटिव, दोनों हो जाएंगे कैंसल, तो क्या बचेगा सर? सोलह डी में से नाइन डी माइनस करेंगे तो बचेगा सेवन, सोलह में से नौ माइनस किया तो सात बचेगा, seven D is equal to seven, D की वैल्यू आएगी seven upon seven that is equal to one. क्या बोला आपने? डी की वैल्यू है वन। सवाल ने क्या बोला था? केवल कॉमन डिफरेंस बता दो, हमने वो बता दिया, बाकी पूरी मेहनत हमारी नहीं है। तो हम क्या करेंगे, स्क्रीन को करेंगे क्लियर, डी की वैल्यू निकल के आ गई, उतना हमारा काम था। सबसे इंपॉर्टेंट क्या था यहाँ पे, जो ओपनिंग स्टेटमेंट दिया है वो 17 term exceed the 10th term by 7, उसको समझ पाना और यूज कर पाना, ये हमारे लिए यहाँ पे लर्निंग वाला पार्ट था। बाकी कॉमन डिफरेंस निकालना तो हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है कि नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां सवाल क्या बोल रहा है, which term of the AP, which term मतलब कौन सी टर्म बोल रहा है आपसे, ठीक है, मतलब क्या पूछ रहा है आपसे वो बेसिकली पोजीशन पूछ रहा है, ठीक है। तो विच टर्म मतलब पोजीशन आपको पता लगानी है ऑफ AP, आपको यहां पे एपी दी गई है, will be 132 more than 54th term, ठीक है। देखो इसका मैथमेटिकल मीनिंग क्या हुआ, पहली बात तो एक एपी दी गई है जो कि हम यहां पे लिख रहे हैं कि एपी है हमारी तीन, पंद्रह, सत्ताईस, उनचालीस एंड सो ऑन, ठीक है। आप यहां पे लिख दो गिवन, गिवन क्या क्या है, ये एपी है जहां पे आपको मिल रहा है A equal to three, D equal to twelve. अब जो गणित है सवाल में वो क्या कह रहा है कि देखो फिफ्टी फोर्थ टर्म जो है वो आपको ध्यान रखनी है कि फिफ्टी फोर्थ टर्म के बारे में चर्चा हो रही है। तो ये आ गई फिफ्टी फोर्थ टर्म, तो फिफ्टी फोर्थ टर्म से 132 मोर मतलब 132 132 ज्यादा, 132 प्लस, ठीक है, एक टर्म है, ठीक है, अब वो टर्म कौन सी है वो आपको बतानी है। तो जो जिसके बारे में कुछ पता ना हो, अननोन हो, उसे आप क्या कहते हैं? हमेशा ए एन कहते हैं। क्या आपको स्टेटमेंट का या सवाल का ये मैथमेटिकल रूपांतरण अर्थात मैथमेटिकल वर्जन समझ में आया? नहीं, एक बार दोबारा समझें। देखो क्या कह रहा है आपसे कि कौन सी टर्म है, which term, कौन सी पोजीशन पे लाई करने वाली टर्म है इस AP की, जो कि इसी AP की फिफ्टी फोर्थ टर्म से 132 132 मोर है। तो ये रहा मोर के लिए प्लस, ये रहा 132 क्योंकि उतनी ज्यादा है, किससे? फिफ्टी फोर्थ टर्म से। कौन है वही तो पता लगाना है, तो जब पता नहीं है तो क्या लिखोगे? ए एन ही तो लिखोगे, है कि नहीं? चलो अब यहां देखो, आप जब इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, यहां पे आपके पास सबसे पहले A54 आना चाहिए। तो A54 निकालने के लिए आपको करना पड़ेगा A plus fifty three D, ठीक है। चाहिए तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे using formula A A N equal to A plus N minus one into D, ठीक है। पर अगर यहाँ पे आप डायरेक्टली करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आगे जब मैं ए एन लिखूंगा तब तो पक्का मैं फॉर्मूला यूज करूंगा ही, ठीक है। तो ए फिफ्टी फोर कैसे निकालेंगे? तो सर ए फिफ्टी फोर निकालने का सिंपल फंडा है, ए की जगह आ जाएगा थ्री, यहां आ जाएगा फिफ्टी थ्री इंटू ट्वेल्व, ठीक है। इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा ए फिफ्टी फोर की वैल्यू के आसपास का एक आंसर, जिसमें प्लस थ्री करने पे फाइनल उत्तर आएगा 530। सर ये कैसे आया? 100, देखो 12 से मल्टीप्लाई करना है, तो मेरा विचार क्या है, पहले एक बार 10 से मल्टीप्लाई कर दो तो 530 हो जाएगा, फिर दो बार 53 ऐड कर दो, ये हो गया 12 बार, तीन और तीन छह, पांच और पांच दस, तीन तेरह, पांच और एक छह, सिक्स थर्टी सिक्स, ठीक है। और साथ में क्या प्लस कर रहे हो? साथ में प्लस कर रहे हो थ्री, ताकि पूरी फिफ्टी फोर्थ टर्म आ जाए। तो ए फिफ्टी फोर होगी आपके पास कितनी? 639। क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। अब अगर ए फिफ्टी फोर आ गई तो क्या हम ए एन निकाल सकते हैं? तो आप लिखोगे देयरफॉर, ठीक है, A N would be equal to 639 plus 132। ये आपको एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं क्योंकि सर ए एन जो है उसको लिखा ही ऐसे है कि फिफ्टी फोर्थ टर्म से 132 ज्यादा, तो पहले फिफ्टी फोर्थ निकाली, अब उसमें 132 ऐड कर रहे हैं। तो आप निकालोगे यहाँ पे तो 9 और 2 11 हो जाएगा, 3 और 3 6 1 7, क्योंकि कैरी होगा 11 का, और 6 और 3 1, 6 और 1 7, तो 771 आएगा यहाँ पे आपका आंसर। ये ए एन मिल गया आपको, लेकिन अभी भी इसमें क्या अननोन है, इसकी पोजीशन। तो जब तक पूरी चीजें मालूम ना हो तब तक हम कुछ भी खत्म नहीं करते। अब ए एन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, एन की वैल्यू पता लगानी पड़ेगी ए एन से, बिकॉज वही हमें पोजीशन बताएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यूज करेंगे किसका सर, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला का, that is A N equals to A plus N minus one into D. A N की जगह आ जाएगा सेवन सेवेंटी वन, ए की जगह पे आ जाएगा थ्री, एन माइनस वन रहेगा एज इट इज क्योंकि आपको एन पता नहीं है, और डी की वैल्यू आएगी बारह। ये सेवन सेवेंटी वन से कितना माइनस होगा, थ्री माइनस होगा, और यहां पे हो जाएगा n minus one into twelve, ठीक है। यहां पे आप करेंगे seven sixty eight whole divide by twelve is equal to n minus one. अब जब आप डिवाइड करेंगे ट्वेल्व सिक्स होता है सेवेंटी टू, फोर्टी एट बचेगा, ट्वेल्व फोर होता है फोर्टी एट, तो सिक्सटी फोर आया एन माइनस वन, सिक्सटी फाइव आ जाएगी एन की वैल्यू। क्या आपको ये समझ में आया? मतलब जो सिक्सटी फिफ्थ टर्म है, पैंसठवीं पोजीशन पे जो टर्म है वो फिफ्टी फोर्थ पोजीशन वाली टर्म से वन थर्टी टू ज्यादा है। ये हमारा इस सवाल का सारांश है। समझ में आया? इस सवाल की समरी है। चलिए तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, आप करेंगे स्क्रीन को क्लियर एकदम बढ़िया साफ। और अगला प्रश्न है सवाल नंबर बारह, जो क्या बोल रहा है आपसे, दो एपी है, ठीक है। अब तक हम लोग एक ही एपी से खेल रहे थे, पहली बार दो एपी यहां पे आ रही हैं। Have the same common difference, दोनों का कॉमन डिफरेंस सेम है, ठीक है। The difference between their hundred term is hundred, what is the difference between their thousand terms, ठीक है। चलिए दो एपी है, एक हो जाएगी आपकी एपी वन, ठीक है, दूसरी हो जाएगी आपकी एपी टू, ठीक है। अब दोनों का कुछ ना कुछ स्टार्टिंग पॉइंट होगा, तो इसका हमने लिख लिया यहां पे एपी वन का कितना सर, आप ए लिख लीजिए, ठीक है, और यहां पे आप लिख लीजिए, एक काम करिए पी, क्या फर्क पड़ता है, स्टार्टिंग पॉइंट कुछ भी हो, ठीक है। दो एपी है लेकिन कॉमन डिफरेंस सेम है, मतलब इसके बाद जो सेकेंड टर्म आएगी वो हो जाएगी ए प्लस डी, ठीक है, और इसकी जो सेकेंड टर्म आएगी वो भी होगी पी प्लस डी, क्योंकि कॉमन डिफरेंस सेम है, मतलब दोनों के बीच का गैप सेम है, तो वो जो डी है वो वही रहेगा। कॉमन डिफरेंस सेम होने का मतलब है मैंने मान लिया है कि दोनों का कॉमन डिफरेंस है डी, तो तरीका तो वही है ना। अब इसके बाद जो अगली टर्म आएगी वो क्या होगी, तो वो होगी ए प्लस टू डी, इन जनाब की होगी पी प्लस टू डी, ठीक है। अब इसी तरीके से पूरा सिलसिला चलेगा, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। अब सोचने वाली बात यह है, सवाल कह रहा है कि दोनों के हंड्रेड टर्म का डिफरेंस Between the hundred term is hundred, अर्थात पहली वाली एपी की जो एपी वन है उसका हंड्रेड टर्म हो गया ए हंड्रेड, ठीक है, और इसमें से आप माइनस कर रहे हैं, डिफरेंस निकाल रहे हैं किसका, दूसरी एपी का, उसका हंड्रेड टर्म होगा ए हंड्रेड। ये दिक्कत तो नहीं है किसी को? क्या बोला मैंने, पहली वाली टर्म जो एपी थी, पहली वाली जो एपी है उसका हंड्रेड टर्म हो गया ए हंड्रेड, मैंने लाल रंग से लिखा है अलग से दिखाने के लिए, दूसरी वाली का हो जाएगा ब्लैक कलर से लिखा है जो हमने ए हंड्रेड, ठीक है। अगर आप इसको अलग अलग दिखाना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक को लिख दो कैपिटल ए, ठीक है, और दूसरे को लिख दो स्मॉल ए, तो उससे भी आपका काम बन जाएगा, उससे भी अलग अलग दिख जाएंगे, ठीक है। चलिए, और यहां पे दोनों को माइनस करने पे कितना आ रहा है, इज इक्वल टू हंड्रेड। अब ये आपको हंड्रेड टर्म निकालना आता है। पहली वाली एपी के हंड्रेड टर्म होगी ए प्लस नाइनटी नाइन डी, ठीक है, माइनस दूसरी वाली के हंड्रेड टर्म क्या होगी, माइनस करने पे आएगी सर वो कितना आएगा, तो ए की जगह आ जाएगा पी, क्योंकि यहां पी से स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा पी प्लस कितना नाइनटी नाइन डी। अब एक काम करो ना, जब आपने यहाँ पे भी पी ही लिखा है तो इसको भी पी हंड्रेड लिख दो भैया, सेकंड एपी पी से चल रही है, फर्स्ट वाली ए से चल रही है। अब ठीक है, क्लियर हो गया, थोड़ा सा बेटर है अंडरस्टैंडिंग के मामले में। चलिए इसको मैं और अच्छे से लिख देता हूं, नाइनटी नाइन डी, और ये सब क्या हो रहा है, इक्वल टू कितना, इक्वल टू है हंड्रेड। अब यहां देखना, ए प्लस, इसको अगर हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो यहां हमें मिलेगा कितना, A plus ninety nine D minus P minus ninety nine D. चलिए इसका भी अगर मैं रंग अलग लिख दूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, तो यहां पे हम लगाएंगे सबसे पहले माइनस साइन, उसके बाद आएगा कितना माइनस पी, फिर आ जाएगा एक और माइनस कितना नाइनटी नाइन डी, ठीक है, इज इक्वल टू हंड्रेड। अब देखो निन्यानवे निन्यानवे एक जैसे, दोनों का कॉमन डिफरेंस सेम है, मतलब डी की वैल्यू बराबर। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि निन्यानवे डी ये वाला जो लाल से है और ये जो काला वाला है ये दोनों सेम ही है और कैंसिल हो जाएंगे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव बिल्कुल हो जाएंगे सर, क्योंकि कॉमन डिफरेंस की वैल्यू सेम है, डी दोनों जगह सेम है और दोनों का जो कोएफिशिएंट है वो भी 99 है। इसका क्लियर मतलब है कि ये दोनों सेम ही चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उनको कैंसिल किया जा सकता है क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। तो यहां से कहानी का सार क्या निकला कि a minus P is equal to hundred, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और ये बहुत काम आएगा। अब देखो क्या बोल रहा है, what is the difference between their thousand terms. तो पहले थाउजेंड टर्म निकालनी पड़ेगी, तो वो हो जाएगा भैया देखो थाउजेंड टर्म मतलब ए थाउजेंड और बीच में आ जाएगा माइनस, सेकंड वाली एपी में क्या है, पी से हो रहा है ना, तो पी थाउजेंड ठीक है, और इन दोनों को माइनस करने पे कितना आएगा ये आपने बताना है। चलो ए थाउजेंड को लिखेंगे कैसे? <clears throat> तो सर अगर हम ए एन का फॉर्मूला यूज करें तो ये हो जाएगा A plus nine ninety nine D, ठीक है, उसके बाद हो जाएगा यहां पे माइनस पी थाउजेंड, मतलब कितना हो जाएगा सर, तो हो जाएगा P plus nine ninety nine D, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। आपने क्या किया, आपने basic formula of A N equals to A plus N minus one D use करते हुए दोनों वैल्यूज को ओपन अप किया, ठीक है। अब वो क्योंकि माइनस साइन के साथ है आगे तो मैं ब्रैकेट लगा देता हूं ताकि मुझसे कोई गलती ना हो जाए, और इक्वल टू क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अब अगर आप इसको सॉल्व करेंगे, थोड़ा ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो A plus nine ninety nine D, उसके बाद आएगा यहां पे माइनस, आप क्या लिखेंगे, पी भी हो जाएगा नेगेटिव, तो minus P minus nine ninety nine D, D is equal to कितना, ये आपने पता लगाना है। और जैसा कि हमने अब तक ऑब्जर्व किया है 999D और ये वाला 999D भी कैंसिल हो जाएंगे because D की वैल्यू सेम है और अंदर के अगर जो उनके कोएफिशिएंट है 999 वो भी दोनों में सेम है, तो मतलब वैल्यू बराबर ही आएगी। तो कुल मिला के कहानी के सार में क्या बच गया कि a minus P is the answer for a thousand minus P thousand. मैं क्या कह रहा हूं कि a thousand minus P thousand would end up being equal to a minus P, क्योंकि इसको जितना मैंने सिंप्लीफाई किया लास्ट में वो a minus P तक पहुंच गया। और कोइंसिडेंटली या लकीली कह ले हमारे पास a minus P की वैल्यू पहले से है, कितनी है सर, वो है थाउजेंड के बराबर, तो बस उसको यूज करेंगे और सॉल्व करेंगे तो a thousand minus P thousand would be equal to hundred. मतलब अगर कॉमन डिफरेंस सेम है तो जितना गैप हंड्रेड टर्म में आया उतना ही गैप थाउजेंड टर्म में भी आएगा। क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। कितना गैप आया? हंड्रेड आया था हंड्रेड टर्म्स में, तो थाउजेंड टर्म्स में भी हंड्रेड ही आएगा। कुछ लोग क्या करते हैं, देखो अब यहाँ पे ये सवाल तो हमने समाप्त कर लिया, अगर आपको इसको देखना है तो दो मिनट और देख लीजिए, आराम से चेक कर लीजिए। कुछ लोग क्या समझते हैं देखो कि हंड्रेड टर्म में गैप कितना है, हंड्रेड है, तो थाउजेंड टर्म में गैप कितना होगा, थाउजेंड। ये लॉजिक थोड़ा सा गलत चले जाता है, तो मेरा आपसे अनुरोध है ऐसा बिना सोचे समझे अपना जवाब ना मार्क करें, बेहतर है कि पहले एक बार सॉल्व कर ले, समझ लें। एक बार सॉल्व करने समझने के बाद जैसे आपको यहाँ पे दिख गया कि अच्छा ऐसा गैप है तो हंड्रेड ही रहेगा, तो आप अपना जवाब आसानी से मार्क कर पाएंगे, ठीक है। तो रैंडम गेसिंग ना करें, उससे आपको ही नुकसान होगा। थर्टींथ क्वेश्चन है, how many three digit numbers are divisible by seven. Seven से डिवाइड होने वाले कितने थ्री डिजिट नंबर हैं?
अब देखो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस सवाल को अप्रोच करने के लिए सबसे पहले आपको थोड़ा नैरो डाउन करना पड़ेगा अपने नंबर्स को। संसार में थ्री डिजिट नंबर शुरू होते हैं हंड्रेड से, ठीक है, और खत्म होते हैं 999 पे। अब इनमें से कितने हैं जो सेवन से डिविजिबल हैं, आपको वो पता लगाना है, ठीक है। अब देखो सेवन से डिविजिबल होंगे मतलब ऑब्वियस सी बात है कि जब आप इन नंबर्स को सोचेंगे, आप भले ही थ्री डिजिट की जगह पहले टू डिजिट वाले सोच लो, ठीक है। एग्जाम्पल हो गया 14, 21, 28, 35, 42, 49, एक पैटर्न बन रहा है और सबके बीच में गैप कितना है, सेवन है। मतलब ये तो क्लियर है कि जो भी थ्री डिजिट नंबर होंगे जो सेवन से डिविजिबल होंगे वो पक्का एक AP फॉर्म करेंगे। मतलब इस सवाल में हम AP का कॉन्सेप्ट यूज करते हुए आसानी से अपने सवाल का जवाब दे देंगे। कितने पता लगाने हैं, क्वांटिटी पता लगानी है, तो बेसिकली अगर हम लास्ट वाले की पोजीशन पता लगा लें तो हमें क्वांटिटी मालूम चल जाएगी। लेकिन ये कहानी शुरू कैसे होगी, which would be the first number, वो कैसे पता लगाएंगे, तो वो देखो भाई मैं क्या करता हूं, मैं सौ को ही मान लेता हूं कि सेवन से डिविजिबल है, नहीं होगा तो कुछ ना कुछ हेल्प तो कर देगा। सेवन वन जा सेवन थर्टी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, कितना बचा टू, टू रिमाइंडर। मतलब हंड्रेड तो सेवन से डिविजिबल नहीं है, लेकिन हंड्रेड का क्लोज जो डिविजिबल है वो है, देखो रिमाइंडर बच रहा है टू। आपने ये भी पढ़ा है कि रिमाइंडर अगर हटा दोगे तो नंबर डिविजिबल बन जाएगा, तो मैं हंड्रेड में से अगर टू हटा दूंगा तो मुझे मिलेगा नाइनटी एट। लेकिन 98 थ्री डिजिट नंबर नहीं है तो वो हमारे सवाल का उत्तर नहीं बन सकता। लेकिन 98 हमारे सवाल की पहली संख्या हमें हेल्प कर देगा बताने में। कैसे सर? देखो सेवन का टेबल फॉलो करना है तो 98 में यदि मैं सेवन जोड़ दूं, जो कि आया वैसे 100 माइनस टू करने पर, तो मुझे 105 मिलेगा। ये 105 पहली संख्या है जो कि थ्री डिजिट है और सेवन से डिविजिबल है। क्या आपको ये समझ में आया हमने क्या किया? हमने भैया डिविजिबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है वही यूज किया कि 100 को 7 से डिवाइड किया, आपको एक रिमाइंडर संख्या मिली, आपने वो संख्या माइनस की तो आपको मालूम चल गया कि कौन सा नंबर है जो कि डिविजिबल है नजदीकी। हालांकि था वो टू डिजिट, पर उसने हमें हमारे गंतव्य स्थान तक पहुंचा दिया कि जनाब 100 नहीं वो 105 है जो कि 7 से डिविजिबल है। तो आप लिखोगे 105, ये फर्स्ट नंबर है। इसके बाद 7 का ही टेबल चलना है तो प्लस सेवन करते जाओ तो आपको मिलेगा फिर 112, फिर मिलेगा 119 एंड सो ऑन टिल। अब आपको हाउ मेनी पता करने हैं तो मतलब लास्ट वाला भी पता होना चाहिए, तभी तो गिनती करके संख्या बता पाओगे। तो लास्ट वाला भी पता लगाने के लिए यही ट्रिक फॉलो करेंगे कि 999 को 7 से डिवाइड कर दो, हो गया तो यही उत्तर, नहीं हुआ तो ये उत्तर के पास पहुंचा देगा। सेवन वन जा सेवन, नौ में से सात गया दो, उनतीस। आप करोगे यहां पे सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, नाइनटीन, कितना बचा सर यहाँ पे बचा सेवन टू जा फोर्टीन, तो बचेगा पांच, रिमाइंडर पांच है, आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा 994। तो जो सबसे बड़ा नंबर है जो कि सेवन से डिविजिबल होगा, थ्री डिजिट नंबर, वो हो जाएगा 994। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। रिमाइंडर कितना बच रहा है, पांच बच रहा है, तो आप 994 पे जाएंगे। ठीक है, अब अगर आप देखें तो भैया थाउजेंड डिविजिबल है क्या, नहीं है। एक हज़ार एक डिविजिबल है क्या, चेक करना आप बिल्कुल बैठ के, हमें उस बात से कोई आपत्ति नहीं है। नाइन नाइनटी नाइन प्लस सेवन कर, नहीं, नाइन नाइनटी फोर प्लस सेवन करोगे वन जीरो जीरो वन आएगा, विच इज डिविजिबल. अच्छा एक बात बताओ, यहां पे हमें देखने को मिला कि सेवन इंटू वन फोर्टी टू करने पे नाइन नाइनटी फोर आता है, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि कितने नंबर डिविजिबल होंगे, तो वन फोर्टी टू नंबर डिविजिबल होंगे, क्योंकि भाई सेवन से वन फोर्टी टू मल्टीप्लाई करने पे आता है नाइन नाइनटी फोर, मतलब नाइन नाइनटी फोर कौन सी पोजीशन पे है, वन फोर्टी सेकेंड पोजीशन पे है। लेकिन सबसे बड़ी गलती यहां पे क्या हो जाएगी, ये गलत क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये कहां से स्टार्ट कर रहा है, सेवन वन जा सेवन से स्टार्ट करेगा, लेकिन आपको स्टार्ट कहां से करना है, एक सौ पांच से। तो स्टार्टिंग पॉइंट अलग होने की वजह से आपको दोबारा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। इतने मूर्ख भी नहीं है ना सवाल बनाने वाले कि इतना आसान सवाल दे देंगे। चलो ए की वैल्यू एक सौ पांच, डी की वैल्यू सेवन, ए एन आ गया कितना, ए एन आ गया नाइन नाइनटी फोर। ए एन क्यों लिखा, क्योंकि इसकी संख्या पता है नाइन नाइनटी फोर है, वैल्यू पता है, लेकिन इसकी पोजीशन नहीं पता है, और पोजीशन नहीं पता हो तो हम नहीं लिख सकते। एन की वैल्यू अज्ञात, क्या यूज करोगे, using a n is equal to a plus n minus one into d. ठीक है, अब देखो यहाँ पे बोर्ड में अगर एग्जाम में सवाल आता है तो क्या करोगे, सबसे पहले आप लिखोगे three digit numbers in our number system start from hundred and end at nine ninety nine। ठीक है, now numbers divisible by seven would be one zero five, one one two, one one nine and so on till nine ninety four. Clearly एक सेंटेंस यहाँ पे आपको लिखना है इसके जस्ट बाद कि clearly they form an AP, ये एक AP फॉर्म कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हम AP के सारे कॉन्सेप्ट को यूज कर सकते हैं। क्या लिखोगे एक लाइन इसके बाद कि clearly they form an AP। ठीक है, चलो ए एन की जगह लिख दोगे 994, ए की जगह आएगा 105, n माइनस वन की जगह आपको n पता लगाना है तो एज इट इज, d की जगह आ जाएगा 7, 105 हो जाएगा माइनस, तो 994 माइनस एक सौ पांच is equal to n minus one into seven. चौदह में से पांच गया तो नौ बचेगा, है ना। उसके बाद आठ में से शून्य गया तो आठ बचेगा, नौ में से एक गया तो आठ बचेगा। Eight eighty nine is equal to n minus one into seven. Seven यहाँ मल्टीप्लीकेशन में है, साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में आ जाएगा। आप क्या लिखोगे यहाँ पे कि eight eighty nine whole divide by seven Is equal to n minus one. चलिए सेवन कितने जा, सेवन वन जा सेवन, बचा कितना अट्ठारह, सेवन फोर जा ट्वेंटी, कितना अट्ठारह बचा तो सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है, कितना बोला आपने, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टी नाइन बचा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो one forty seven is n minus one, तो one twenty eight is the value of n. That is ऐसे एक सौ अट्ठाईस, ऐसे एक सौ अट्ठाईस थ्री डिजिट नंबर्स हैं जो कि सेवन से डिविजिबल हैं, ठीक है। और जो हम पहले लिख रहे थे 142, उसमें डिफरेंस क्यों आया, क्योंकि 7, 14, 21, 28 एक्सेट्रा वो सब भी उन 142 में काउंट हो रहे थे जो कि यहाँ पे काउंट नहीं होने चाहिए, इसलिए 128 आंसर आया। थोड़ा कम आया क्योंकि वो सारे नंबर्स अलग थे, ठीक है, उनको हम काउंट शामिल नहीं करेंगे इस पूरे समस्या में और उसके समाधान में। चलिए ये हो गया आपका सवाल समाप्त, एन की वैल्यू आ गई 28, क्वेश्चन नंबर 13 भी समाप्त। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है how many multiples of 4 lie between 10 and 250, ठीक है। तो आप शुरू कहां से करेंगे कहानी, कहानी शुरू होगी 10 से और खत्म होगी 250 पे, ठीक है। अब 10 के पास वाला सबसे छोटा मल्टीपल ऑफ 4, तो एक तो 8 है लेकिन वो क्या है 10 से छोटा है, आपको बिटवीन बोला मतलब 10 से बड़ा और 250 से छोटा, तो आप यूज करोगे सबसे पहले आएगा आपके पास 12, ठीक है, फिर आएगा 16, फिर आएगा 20 and so on. Multiples of 4 बोला है, खत्म कहां पे होगा, 250 है क्या मल्टीपल ऑफ 4, तो चेक करो एक बार 4 से डिवाइड करके, 4 6 24 नहीं है, उससे थोड़ा कम, तो 248 होगा मेरे हिसाब से, 4 6 24, 4 2 8, जी हाँ बिल्कुल, ये आपकी एक क्या बन रही है, एपी बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कहोगे क्या लिखोगे आप, आप लिखोगे क्लियरली, जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, पिछले सेंटेंस में भी मैंने बोला था, पिछले सवाल में, clearly they form an AP. और ऐसा क्यों लिख रहे हैं हम, ये हम बता रहे हैं सवाल पूछने वाले को कि ये एपी बना रहे हैं, इसलिए इसमें एपी के सारे कॉन्सेप्ट हमारे पास लगाने के पूरा पूरा अधिकार है। ए की वैल्यू 12, डी की वैल्यू 4, ए एन है आपका 248, आपको बतानी है उनकी संख्या, तो एन हो जाएगा अननोन, अननोन है इसलिए ए एन यूज कर रहे हैं। ए एन का फॉर्मूला कहता है कि A N is equal to A plus N minus one into D. A की जगह, ए एन की जगह आ जाएगा 248, ठीक है, ए की जगह आ जाएगा 12 plus N minus one as it is, D की जगह आ जाएगा 4। ये जो 12 पॉजिटिव है साइड चेंज करके आएगा तो नेगेटिव, 248 माइनस 12 हो जाएगा, is equal to N minus one into फोर। चलिए 248 में से 12 माइनस किया तो ये हो जाएगा 236 is equal to n minus one into four. ये जो फोर मल्टीप्लीकेशन में उस तरफ साइड चेंज करेगा तो डिवीजन, बहुत बढ़िया। तो 236 में से 4 आपने करना है डिवाइड, तब आपको मिलेगा n minus one. Four five ज़ा ट्वेंटी, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो आपका जवाब आएगा fifty nine is the value of n। n minus one हो गया सिक्सटी, तो साठ is the value of n। चलिए, मतलब ऐसे साठ नंबर्स हैं जो कि दस से बड़े हैं और ढाई सौ से छोटे हैं, लेकिन मल्टीपल ऑफ फोर हैं। कई जगह लिखा होता है मल्टीपल, कई जगह लिखा होता है डिविजिबल बाय, बात बराबर ही होती है, कॉन्सेप्ट वही लगता है, ठीक है। बस लिखने का तरीका, शब्दावली में फर्क हो जाता है, बाकी कुछ खास डिफरेंस नहीं है। और आई थिंक आपको क्लियर भी होगा, बट फिर भी मैंने एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपको बता दिया कि डरना नहीं है उससे, ठीक है। अब देखो पंद्रहवां सवाल आपके समक्ष आ चुका है जो बोल रहा है आपसे for what value of n, n की किस वैल्यू के लिए are the nth terms of AP, दो एपी दिए हैं 63, 65, 67 और 3 10 17 इक्वल, ठीक है। किस एपी में ऐसा होगा कि इन दोनों की वो जो कौन सी टर्म है, for what value of n are the nth terms equal, ठीक है। चलो सवाल दिखने में खतरनाक, कई बार कंफ्यूजिंग भी लगता है कि करना क्या है बेसिकली। तो अगर मैं आपको पूरा पूरा बताऊं तो वो बोल रहा है कि इन दोनों एपी में कोई एक टर्म ऐसी है जो कि बराबर है, मतलब दोनों एपी का पार्ट है, आपको बताना है वो कौन सी टर्म है, ठीक है। चलो अब यहां पे देखते हैं, तो एपी वन जो है आपकी उसकी वैल्यू है तिरसठ, पैंसठ, sixty seven and so on. अब जल्दी से मुझे इसका ए बता दो, ए की वैल्यू तिरसठ, डी की वैल्यू है टू और ए एन हो जाएगा यहां पे a plus n minus one into d use करके एक पर्टिकुलर वैल्यू तो मिलेगी। तो मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि देखो पूरा मामला किसका है, <clears throat> nth term का है, तो भाई nth term जब निकालनी है तो पहले ही निकाल लो, ठीक है। तो यहां से मिलेगा आपको a n is equal to a की जगह तिरसठ plus n minus one into d की जगह पे आ जाएगा टू। चाहिए तो आप ब्रैकेट ओपन कर लीजिए, तो आपको मिलेगा ए एन इक्वल टू तिरसठ plus two n minus two, तो ए एन हो जाएगा इकसठ प्लस टू एन। <clears throat> कोई दिक्कत नहीं सर। इसके बाद <clears throat> जो दूसरी एपी है जिसको हम अलग रंग से हाईलाइट करेंगे, ठीक है, वो क्या बोल रही है, वो उसमें है भैया ए पी टू लिख दिया है मैंने यहाँ पे क्योंकि दूसरी एपी है। उसमें शुरू हो रहा है तीन, फिर दस, फिर सत्रह एंड सो ऑन। अगर आपके दिमाग में आ रहा है कि भैया सर ये तिरसठ से शुरू हो रही है, ये कहाँ तीन से, तो मेरे भाई उसका गैप देखो दस दस का है कि जनाब दो दो पे कूद रहे हैं, तो गैप ज्यादा है तो मतलब वो जल्दी कवर कर लेगा ना, पहुंच जाएगा, टेंशन मत लो तुम। ए की वैल्यू आ गई तीन, D की वैल्यू है सेवन, कहानी किस पे टिकी है, ए एन पे, तो ए एन हो जाएगा तीन plus n minus one into d that is seven. अब सेवन को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो three plus seven n minus seven, कुल मिला के आपको मिलेगा सेवन एन माइनस फोर। अब देखो सवाल क्या कह रहा है कि nth टर्म्स आर इक्वल, तो दोनों की nth टर्म्स इक्वल हैं। दोनों की nth टर्म्स इक्वल होने का तात्पर्य इकसठ plus two n would be equal to seven n minus four. भाई nth term बराबर है तो उसको अगर हम मैथमेटिकल लिखें तो ऐसे ही लिखेंगे भैया सिक्स सिक्सटी वन इसका nth term और उसका nth term बराबर। अब आप यहां पे कर रहे हैं भैया सिक्सटी वन प्लस फोर, क्योंकि ये जो माइनस है साइड चेंज करेगा तो प्लस हो जाएगा seven n minus two n, ठीक है, माइनस फोर यहां आएगा प्लस टू एन वहां जाएगा माइनस इकसठ और चार हो जाएगा कितना सर, इकसठ और चार हो जाएगा पैंसठ और seven n minus two n हो जाएगा फाइव एन, ठीक है। आप सॉल्व करेंगे तो 65 divide by five is the value of n, 13 is the value of n। क्या कोई शंका, कोई समस्या, कोई परेशानी? नहीं सर, मतलब दोनों AP की थर्टींथ टर्म बराबर होंगी। उस AP की थर्टींथ टर्म और इस AP की थर्टींथ टर्म एब्सोल्युटली इक्वल होंगे। आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं, ठीक है। उसकी थर्टीन टर्म कितनी आएगी, तो सर थर्टीन टर्म निकालने के लिए करना पड़ेगा ए प्लस ट्वेल्व डी, वहां हो जाएगा थ्री प्लस ट्वेल्व सेवन से कितना होता है seven two eighty four, eighty four plus three हो जाएगा एटी सेवन, ठीक है। यहां पे आप चेक करेंगे तो a plus twelve d twelve two से twenty four, sixty three plus twenty four कितना हो जाएगा, चार तीन सात छह और दो आठ, बिल्कुल ठीक, एटी सेवन दोनों ही केस में आ रहा है। तो मतलब दोनों ही AP की थर्टींथ टर्म होगी जो कि बराबर होगी। For what value of n, for value of n being thirteen the nth term of two APs would be equal. जो मैंने हिंदी में समझाया उसे अंग्रेजी में चिपकाया कि थर्टींथ टर्म जो होगी इस AP की वो दोनों ही, इन दोनों AP की थर्टीन टर्म एक दूसरे के बराबर होंगे। चलिए यहां हम करेंगे स्क्रीन क्लियर। सवाल नंबर पंद्रह निपट गया हमारा। सवाल नंबर सोलह, sixteen, determine the AP whose third term is sixteen. क्या दिया है आपको कि थर्ड टर्म है सिक्सटीन और सेवेंथ टर्म, देखो डायरेक्टली नहीं दिया, क्या दिया है, seventh term exceeds fifth term by twelve, और आपको वो AP बतानी है जिसमें ये पूरी घटनाक्रम हो रहा है। चलिए अगर हम लिखें इसको मैथमेटिकल टर्म्स में तो क्या बोलेगा, थर्ड टर्म का मतलब हो गया भैया गिवन में आप लिख दोगे क्लियरली थर्ड टर्म मतलब A three is equal to sixteen, और क्या बोल रहा है सेवनटीन्थ टर्म, नहीं sorry only seventh term not seventeenth, seventh term exceeds fifth term by 12। What do you mean by seventh term exceed the sixth term by 12, fifth term by 12? कि सेवेंथ टर्म फिफ्थ टर्म से 12 ज्यादा है, तो जब दोनों को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 12 आएगा। क्लियरली समझ में आ गया लिखने का तरीका। किस लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं कि seventy, seventh term is fifth term plus 12, क्योंकि एक्सीड कर रहा है 12 से, मतलब 12 से ज्यादा है, तो प्लस 12 करोगे तो वो मिल जाएगा। तरीका अलग अलग है लिखने का, लेकिन कॉन्सेप्ट तो वही लगता है। अब ए सेवन हो जाएगा A plus six D minus यहां हो जाएगा A plus four D is equal to twelve. A से ए हो जाएगा माइनस, तो A plus six D minus A minus four D. एक ए पॉजिटिव एक ए नेगेटिव, छह और चार दोनों को माइनस करेंगे टू डी बचेगा। डी की वैल्यू आएगी बारह बटे दो मतलब छह, ठीक है। ए माइनस ए कैंसिल, छह में से चार गया तो दो बचेगा। डायरेक्ट हमने कैलकुलेशन कर दिया, डी की वैल्यू आ गई कितनी, सिक्स। अब अगर डी की वैल्यू आ गई है तो लेकिन आपको ए भी चाहिए, वो कौन हेल्प करेगा, तो भैया दिया तो है थर्ड टर्म, उसका काम ही क्या है अगर वो ये नहीं कर रहा है, तो थर्ड टर्म होगा ए थ्री हो जाएगा ए प्लस टू डी, है ना। तो ए थ्री is sixteen, ए की जगह आपको पता लगानी है, टू इंटू हो जाएगा सिक्स, क्योंकि डी की वैल्यू है सिक्स। सोलह माइनस बारह करेंगे हम, क्योंकि छह दूनी होता है बारह, पॉजिटिव है उस तरफ, साइड चेंज करेगा इस तरफ आएगा तो नेगेटिव बन जाएगा, तो आपको मिलेगा सोलह में से बारह माइनस मतलब चार, ए की वैल्यू आ गई चार। अब इसके बाद अगर कोई आपसे एपी निकालने को बोल दे तो वो तो आप हंसते खेलते निकाल देंगे कि चार दस, क्योंकि छह का गैप है, सोलह, उसके बाद फिर बाईस एंड सो ऑन, ठीक है। अब चाहें तो और भी आप लिख सकते हैं, दस तक लिखें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ एग्जाम में समय का ध्यान रखना है, कहीं समय ज्यादा ना वेस्ट कर दो। तीन चार टर्म काफी होते हैं वैसे तो, उतने लिख के आगे बढ़ सकते हो। ये थोड़ा सा हम कलाकारी कर रहे थे, एग्जैक्ट मिडिल में डॉट लगाने का प्रयास, लेकिन थोड़ा ऊपर नीचे हो गया। चलिए, लेकिन आपके प्रोत्साहन के लिए शुक्रिया। यहाँ पे सिक्सटींथ क्वेश्चन हो गया हमारा समाप्त। आसान प्रश्न था एज कंपेयर टू कुछ प्रीवियस क्वेश्चंस। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, find the twentieth term from the last term, from the last term कौन सी निकालनी है, ट्वेंटिएथ। अगर एपी आपको दी है यहाँ पे तीन आठ अट्ठारह तेरह एंड सो ऑन, तीन आठ तेरह अठारह सॉरी। चलिए अब इसको हमने कैसे सीखा था कि सर अगर सीधे सीधे जाएंगे तो जीवन में लास्ट टर्म से ट्वेंटिएथ निकालने में बड़ी कठिनाई है, और ऐसा तो भैया संसार में कोई नियम तो है नहीं कि हर बार सीधे ही चलना है, कभी कभी उल्टा चलने में भी भलाई होती है। तो यहां पे हम चलेंगे उल्टा, तो आप लिखोगे यहां पे new AP वुड बी कितना, तो आप शुरू करोगे 253 और जो आपको गैप आगे दिख रहा था वही आपको यहाँ पे पीछे भी दिखेगा, है ना, गैप तो सेम ही रहेगा, बट यहाँ प्लस हो रहा था, उल्टा जाओगे तो माइनस होगा। तो देखो पांच पांच का गैप है तो यहां हो जाएगा 248, फिर कितना हो जाएगा सर 243 एंड सो ऑन। क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? क्या बोला आपने सर 253, 248, 243 ऐसे करके उल्टा जा रहे हैं हम, क्यों? क्योंकि हमें लास्ट टर्म से ट्वेंटिएथ टर्म निकालनी है। तो भाई लास्ट टर्म से ही पूछेंगे ना, बताओ तुम्हारे से ट्वेंटिएथ टर्म कौन सी है, तो उसके लिए, लेकिन वो अकेले थोड़ी करेगा, पूरी AP को पलटना पड़ेगा, तो हमने पूरी AP को पलट दिया है। अब AP नहीं है तो उसका ए नया होगा, तो ए वुड बी 253, डी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे माइनस फाइव, हालांकि ओरिजिनल में प्लस थी लेकिन हमें लास्ट टर्म से पूछ रहा है तो हम उल्टा जा रहे हैं। आपको बोल रहा है ट्वेंटिएथ टर्म, तो आपको ए ट्वेंटी बताना है कितना होगा, जहां पे एन हो जाएगा ट्वेंटी। चलिए ए ट्वेंटी कैसे निकालेंगे सर? फॉर्मूला यूज करेंगे। कौन सा फॉर्मूला है सर? वही जो पिछले पूरे दो घंटे से आप सिखा रहे हो, बिल्कुल ठीक, कि using a n equals to a plus n minus one into d. अब इसमें आपको ए पता है, डी पता है, एन पता है, बस फाइनल आंसर निकालना है। चलिए सॉल्व करेंगे हम इसको। यहां पे हम लिखेंगे a twenty is equal to a की जगह आ जाएगा आपका कितना 253 प्लस एन माइनस वन, तो हो जाएगा यहाँ पे 20 माइनस वन, और डी की जगह क्या लिखोगे माइनस फाइव, ठीक है। चलिए a twenty is equal to two fifty three, बीस में से एक गया तो 19 बचेगा और यहां आ जाएगा माइनस फाइव मल्टीप्लीकेशन में। ब्रैकेट के अंदर क्यों रखा है? क्योंकि माइनस साइन है भैया, कभी भी कुछ भी हरकत कर सकता है, तो उसको हमेशा थोड़ा सा कैद करके रखना चाहिए। 19 पंजे नहीं आता, 20 पंजे आता है कितना 100, लेकिन आपको करना है 19, एक कम, तो 100 में से 5 कम कर दो तो 95 हो जाएगा, सिंपल। लेकिन प्लस माइनस माइनस, तो a twenty would be 253 minus ninety five, तो ए ट्वेंटी वुड बी, ये भी देखो जैसे वहां पे आपने 100 किया था माइनस पांच, यहां पे भी पहले 100 माइनस कर दो तो ये हो जाएगा 153, लेकिन आपको करना है 5 कम, तो भैया 5 का मतलब बेसिकली आप क्या करोगे 5 ऐड कर दोगे, माइनस करना था पिचानवे, आपने कर दिया 100, ज्यादा दे दिया ना आपने, तो क्या करोगे वो वापस लोगे, तो भैया 5 बढ़ा दोगे तो 158 हो जाएगी पीछे से ट्वेंटी टर्म। समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं। पीछे से ट्वेंटी टर्म कौन सी होगी 158, आगे से वो कौन सी होगी वो हमें नहीं पता, वो हमें पता लगाने का कोई इतना टेंशन भी नहीं है। पीछे से ट्वेंटी टर्म भले ही इस AP की आगे से निकाली आपने, लेकिन ओरिजिनल AP का लास्ट से ट्वेंटी टर्म भी यही रहेगा 158, क्योंकि हमने वही AP को यूज किया, बस खाली अल्टी पल्टी कर दिया, बाकी कुछ खास डिफरेंस नहीं आया, ठीक है। It's like हम कहते हैं ना क्लास में, अब जैसे फॉर एग्जांपल असेंबली लगती है, है ना, स्कूल में अपने अपन खड़े होते हैं हाइट वाइज, लेकिन जब असेंबली खत्म होती है तो कई बार बोलते हैं ना about turn and then go to class. अब चाहे सामने से जाओ चाहे पीछे से जाओ, जाओगे क्लास में ही, बस वही है कौन सा रास्ता चुनना है वो देखना है। तो यहाँ पे पीछे से चुनना था तो हमने पीछे वाला रास्ता चुन के पूरी कहानी का यहाँ पे अर्थ निकाला। चलिए 158 हम सबका आंसर क्लीन क्लियर। एटीन्थ क्वेश्चन अब यहाँ पे the sum of the fourth and eighth term of an AP. अब देखो पूरे चैप्टर में पहली बार सम शब्द का यूज हुआ है, और मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो जो आने वाला पार्ट है हमारा, जो इसका तीसरा पार्ट है इसी चैप्टर का AP का, उसमें आप सम के साथ बहुत ज्यादा खेलते हो, सम का ही पूरा कॉन्सेप्ट है वो, ठीक है, सम ऑफ एन टर्म्स वो हम पढ़ेंगे आगे, लेकिन अभी से मैं आपको थोड़ा सा ऐसे टच करके वापस ला रहा हूं। दूसरा दिया है कि sum of sixth and tenth term is 44, find the first three terms of the AP. केवल एक नहीं, पहली तीन निकालनी है। चलिए जो अंग्रेजी में लिखा है उसे हिंदी में लिखते हैं, मतलब मैथमेटिक्स में लिखते हैं। फोर्थ टर्म हो जाएगा ए फोर, एट्थ टर्म हो जाएगा ए एट, और दोनों को जोड़ने पे आएगा 24, ठीक है। ये क्या है, सम है इनका। अब ए फोर हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, ये आपको भी पता है। ए एट हो जाएगा ए प्लस सेवन डी, ये भी हमें अच्छे से ज्ञात है, और इन दोनों को जोड़ने पे आ रहा है 24। सॉल्व करेंगे टू ए प्लस यहां पे हो जाएगा सात और तीन दस D is equal to twenty four. आप चाहें तो टू कॉमन ले सकते, अंदर आएगा A plus five D is equal to twenty four. तो ए प्लस फाइव डी हो जाएगा यहाँ पे twenty four divide by two that is twelve, क्योंकि ये टू मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो डिवीजन में जाएगा, चौबीस बटे दो करने पे बारह। ये एक आपके पास इक्वेशन आ गई, ठीक है, पहली स्टेटमेंट से। दूसरी स्टेटमेंट से भी कुछ ना कुछ काम का तो निकलेगा ही। दूसरी है कि छठवीं और दसवीं टर्म का यहाँ पे सम है 44, ठीक है, तो आप कह रहे हो A six plus A ten is equal to forty four, ठीक है, यही मतलब हुआ भैया सम का मतलब। ए सिक्स मतलब ए प्लस फाइव डी एक कम, ए प्लस टेन डी हो, ए प्लस नाइन डी हो जाएगा for A ten is equal to forty four. फिर से आपने ऐड किया टू ए, ये हो जाएगा नौ और पांच चौदह D is equal to forty four. Two आपने यहां भी कॉमन ले लिया क्योंकि आप सेम ही पैटर्न पे चल रही हैं चीजें, तो ये हो जाएगा यहाँ पे 44, कुल मिला के बचेगा a plus seven D is equal to twenty two. ये टू जो मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो डिवीजन।
आप क्या कर सकते हो सॉल्व करने के भाई बहुत सारे तरीके हैं। मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूं सब्स्टिट्यूशन मेथड की a इक्वल टू बारह माइनस पांच डी कर दो सब्स्टिट्यूट, ठीक है। जैसे ही आपने लिखा यहाँ पे बारह माइनस पांच डी प्लस सात डी इज इक्वल टू बाईस, ए की जगह आया बारह माइनस पांच डी, सेवन डी पहले से था, बाईस पहले से था, हमने उसको कुछ नहीं किया। अब ये जो बारह पॉजिटिव है साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव, माइनस पांच प्लस सात दो डी, सात पॉजिटिव है पांच नेगेटिव है ना, तो दो बचेगा। बाईस में से आपने बारह घटा देना है क्योंकि इस तरफ पॉजिटिव था, साइड चेंज करेगा तो नेगेटिव। डी की वैल्यू आएगी यहाँ पे दस बटे दो। कैसे सर, बाईस में से बारह गया, दस बचा, टू डी था आपने टू भेज दिया डिवीजन में तो टेन बाई टू मतलब डी की वैल्यू आ गई कितनी, दस बटे दो। तो भैया हम रात को नींद में भी कर दें दो बजे, दो बजे मतलब तो कितना होगा पांच। चलिए अब ये आ गया पांच डी की वैल्यू, तो मतलब अब आपके लिए क्या बचा, सिर्फ ए निकालना बचा है, तो यहीं पे निकाल दो, वैल्यू पुट कर दो डी की यहाँ पे, तो a equal to twelve minus five into five, that is a equal to बारह माइनस पच्चीस which is also equal to minus तेरह। हमारे हिसाब से आंसर आ रहा है ए की वैल्यू यहाँ पे आ रही है माइनस तेरह, ठीक है। चलिए ए की वैल्यू माइनस तेरह, डी की वैल्यू पांच है, तो आपकी एपी क्या बनेगी, तो सर हमारी एपी यहाँ पे बननी चाहिए माइनस तेरह पहला term, A one that is equal to minus thirteen, फिर ए टू आ जाएगा A plus D that is minus तेरह प्लस पांच, तो तेरह और पांच हो जाएगा कितना, यहाँ पे हो जाएगा आठ माइनस एट, फिर ए थ्री हो जाएगा यहाँ पे कितना सर, ए थ्री हो जाएगा minus eight plus five is equal to कितना, यहाँ पे हो जाएगा माइनस थ्री है ना, यस सर, तो ए थ्री हो जाएगा माइनस थ्री, ये हो गया ए टू, तो यहाँ पे लिख दो A two is equal to minus eight. चलिए कोई दिक्कत तो नहीं, minus thirteen minus eight minus three आपकी फोर्थ टर्म हो जाएगी पॉजिटिव, लगभग लगभग कितनी हो जाएगी, फोर्थ टर्म हो जाएगी पांच और ऐड करोगे तो दो, ठीक है, और एट्थ टर्म हो जाएगी साठ पंजे पैंतीस माइनस तेरह मतलब बाईस और पांच, ठीक है, बाईस और दो चौबीस, सही जा रहा है मतलब अपन। मैंने क्या किया अभी थोड़ी दो दो सेकंड के लिए जो मैं अपने मन में बात कर रहा था, बेसिकली मैं चेक कर रहा था कि फोर्थ और एट्थ टर्म को ऐड करने पे चौबीस आएगा कि नहीं, है ना। तो ऐसे आपको हमेशा अपने आंसर्स को एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लेना चाहिए माइंड में, भले नोटबुक में ना करो। तो आपकी पहले टर्म तीन टर्म क्या होंगे, तो आपके फर्स्ट थ्री टर्म्स होंगी फर्स्ट थ्री टर्म्स होंगी कौन कौन सी, एक तो माइनस थर्टीन, दूसरी माइनस एट और फिर माइनस थ्री, ये तीनों होंगे। ठीक है, चलिए क्लियर है, इजी है, गुड टू गो है जी सर बिल्कुल। चलिए स्क्रीन क्लियर करेंगे, सॉल्व हो गया यहाँ पे यह सवाल आसानी से। सवाल नंबर 18 समाप्त। सवाल नंबर 19 एक वर्ड प्रॉब्लम के जैसा दिख रहा है, ठीक है, दिख रहा है तो समाप्त करेंगे, सॉल्व करेंगे। Subba Rao started work in 1995 at an annual salary of 5000 rupees. तो उनकी पहली सैलरी कितनी थी, 5000 रुपए। He received an increment of 200 each year. क्या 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 बोल रहा है, इंक्रीमेंट मिल रहा है कितने का, 200 का। कब, हर साल। In which year did his income reach 7000। अब यहां देखो सवाल के हिसाब से पहले साल में तो आपने लिखा यहां पे ईयर वन, 5000 से इन्होंने शुरू किया, ठीक है। ईयर टू में क्योंकि इन्होंने अच्छा काम किया तो इनको दो सौ रुपए इंक्रीमेंट मिला, तो वो हो जाएगी 5200। ईयर थ्री में जैसा कि कंपनी की पॉलिसी है कि हम इंक्रीमेंट करेंगे ही, तो ये हो जाएगी 5400 एंड सो ऑन। तो आप क्या लिखोगे यहां पे, यहां पे आप लिखोगे clearly they form an, clearly the annual salaries, the annual salary form an AP, ठीक है, फॉर्म एन AP। अब ऐसा होगा तो आपके ए की वैल्यू 5000, डी की वैल्यू आ जाएगी 200, और आपसे बोल रहा है कि ए एन मतलब किस समय होगी वो 7000, तो आपने लिख दिया A N equal to seven thousand, जिसकी आपको वैल्यू तो पता है पर पोजीशन नहीं पता, एन की वैल्यू नहीं पता। क्या करोगे सर, ये तो बहुत सिंपल वर्ड प्रॉब्लम है, बस एक बार फॉर्मूला लिख दें तो हम समाप्त कर देंगे इसको फटाफट। फॉर्मूला जितनी बार आप लिखेंगे उतनी बार आपका रिवाइज होगा और उतनी बार गलती कम करोगे लिखते समय, इसलिए हर सवाल में भले ही रफ वर्क कर रहे हो तो भले ही not in the very good form but at least write something कि ये यूजिंग वर्ड मत लिखो, चलो रफ वर्क कर रहे हो तो A equal to A plus N minus one into D, hardly एक सेकेंड लगता है लिखने में, है ना, तो इसमें तो आलस न दिखाएं तो ज्यादा बेहतर है। चलिए ए एन आ जाएगा यहाँ पे 7000 इज इक्वल टू ए की जगह आ जाएगा 5000 प्लस एन माइनस वन, क्योंकि आपको पता करना है कब होगी, और डी की जगह आ जाएगा 200। अब 7000 में से 5000 हम करेंगे माइनस, तो वो होगा इक्वल टू किसके, एन माइनस वन इंटू दो सौ के।
दो हजार would be equal to n minus one into दो सौ, ये दोनों हो जाएंगे डिवाइड, तो दो हजार वुड बी डिवाइडेड बाय दो सौ, तो ये हो जाएगा n minus one के बराबर। अब इसको कैंसिल करोगे, टू से टू कैंसिल, सारे जीरो कैंसिल, केवल दस बचेगा, एक जीरो बचेगा, है ना। तो equals to n minus one, तो यहां बचेगा ग्यारह इज इक्वल टू एन, मतलब इलेवेंथ ईयर में his income would reach seven thousand. क्या लिखोगे? Therefore in the eleventh year his income would reach seven thousand rupees. ठीक है, समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं? या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं, in his income would reach seven thousand rupees in the eleventh year. उनकी पगार, उनकी सैलरी सात हजार रुपए पर पहुंचेगी ग्यारहवें साल में। ठीक है, वो जो वर्ड है इलेवन, अगर आप स्पेलिंग में लिख रहे हैं इलेवेंथ ईयर तो उसको हाईलाइट कर देना, अगर आप ऐसे संख्या में लिख रहे हैं इलेवेंथ ईयर तो उसको एक पेंसिल से हाईलाइट कर देना। ठीक है, तब इसका फाइनल उत्तर लिखोगे। चलिए स्क्रीन क्लियर। अगला प्रश्न सवाल नंबर बीस क्या बोल रहा है? Ramkali saved rupees five in the first week of a year. तो रामकली जी जो है वो पहले हफ्ते में, फर्स्ट ईयर फर्स्ट वीक में क्या कर रही है? पांच रुपए सेव कर रही है। ठीक है, then increased her weekly saving by rupees one point seven five. Increase कर रही है किसको? वीकली सेविंग को, मतलब हर हफ्ते जो वो सेविंग्स कर रही हैं उसको वन पॉइंट सेवन फाइव रुपीज से इंक्रीज कर रही हैं। If in the nth week, nth नहीं पता, संख्या नहीं पता, पोजीशन नहीं पता, कौन सा हफ्ता है नहीं पता, वो पता लगाना है हमें कि उनकी सेविंग्स हो गई बीस रुपए पिचहत्तर पैसे। किस हफ्ते में उन्होंने बीस रुपए पिचहत्तर पैसे सेव किए। अच्छा, कुछ लोग इसको ऐसे भी इंटरप्रेट कर लेते हैं गलती से कि किस हफ्ते में उनकी सेविंग्स कुल मिला के बीस रुपए पिचहत्तर पैसे हो गई, वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन यहां पे वो नहीं पूछ रहा है। यहां पे बोल रहा है किस हफ्ते में उनकी सेविंग्स बीस रुपए पिचहत्तर पैसे हुई। ठीक है, टोटल नहीं पूछ रहा कि उस हफ्ते तक पूरी हो जाए बीस रुपए पिचहत्तर, दोनों में बहुत फर्क है। किसी एक पर्टिकुलर हफ्ते में बीस रुपए पिचहत्तर पैसे होना और जोड़ के बीस रुपए पिचहत्तर पैसे होना, दोनों में फर्क है। आपके सवाल में यहां क्या पूछ रहा है? In the nth week her savings become, ठीक है, 20.75 होता। अगर वो कहता कि एडेड अप टू या टोटल या कंबाइंड टू 20.75, तब आप मानते कि इतने सारे हफ्तों में मिला के अब तक बीस रुपए पिचहत्तर पैसे हो गई है। तो चलो AP यहां पे आपकी क्या बनेगी, तो देखो सबसे पहले पांच रुपए आएंगे पहले हफ्ते में, दूसरे हफ्ते में 1.75 बढ़ के हो जाएंगे 6.75, फिर उसके बाद वाले हफ्ते में हो जाएंगे यहाँ पे 8.5, यदि मैं गलत नहीं हूं तो एक बार चेक कर लो।
हाँ जी सर 8.5 एंड सो ऑन। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। लास्ट में आपकी हो रही है, मतलब जो हफ्ता यहां पे कंसिडर कर रहे हैं उसमें हो रही है बीस रुपए और पिचहत्तर पैसे। तो ये AP तो बन रहा है, तो ए की वैल्यू पांच, डी की वैल्यू 1.75। आपके पास ए एन किसी एक पर्टिकुलर हफ्ते का बता रहा है कि सेविंग्स कितनी है, बीस रुपए पिचहत्तर पैसे। और यही अगले वाले में कंटिन्यू होगा, जब आप अगले सेशन में पढ़ेंगे तो हम यही पढ़ेंगे कि जब 20, अगर हमसे ये पूछ लिया जाए कि किस हफ्ते में इतना हो गया कुल मिला के पहले से लेकर उस हफ्ते तक, वो हम पढ़ेंगे अगले सेशन में जहां पे हम सम देखेंगे AP का। ठीक है, अभी के लिए हमें सिर्फ पोजीशन पूछी कि किस हफ्ते में हो जाएगा इतना रुपया उनके पास से, मतलब अपनी इनकम से इतना पैसा किस हफ्ते में वो निकाल पाएंगी। ठीक है, चलिए अब क्या करोगे sir, using A N equals to A plus N minus one into D. A N की जगह आएगा बीस रुपए पिचहत्तर पैसे, ए की जगह आ जाएगा पांच plus N minus one into D की जगह आएगा वन पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, चलिए ये जो पांच है माइनस हो जाएगा तो आपको मिलेगा बीस point seven five minus five equal to N minus one into one point seven five. ठीक है, अब आपने 20 में से अगर 5 माइनस किया तो आपको मिलेगा 15.75 is equal to N minus one into one point seven five. चलिए अब हम क्या करेंगे, डिवीजन करेंगे। तो डिवीजन करते वक्त क्या हो जाएगा, 15.75 whole divide by 1.75 is the value of N। क्योंकि दोनों में डेसिमल के बाद दो दो प्लेसेस हैं तो डेसिमल उड़ सकता है। ठीक है, उसका वाष्पीकरण अर्थात इवेपोरेशन हो जाएगा। अब 175 के टेबल में 15 1575 आता है कि नहीं, ये आपको पता लगाना है। देखो इंटू दस करोगे सत्रह, इंटू नौ करके देखो एक बार, इंटू अगर 10 करते हो तो 1750 हो जाएगा, और एक बार माइनस करके देख लो, है कि नहीं, दिमाग लगाया कि नहीं अपन ने, क्या किया, एक बार माइनस करके देख लिया। ठीक है, चलो एक बार आप माइनस करेंगे यहां पे तो कितना मिलेगा आपको, 17 की जगह आ जाएगा 16, ठीक है, 15 की जगह आ जाएगा 14, और ये 10 में से 5 गया 5, 1575 आ गया, मतलब 10 से 1 कम, मतलब 9 हो जाएगी यहां पे n की वैल्यू। नहीं, n माइनस वन था, देखो माइनस वन लिखना भूल ही गया मैं, तो n माइनस वन हो गया 9, तो 10 हो गया n, मतलब 10वें हफ्ते में उनका जो सेविंग्स का अमाउंट है उस हफ्ते की इनकम में से वो हो जाएगा बीस रुपए पिचहत्तर पैसे। मतलब उस महीने की मान लो अगर उस हफ्ते की उन्होंने सौ रुपए कमाए थे तो उसमें से बीस रुपए पिचहत्तर पैसे वो बचाएंगी, बाकी पूरा वो खर्च कर सकती हैं, जो भी करना चाहे, उनकी इच्छा है, उनका पैसा है, हमारा क्या जाता है कि नहीं। हमारा जितना काम था हमने तो उतना कर दिया, बाकी अपन को तो पता है आप और मैं मिलके पंचायत तो करते नहीं है, क्यों रामकली जी। चलिए एन की वैल्यू आई दस, मतलब दस हफ्ते में, दसवें हफ्ते में उनकी सेविंग्स होंगी बीस रुपए पिचहत्तर पैसे। इसी बात पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर और I think यहाँ पे हमारा ये एक्सरसाइज होता है समाप्त। बिल्कुल ठीक सर, आप तो भविष्यवाणी कर सकते हैं, नहीं मुन्ना, कैमरा बंद होता है तो भी एक दुनिया होती है ना, तो वहां पे हम देख लेते हैं कितने सवाल हैं। ठीक है, चलिए सवाल तो खत्म हो गए, लेकिन आपके लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी है जो कि बिना सुने गए तो दिक्कत हो जाएगी। जानकारी ये है भैया कि आपको पता है अपना यूट्यूब चैनल है, बढ़िया, इसमें अच्छे खासे फॉलोवर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, आप सबने इतना प्यार दिया है, पर लेकिन इतने प्यार के साथ साथ एक छोटी सी मुश्किल भी आ रही थी हमें, वो ये कि हमारे स्टूडेंट्स सेशन होने के बावजूद सेशन तक नहीं पहुंच पा रहे थे। मतलब मैंने वीडियो बना दिया, यूट्यूब पे डाल दिया, लेकिन अब जब यूट्यूब पे डाला हमने तब आपने देखा नहीं, आप किसी दूसरे कार्य में व्यस्त थे, एग्जाम थे, जो भी रीजन था, शादी थी, पार्टी थी, तो अब बाद में आप फिर हमसे बोलते हैं कि सर आपने ये वाला चैप्टर तो पढ़ाया नहीं। अरे भाई पूरा पढ़ा दिया है फिर भी आपको नहीं मिल रहा है तो दुख तो होगा ही। इसलिए हमने क्या किया, हमने आपके लिए एक समाधान निकाला है जिसका नाम है magnet brains डॉट कॉम। इस वेबसाइट पे जाइए, हमने जो भी जब भी पढ़ाया है वो सारा कंटेंट आपको बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में इजीली एक्सेसिबल हो जाता है। मतलब आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, बस केवल पढ़ाई करने की नीयत लानी है बस। फॉर एग्जाम्पल आप हमारे होम स्क्रीन पर जाएंगे, हमने अपने कंटेंट को डिवाइड कर दिया है अलग अलग टॉपिक, अलग अलग कैटेगरी वाइज। आप इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हैं, सीबीएसई से पढ़ रहे हैं, किंडरगार्टन टू ट्वेल्थ के बीच में किसी क्लास के विद्यार्थी हैं, तो पहला वाला आपका दुकान है। आप उस दुकान पे टैप करेंगे, आप उस ऑप्शन पे टैप करेंगे तो क्लास ट्वेल्थ से लेकर किंडरगार्टन से लेकर एनसीईआरटी एग्जाम्पलर तक सब मिल जाएगा। बस आपकी जो रिक्वायर्ड क्लास है उसके टैब पे क्लिक करें। फॉर एग्जांपल आप क्लास 10th पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे विभूति मैम के फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स के लेक्चर्स अलग अलग टीचर्स द्वारा, अभिषेक सर के, गौरव सर के, मेरे, सलोनी मैम के, सबके आपको यहाँ मिल जाएंगे। ऐसा कोई टीचर नहीं है जो हमने यहाँ पे मिस कर दिया, सबको हमने यहाँ पे रखा है। हिंदी के, संस्कृत के सारे सेशंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। बस जो भी सेशन आपको पढ़ना है, जिस भी टीचर से पढ़ना है, उसके लेक्चर पे आप क्लिक कीजिए, उसके चैप्टर पे आप क्लिक कीजिए, एक चैप्टर वाइज लिस्ट मिलेगी, हर चैप्टर में कितने लेक्चर्स हैं वो जानकारी मिलेगी, किस लेक्चर में क्या पढ़ाया गया है, उस लेक्चर की क्या ड्यूरेशन है, वो सब आपको एक ही जगह पे मिल जाता है, ताकि आप आसानी से अपनी प्लानिंग कर सकें और इजीली पढ़ाई कर सकें। बस यहां पहुंच के वॉच now के टैब पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वॉच now के टैब पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे सेशन खुल जाएगा कुछ इस प्रकार। शकल मैच कर लो, मेरा कोई जुड़वा भाई नहीं है, मैं ही हूँ। Same quality, same content, same teacher, कुछ डिफरेंस नहीं है। बस खाली एक चीज का डिफरेंस है कि यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट और डिस्ट्रैक्शंस थोड़े कम होते हैं, तो आपका ध्यान पढ़ाई पे ज्यादा रहेगा। तो मेरी आपसे यही मतलब सुझाव है, वैसे तो आदेश तो मैं कर नहीं सकता, कि यहाँ पे इसको जरूर ट्राई करें वेबसाइट को और फिर पढ़ के देखें, आपको ज्यादा बेहतर मजा आएगा। एंड Magnet Brains का जो 100% फ्री कोर्स चलता है फ्रॉम किंडरगार्टन टू ट्वेल्थ, उसमें हम पढ़ रहे थे कक्षा 10वीं class 10th की मैथ्स, जिसमें हमने किया AP चैप्टर का सेकेंड सेशन कंप्लीट। जहां पे हमने सम ऑफ एन टर्म्स के टॉपिक को छोड़ के जो पहला वाला टॉपिक है that is nth term of an AP, उस पे फोकस किया। अगले सेशन में हम सम ऑफ एन टर्म्स पे काम करेंगे। आपको क्या करना है, इन सारे क्वेश्चंस को एक बार दोबारा रिवाइज करना है। एंड यस, सेशन को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर जरूर करना है फ्रेंड्स एंड फैमिली के बीच। अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon. नमस्ते।